एपिसोड की शुरुवात में हम देखते हैं कि हेज विलेज में एक फादर दो बच्चों को चर्च के अंदर ले जाता है जिनने किसी ने चर्च के बाहर छोड़ दिया था तब वो कहते हैं शुकरा ये लोग शात हो गए हैं तो क्या ये दुन्नों ट्विन ब्रदर्स हैं प यहां कुछ फार्मर्स अपने मैजिक से फार्मिंग कर रहे होते हैं और यहां चर्च के पास आस्टा सिस्टर लिली से कह रहा होता है एक दिन में विजार्ट किंग वनूँगा और आपको बहुत खुश रखूँगा सो प्लीज मुझसे शादी कर लीजिए पर सिस्टर लि और तब आस्टा कहता है आखिर कर तुम बीच में क्यों आ रहे हो तब यूनो कहता है क्योंकि तुम्हारा बहुत बेकार है और अगर तुम ऐसे ही रहे तो कोई लड़की तुम्हें भाव नहीं देगी तब आस्टा गुसे में कहता है हम साथ साथ बड़े हुए हैं और इसलिए वो किसी से शादी नहीं कर सकती तब आस्ता यूनो को लड़ने के लिए कहता है पद्यूनो मना कर देता है और तब नैश कहता है रहने दो आस्ता तुम यूनो को कभी नहीं हरा सकते और तब आस्ता कुछ करने की कोशिश करने लगता है तब नैश कहता है तुम्हारे पास magic नहीं है मुझे विश्वास नहीं होता कि तुम्हारे एज का कोई लड़का magic भी ना use कर पाए तब आस्ता कहता है तुम से बढ़ा हूँ तुम उसे तमीज से बात करो होगा और हम देखते हैं आस्ता एक्सरसाइज करने लगता है और दूसी तरफ यूनो अपने मैजिक से कपड़े सुखारा होता है जिसे देखकर सभी बच्चे बहुत खुश हो रहे होते हैं और तब यहां हम देखते हैं फादर ओर सी वहां आ जाते हैं और कहते हैं यूनो ही इस चर्च की एकलाती उमीद है और यहां सिस्चर लिली आस्ता से कहती है बहुत जल्दी अवार्डिंग सेरेमनी आने वाली है और जब तुम्हें ग्रिम ओर मिल जाएगी तब तुम भी मैजिक यूस कर पाओगे जिसे सुनकर आस्ता बहुत खुश हो जाता है और कहता है जब मैं ग्रिम वार्ड हासल कर लूँगा तब मैं मैजिक नाइट्स जॉइन करूँगा और फिर विजार्ट किंग बन जाओंगा क्या मैं सही कह रहा हूँ ना यूनो तब यूनो उसे इग्नोर करके वहां से चला जाता है जिससे आस्ता को गुसा आ जाता है और वो भाग उस दिन से वो पूरी तरह बदल गया और उसके बाद से मैंने उसे कभी रोते हुए नहीं देखा और अब मुझे याद आया उस दिन से ये दोनों ही बदल गए हैं और आस्ता भी हमेशा गंदे कपड़ों में घर वापिस आने लगा पता नहीं वो वहां जाकर क्या करता है और याँ हम देखते हैं आस्ता एक्सेसाइस कर रहा होता है और कहता है मैं विजट किंग बनके रहूंगा और मुझे कोई नहीं रोक सकता पर उससे पहले मुझे अपने आपको ट्रेन करना होगा और दुबारा से एक्सेसाइस करने लगता है और तब हमें बताया जाता है मार्च में जब डेंडलियोन के फूल हवा में उड़ने लगते हैं तब साल में एक बार क्लोवर किंगडम में सारी जगा 15 साल से बड़े बच्चों को इकठा किया जाता है और उन्हें ग्रिम वार टावर बुलाया जाता है ताकि उन्हें अपनी ग्रिम वार मिल सके जिसकी कुछ बच्चे आस्ता और यूनों का मजाक उड़ा रहे होते हैं और कहते हैं हमें यकीन नहीं होता ऐसे बच्चे भी सिक्स मंथ में मैजिक नाइट्स का एक्जाम देंगे सिरफ नोबल फैमिली और रोयल फैमिली में इतनी ताकत होती है जो कि इस एक्जाम को पास कर सकें और उनमें से एक तो कोई मैजिक भी नहीं यूज कर सकता और ये पूरी कंट्री में एकलोता ही होगा जो कोई मैजिक ही नहीं यूज कर सकता और तब वहाँ ग्रिम वार टावर का मालिक आ जाता है और वो सब को वहाँ आने के लिए कंग्रेचुलेट करता है और वो कहते है हमारे एरिया से ना तो कोई आस तक विज़र्ट किंग बना है और ना ही मैजिक नाइट्स में किसी हाइस्ट पोस्ट पर पहुँचा है तो इस बार मुझे उमीद है कि छायद तुम में से कोई एक किसी दिन विज़र्ट किंग बन जाए और अब तुम्हारे ग्रिम वार लेने का टाइम आ चुका है और यहां हम देखते हैं सभी लोगों को अपनी अपनी ग्रिम वार मिल जाती है और तब यहां आस्ता कहता है क्या मेरी ग्रिम वार कहीं लेट हो गई है तब उस टावर का मास्चो कहता है तब अगले साल ट्राय करना जिसे सुनकर सभी लोग आस्ता का मजाग उडाने लगते हैं और तब ही हम देखते हैं यूनो की ग्रिम वार अचानक से चमकने लगती है और तब सभी लोग देखते हैं वो एक four leaf flower ग्रिम वार होती है तब फादर कहते हैं ये तो वही ग्रिम वार है जो की फर्स्ट विजार्ट किंग को मिली थी तब सिस्चर लिली कहती है इसके बारे में कहा जाता है कि इसके अंदर बहुत जादा पावर और गुड लख है तब यूनो कहता है सभी लोग सुन लो अगला विजार्ट किंग मैं बनूँगा और सभी लोग उसे चीर करने लगते हैं तब आस्टा गुसे में कहता है तुम बस इंतजार करो यूनो बहुत जल्दी मैं तुम तक पहुँच जाऊंगा क्योंकि मैं तुम्हारा इकलोता कॉम्पेडिटर हूँ तब यूनो कहता है ऐसा कभी नहीं हो सकता और वहां से चला जाता है और तब यहां आस्टा कहरा होता है पॉसं बन सकता है चाहे वो एक गरीब और अनाथ बच्चा ही क्यूं न हो और सुम मेरा इंतजार करना यूनो और हम देखते हैं एक बच्चा यूनो से जेलिस होकर उस पर हमला करने लगता है पर हम देखते हैं यूनो बिना अपने ग्रिम वॉर की यूज किये उसके अटैक क काट देता है पर तभी हम देखते हैं दिवार से छे निकलनी लगती है और वो दोनों बच्चे चीखने लगते हैं और तब एक परसन कहता है मैं तुमें इस तरह खुला नहीं छोड़ सकता और हाँ इसे खोलने की कोशिश मत करना क्योंकि मेरा मैजिक दूसरों के मैजिक और उनके मूवमेंट्स को रोक देता है तब यूनों पूसता है आखिर कर तुम कौन हो तब रेवची कहता है मैं एक मैजिक नाइट था पर उन्होंने मुझे बाहा निकाल दिया तो अब मैं सिरफ एक चोर हूँ और अब मैं तुम्हारी ग्रिम वार ले रहा हूँ तब यूनों कहता है तो तुमने अपना नाम रेवची बताया है तो तुम इतना तो जानते ही होगे ना कि ग्रिम वार को चुडाना बेकार है तब रेवची कहता है और तब हम देखते हैं आसता भी वहां आ जाता है और दिवार से टकराकर नीचे गिर जाता है और कहता है आखिरका यहाँ हो क्या रहा है आखिरकार तुमने यूनो की ग्रिम वार क्यों पकड़ी हुई है तुम एक चोर हो तब रैफची कहता है तुम तो वही लड़की हो ना जिसे ग्रिम वार नहीं मिली है तब आस्ता कहता है हाँ मैं वही हूँ पर वो ग्रिम वार सिर बढ़ने लगता है और जैसे ही उसे पंच बानने लगता है रावची की चेंज आस्था को रोक लेती है पर हम देखते हैं वो चेंज आस्था पर जानले बां हमला करती है थब आस्था सोचता है तो ये सारे magic users ये सब कुछ कर सकते हैं मुझे यकीन नहीं हो रहा, इतनी फिजिकल ट्रेनिंग के बावजूद मैं इसे हरा नहीं सकता। तब रेवची आस्ता पर हसने लगता है, तब आस्ता कहता है, यह भी खतम नहीं हुआ है, मैं एक दिन विजर्ट किंग बन कर रहूँगा। तब रेवची कहता है, मैं इन चेंस की मदद से किसी की भी मैजिकल पावर का पता कर सकता हूँ, और तुम्हें देखो, तुम्हारे अंदर मैजिक का एक कत्रा भी नहीं है, तो शायद इसी वज़े से तुम्हें कोई गिरिम वार नहीं मिली है, इस दुनिया में मैजिक ही सब पाऊंगा, तब रेवची कहता है, विजार्ट किंग बनना तो तुम भूली जाओ, तुम्हें तो कोई जाब भी नहीं मिलेगी, और तुम्हारा दोस्त, तुम्हारी इस कंडिशन पर बहुत हसेगा, इस दुनिया को, तुम जैसों की कोई जरूरत नहीं है, तुम तो बस एक लूजर हो, तब आस्ता सोचता है, ये सच कह रहा है, मैं चाहे जितना मर्जी ट्राइ कर लूँ, पर इस दुनिया में कुछ चीज़ी हैं, जो मैं नहीं कर सकता, तो शायद मुझे हार मान, पर तब ही हम देखते हैं, यूनो कहता है, आखिर कर तुम किसे लूजर कह रह दरने लगता है, तब आस्ता कहता है, जरा रुको यूनो, मैं इसे अभी मज़ा चुकाता हूँ, पर तब हम देखते हैं, आस्ता के पास फाइफ लीव क्लोवर आ जाती है, तब यूनो कहता है, मुझे पता था आस्ता, तुम्हें ग्रिम वार जरूर मिलेगी, और हम देख को रिप्रेजेंट करते हैं, और फोर्थ लीव के अंदर गुड लख होता है, और लास्त में फिफ्थ लीव क्लोवर, जिसके अंदर डैविल रहता है, और तब हमें दस साल पहले का सीन दिखाया जाता है, जहां आस्ता और यूनो भाग रहे होते हैं, और यूनो भागते गिर जाता है, और रोने लगता है, और तब आस्ता उसे उठाते हुए कहता है, तुम ऐसे मत रो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ दूँगा, और वो दोनों पहारी की और भागने लगते हैं, और तब यहां वो सभी लोग खाना खारे होते हैं, तब आस्ता कहता है, जब मैं ब नहीं कर सकती तब आस्ता कहता है पर मैं हाट नहीं मानूंगा और यहां सिस्चर लिली उन दोनों को पहले विजर्ट किंग की कहानी सुनारी होती है जिसमें लिखा होता है कि कैसे फर्स्ट विजर्ट किंग ने एक डीमन को हरा कर शांती स्थापित की तब यहां अगले दिन आस्ता सिस्चर लिली से विजर्ट किंग के बारे में पूछने लगता है तब सिस्चर लिली उसे बताती है विजर्ट किंग एक टाइटल है जो कि जनरेशन टू जनरेशन पास होता गया है यह विजर्ट किंग की पावर ही है जिसकी वज़े से क्लोवर किंगम में शांती ह और वो king के बाद दूसरा सबसे important person है तब आस्ता कहता है तो फिर तैह हो गया अगला wizard king मैं बनूँगा जिसे सुनकर sister lily और you know दोनों हैरान हो जाते हैं तब sister lily के पूछने पर आस्ता बताता है क्योंकि wizard king ने demon को हराया था तो इसका मतलब वो जरूर बहुत ज़्यादा strong और cool होंगे मैं बस बड़ा होके उनकी तरह बनना चाता हूँ और अगर मैं एक बार wizard king बन गया तब मैं आप सबकी life को easy बना पाऊंगा और मैं इस बेकार सी church को ठीक करवा दूँगा और जब मैं एक बार wizard king बन जाऊंगा तब आप मेरे साथ शादी कर लेना पर sister lily उसे फिर से मना कर देती है तब हम देखते हैं सर्दियों का मोसम आ चुका होता है और आस्था अपने magic को यूज करने की कोशिश कर रहा होता है और हम देखते हैं उस कोशिश का कोई फाइदा नहीं हो रहा होता तब आस्था कहता है sister lily मैं आप मदद कर देता हूँ और फिर आप मुझसे बाद में शादी कर लेना और हम देखते हैं sister lily फिर से मना कर देती है और तब आस्ता फिर से रोते रोते जिद करने लगता है और यहां यूनो बच्चों को संभाल रहा होता है तब आस्ता कहता है मैं इसे संभालता हूँ एक फ्यूचर विजार्ट किंग के लिए ये कि इतना ही मुश्किल होगा और हम देखते हैं आखिर में सिस्टर लिली ही उसे चुप करवाती हैं पर तब ही फादर वहां आ जाते हैं और यूनो और आस्ता में से किसी एक को एक काम करने के लिए कहते हैं और आस्ता ये काम करने के लिए काफ़े एकसाइटेड होता है तब यूनो उस लेटर को लेकर वहाँ से चला जाता है तब रेका आस्था से कहती है तो अगर तू मैजिक नहीं यूज कर सकते तो कम से कम लकड़िया ही काड़ दो आखिरकार तुम कुछ तो काम आओ जिससे आस्था चिड़ जाता है और यहां हम देखते हैं सिस्टर लिली यूनो की फिकर कर रही होती है तब वो परसन यूनो को मार कर उसका पेंडेंट ले लेता है और यूनो रोते रोते अपना पेंडेंट वापिस मांग रहा होता है और अपने मैजिक को यूज करने लगता है तब वो परसन कहता है अगर तुम इस बेकार से स्पैल से मेरे साथ लड़ोगे तुम मारे जाओगे पर तभी हम देखते हैं आस्ता आके उस आदमी के उपर कूच जाता है पर वो आदमी उसे दूर फैंक देता है पर आस्ता फिर भी उस आदमी को नहीं छोड़ रहा होता और वो आदमी बार बार आस्ता को मार रहा होता है पर हम देखते हैं आस्ता फिर भी हार नहीं मान रहा होता जिससे तंग आकर वो आदमी उस पेंडन को वहीं फैंक कर वहां से चला जाता है और आस्था नीचे गिर जाता है और यूनो उससे माफी मागने लगता है तब आस्था कहता है तुम मेरी इतना चिन्ता मत करो मैंने तुम्हें पहले ही कहा था मैं हमेशा तुम्हारा साथ दूँगा और यहां प्रेज़न्ट में यूनो सोच रहा होता है तुमने हमेशा वो किया है जो हम कभी सोच भी नहीं सकते और यहां रेवची कही रहा होता है तुम्हारे पास तो कोई mágriक ही नहीं था तो तुम्हारे पास ये ग्रिम वार कैसे आई आखिर कर तुम हो क्या और तर रेवची अपनी चेंज से आस्था के उपर हमला करने लगता है और आस्था अपनी तलवार से उसके मैजिक को काट देता है और अपनी पूरी पावर से उसके उपर हमला करने लगता है और कहता है चाहे मेरे पास कोई मैजिकल पावर ना हो पर मैं फिर भी विजार्ट किंग बनके रहूंगा और कभी हारना मानना यही मेरा मैजिक है और उसे दिवार में पटक देता है और कहता है मैंने हमेशा अपनी बॉडी को ट्रेन किया है तो आखिरकार वो आज मेरे काम आही गया और मैं फिर से पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहां यूनो आस्ता से माफी मांग रहा होता है तब आस्ता कहता है ये तो कुछ भी नहीं है तुम्हारी इसमें कोई गलती नहीं है और मैं विजार्ट किंग बनके तुमें और बाकी सब को बच्चाऊंगा और तुमें किसी चीज़ की भी चिंता करने की जुरुत नहीं पड़ेगी और मैं सभी को ये प्रूफ कर दूँगा चाहे आप गरीब हो या फिर अनात आप फिर भी विजार्ट किंग बन सकते हैं कोई भी ये कर सकता है अगर कोई पूरी शिद्रत से करना चाहे चाहे वो मैं हूँ या फिर तुम और तब यूनो अपने आशों को पोँच कर कहता है अब से मैं कभी नहीं रहूँगा मैंने सोच लिया है मैं भी विजार्ट किंग बनूँगा और मैं भी स्ट्रॉंग होके तुम सभी को बचाऊंगा ताकि मैं तुम सभी की जिन्दगियां को अच्छा बना सकूँ और मैं कभी हार नहीं मानूँगा और यहां प्रेजेंट में आस्ता यूनो को अपनी ग्रिम वार दिखा रहा होता है तब यूनो कहता है तब तुमने आज मुझे फिर से बचा लिया और एक दिन मैं इस उधार को जरूर चुका दूँगा आस्ता क्या तुम्हें हमारा प्रामिस याद है और तब हमें वो प्रामिस दिखाया जाता है जहां वो दुनो एक दूसरे को अपना राइवल मानते हैं तब आस्ता कहता है मुझे तो लगा था तुम भूल चुके होगे तब यूनो कहता है वो तुम थे आस्ता जिसने मुझे उमीद दी थी कि हम जैसे लोग भी इस दुनिया में कुछ बड़ा हासिल कर सकते हैं और इसे पूरा करने के लिए तब वो दोनों कहते हैं हम विजर्ट किंग बनने के लिए अपनी पूरी जी जान लगा देंगे और यहां हम देखते हैं एक डीमन शेहर पर हमला कर देता है और तब एक विजर्ट आकर उसे हरा देता है और हमें बताया जाता है कि जब एक डीमन की वज़े से पूरी हुमेनिटी पर खत्रा था तब एक अकेले विजर्ट ने आकर पूरी इंसानियत को बचाया था और तब उसे Wizard King का दर्जा दिया गया और तब वो एक Legend बन गया और तब हमें आज के Clover Kingdom का Wizard King दिखाया जाता है जो कि पूरे Clover Kingdom में शान्ती बनाये रखता है और तब हमें बताया जाता है Magic Knights में Wizards की Nine Squads हैं और वो सारी Wizard King के अंडर आती हैं और ये सबी मिलकर अपनी कंट्री को सेफ रखते हैं और यहां हम देखते हैं आस्था अपनी तलवार के साथ ट्रेनिंग कर रहा होता है और एक बर्ड उसे बार बार घूर रही होती है और तब आस्था अपनी ग्रिम वार को पकड़ कर कहता है और वो फिर से अपने तलवार को पकड़ कर ट्रेनिंग करने लगता है और कहता है तब हमें बताया जाता है कि आस्था मैजिक नाइट एंटरंस एक्जाम के लिए तयारी कर रहा है जो कि अब से 6 मंथ बाद क्लोवर किंडम के रोयल कैप्टेल में होगा और यहां यूनो भी तयारी कर रहा होता है और कहता है मुझे थोड़ी और प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए मुझे पूरा यकीन है कि वो भी ट्रेनिंग कर रहा होगा और तब यहां ग्रिमोर टावर में फादर कहते है यूनो का तो मुझे समझ आ रहा है और क्या आस्ता को भी इस एक्जाम में अलाउग करना सही रहेगा। तब ग्रेमोर्ट टावर का ओनर कहता है अगर वो करना चाता है तो इसमें कोई बुराई नहीं है। हमारे साथ और भी यहां के बच्चे थे पर लगता है वो लोग एक्जाम देने से डर गए हैं। पर फादर फिर से बार बार वही सवाल पूछ रहे होते हैं और ग्रेमोर्ट टावर का ओनर सेम अंसर दे रहा होता है। और कहता है अब मुझे समझाया कि अगर आस्ता रोयल कैपिटल चला जाएगा तो तुम्हें अकेला पर महसूस होगा। तब फादर कहते हैं ऐसी कोई बात नहीं है हमें पता है कि आस्ता फेल होने वाला है तो फिर इस एक्जाम में पाडिस्पेट करने का क्या पॉइंट और बाकी बच्चे भी तो उसे बहुत मिस्क करेंगे और तुम दोनों मुझे ऐसा दिखना बंद करो। तब सिस्चा लिली कहती है मैं भी उन्हें मिस्क करूंगी पर उन्हें अपने अपने रास्ते पर जाने देना चाहिए तब ग्रिम ओर टावर का ओनर कहता है तुम इस तरह सोचो अगर यूनो जीत भी जाएगा तो आस्ता हार कर तो वापिस ही आ जाएगा तब फादर खु नहीं पता और सोचता है फाइफ लीफ कलोवर ये बहुत अजीब बात है और यहां आस्ता ट्रेनिंग करते हुए चर्च की तरफ जा रहा होता है और आस्ता को देखकर यूनो भी भागना शुरू कर देता है तब वो दोनों चर्च पहुंच जाते हैं तब आस्ता पूसता हम दोनों में से फर्स्ट कौन आया तब नैश कहता है यूनो तुमसे थोड़ा ज़्यादा फास्ट था तब आस्ता कहता है चलो देखते हैं चर्च की अंदर पहले कौन जाता है तब यूनो आस्ता को हवा में उड़ा जिता है और कहता है मैं जीत गया और यहां आस्ता नी जैसे बेफकूफ की ट्रेनिंग देखने आ गया जिससे आस्ता तंग हो जाता है तब नैश पूसता है पर मुझे ये नहीं समझा रहा जबके तुम कोई मैजिक यूजी नहीं कर सकते तो फिर तुम मैजिक नाइट एक्जाम क्यू दे रहे हो तुम तो उसमें फेल ही हो जाओ तब आस्ता कहता है पर ये अभी तक डिसाइड नहीं हुआ है देखो अब मेरे पास ग्रेमॉर आ चुकी है तो फिर मैं मैजिक नाइट्स में दाखिल हो सकता हूं और एक दिन मैं विजर्ड किंग बनके रहूंगा तब नैश गुसे में कहता है ये कभी नहीं होने वाला हम जैसे लोगों को सपने देखने की कोई अजादी नहीं है तब आस्ता उसके पास आकर जोर से कहता है तुम इस तरह हार्ड नहीं मान सकते इस दुनिया में कुछ भी हो सकता है तुम मुझे ही देख लो मैं अपने ड्रीम को फॉलो कर रहा हूं चाहे तुम जितने मर्जी गर पर तुम फिर भी कुछ भी कर सकते हो तो इसलिए मैं अपने ड्रीम को पूरा करके लोगों को खुश करना चाहता हूं और मैं मैजिक नाइट्स को जॉइन करके और विजर्ट किंग बनके ये प्रूफ कर दूँगा और यहां रात को यूनो और आस्ता के जाने से पहले एक पाटी रखी होती है और तबास्ता फादर को बहुत प्यार से देख रहा होता है तब फादर कहते हैं ये अकेले तुम्हारे लिए नहीं है और वैसे तो ये यूनो के लिए ही है क्योंकि यूनो ही सिर्फ इस एक्जाम को पास करेगा एक्जाम में फेल होने की बाद शर्मि कर देते हैं तब आस्ता कहता है ये गलत बात है मैं एक दिन विजर्ट किंग बनूँगा और तब मैं सिस्टर लिली से शादी करने वापिस आ जाओंगा तब सिस्टर लिली अपने मैजिक से आस्ता के एक पंच मारती है और सभी को खाना खाने के लिए कहती है और अगले द कि इस दुनिया में सपने पूरे होते हैं और मैं जो चाहूं वो बन सकता हूं तो क्या पता किसी दिन मैं भी मैजिक नाइट बन जाओं तब वो दोनों वहां से चले जाते हैं तब सिस्चर लिली सोचती हैं मुझे यकीन नहीं हो रहा कि ये दोनों इतने बड़े हो चुके है और जब से मैं आस्ता से मिली हूँ वो हमेशा से पूरे फूल एनरजी में रहता था और बताती हैं कि आस्ता पहले से ही ऐसा ही था और जिस्चर लिली सोचती हैं और यूनो भी आस्ता की वज़े से स्ट्रॉंग बन गया बेस्ट ओफ लॉक बोईज और यहां हमें बताया जाता है कि गर्मियों में आस्ता और यूनो ने रोयल कैपिटल की और अपनी जर्नी स्चार्ट कर दी है ताकि वो मैजिक नाइट एक्जाम में पार्डिस पेट कर सकें और रोयल कैपिटल हेज विलेज से काफी दूर है तब आस्ता कहता है पता नहीं रोयल कैपिटल कैसी किंग बनना है तब यूनो कहता है चाहे तुम जितनी मज़ी जल्दी वहां पहुंच जाओ पर इसका विजर्ड किंग बनने से कोई लेना देना नहीं है और तब आस्ता सपनों में विजर्ड किंग बनके सिस्टर लिली को साथ खुमाने ले जाता है और उस चीज़ की एक्ट नहीं पहुंच जाते तब तक हम ट्रेनिंग करते हैं और तब वो दोनों भागते भागते ठक जाते हैं पर आस्ता हार नहीं मान रहा होता पर यूनो उससे रोक देता है और तब वो दोनों अराम से अपनी मज़िल की और बढ़ने लगते हैं और रास्ते में आने वाली सार एक्जाम उनका इंतजार कर रहा था और इस एक्जाम को पास करने के लिए उन्हें बहुत सारे पावफुल अपोनेट्स के साल लड़ना होगा और तब हमें क्लोवर किंगडम का सीन दिखाया जाता है जहांकि अलगलग चीजों को देखकर आस्ता बहुत एक्साइटिड हो रहा होता है तब यूनो कहता है ये जगा हमारे विलेज से बहुत ज़्यादा डिफरेंट है तब आस्ता कहता है तो ये विजर्ट किंग का कैसल ह तब यूनो कहता है शायद किंग भी वहां रहते हैं तब आस्ता कहता है तो इसका मतलब एक दिन ये कैसल मेरा होगा तब यूनो कहता है तुम्हारे कहने का मतलब ये मेरा होगा और आस्ता कहता है तुम चिंता मत करो मैं तुम्हें वहां रहने के लिए जगा दे दूगा औ और तब वो दुनों कैसल की तरफ जाने लगती हैं। तब यहां चर्च में नैश कहता है। आस्ता के बिना ये जगा कितनी शायत लग रही है। तब सिस्टर लिली कहती है। वो लोग अब तक रॉयल कैपिकल पहुँच चुके होंगे। और मुझे उमीद है कि उनका एक्जाम अच्छा जाएगा। तब नैश कहता है। मैं भी यही उमीद करता हूँ। तब आस्ता कहता है। आखिर का ये एक्जाम हो कहा रहा है। तब यूनो कहता है। शायद ये यही हो रहा है। पर आखिर कर तुम खा क्या रहे हो तब आस्ता गहता है ये ग्रिल्ड पर्पल्स नेक्स हैं तो क्या ये तुम भी खाना चाते हो पर यूनो मना कर देता है और वो दोनों मैजिक नाइट एक्जाम के एंट्रेंस वाली जगा पर पहुंच जाते हैं और वहां सभी लोग सभी पाइडिस्पेंट्स को चेयर कर रहे होते हैं और वहां सभी पाइडिस्पेंट्स की ग्रिम वार को देखकर नंबर दिये जा रहे होते हैं और यूनो की ग्रिम वार को देखकर सभी लोग चौक जाते हैं और तब वो दोनों अंदर चले जाते हैं और यहां बहुत सारी बर और तबास्ता कहता है, हम इसे कोई एक वीजर्ड किंग बनेगा, तो यही वो जगह है, जहां से हमारी कहानी शुरू होकी, और हम देखते हैं, आस्ता के आसपास बहुत सारी एंटी बर्ड होती हैं, जिसे देखकर लोग हसने लगते हैं, और तबास्ता एक आदमी से टकराता तब आस्ता सोचता है आखिरकर ये कौन है इसकी आखों को देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे कि ये एक किलर है और इसके पास कितनी ज़्यादा थाकत है आखिरकर ये ये मेरी एजिक का कैसे हो सकता है फरुको हमें किसी बुक को उसके कवर से नहीं जज़ करना चाहिए और कहता है एक्चिल में तुम अपनी उमर से काफी बड़े लगते हो लगता है तुम्हारी जिदगी बहुत मुश्किलों के साथ कटी है और तब वो आदमी आस्ता के सिर को पकड़ कर कहता है लगता है त तब वहां उसके साथ ही उसे ढूटते ढूटते आ जाते हैं तब एक लड़की कहती है ये तो बहुत फेमस फिनरल रोल केस है जिसके पास बहुत ज़ादा रेयर स्पेशियल मैजिक है तब एक परसन कहता है ये तो बस अपनी जॉब को छोड़कर फलर्टी करता रहता है औ तब एक लड़की कहती है क्या ये वही यामी है जो की ब्लैक बोर्ट का कैप्टन है इस गौड ने तो हर जगा बस नुकसान ही किया है तब कुछ लोग कहते हैं मैं तो कभी इस कौड बे नहीं जाना चाहूंगा तब आस्ता सोचता है मैं तो गलत आदमी से भेड़ गया औ तो तुम्हें मैं बापी साकर मा डालूंगा जिससे सुनकर आस्ता हैरान हो जाता है और तब वो लोग वहां से चले जाते हैं और तब वहां एक परसन आस्ता से उसका हाल पूसता है और अपना नाम सैकी ब्रॉंज जाजा बताता है तब आस्ता भी उसे हेलो कहता है और में सभी स्कॉर्ट कैप्टन के बारे में बताया जा रहा होता है और तब वहां सबसे बेस्ट स्कॉर्ट का कैप्टन आता है जिसका नाम विलियम वेंजेंस होता है तब हमें बताया जाता है कि सभी नाइन स्कॉर्ट कैप्टन की पावर हंडर्ड मेजिस के बराबर है और इन विलियम कहते हैं सभी लोग ध्यान से सुने इस एक्जाम के सारे टेस्ट मैं लूँगा और तब वो अपने मैजिक से हवा से एक पेड़ को नीचे बुलाते हैं जो कि उन सभी को एक एक उड़ने वाला ज़ाड़ू देता है तब आस्ता और यूनो सोचते हैं तो इसका मतलब ये वो इनसान है जो की विजर्ट किक बनने के सबसे ज़्यादा करीब है तब कैप्टन विलियम कहते हैं तो चलो अब एक्जाम को शुरू किया जाए अब थोड़ी दिर बाद सबसे पहला टेस्ट होगा और हम सभी 9 के 9 आपकी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग आपको न सबसे होगी कि आपके स्कॉर्ड में जाना चाहते हैं पर अगर आपको किसी स्कॉर्ड कैप्टर ने नहीं चुना तो आप डिस्कॉलिफाय हो जाओगी तो चलो तो पहले टेस्ट के लिए आपको इस जाड़ू को लेकर उड़ना होगा जो मेज अपनी ताकत को कंट्रोल कर सकता है वो ही इसे असानी सिय कर पाएगा पर यही एक असान सा जर्या है जिससे मेजिस ट्रेवल करते हैं और अगर आप इतना ही नहीं कर पाए तो आपको यहां नहीं होना चाहिए तो चलिए अब शुरू करते हैं पर तब हम देखते हैं बहुत सारे candidates हवा में उड़ पार होता है और यहां आस्ता कुछ नहीं कर पा रहा होता और सभी स्कॉट कैप्टन्स इसे नोटिस कर रहे होते हैं तब क्रिम्सम लाइन कैप्टन फ्यूगोलियन वर्मीलियन सोचते हैं अगर इसके पास कोई टैलेंट भी ना हो पर फिर भी इसे कम से कम फ्लोट तो करना तब सैकी कहता है आखिर कर तुम कर के रहे हो तुम्हें बस अपनी बोडी को रिलेक्स करना होगा उसके बाद तुम इसे असानी से कर पाओगे पर हम देखते हैं आस्ता फिर भी कुछ नहीं कर पा रहा होता और यहां हम देखते हैं सिल्वर इगल की स्कॉट कैप्टन पार सी हरकते करना बंद करो तब वो लड़की कहती है मैं समझ गई ब्रदर नोजल तब कैप्टन नोजल कहते हैं वैसे भी तुम्हारी एक्जिस्टेंस से कोई फरक नी पड़ता और वहां से चले जाते हैं और हम देखते हैं आस्ता किसी भी एक्जाम में कुछ नहीं कर प अपने ग्रिम वार की मदल से लड़ाई करनी होगी एक नाइट की तौर पर हमें लड़ना आना चाहिए तो हम वही देखना चाहते हैं तब कैप्टन विलियम कहते हैं जब तक एक हार नहीं मान चाता या फिर लड़ना पाए तब तक ये एक्जाम चलता रहेगा और जो लो से लड़ाई करने के लिए मान जाता है तब उनकी लड़ाई शुरू होने वाली होती है तब आस्ता कहता है तो चलो हम अपनी पूरी जान लगा दें ताकि हम अपना गोल अचीव कर सकें तब सेके उसके पास आकर कहता है इतना हार ट्राई करना बंद करो तुम तो बस एक बेकार से चुहे हो जो की गलत जगा आ गया है मुझे तो तुम्हें शुक्रिया कहना चाहिए कि तुम यहां तक आए और अब तुम मेरी मैजिक नाइट्स में एंटर करने में हल्प करोगे और तुम्हारे साथ बहुत अच्छा समय भीता तो चलो फिर तुम्हें जल्दी स से हराएं ताकि तुम अराम से घटिया से विलिज वापिस जा सको तब एक परसन सोचता है इसने तो एक वीक अपोनेट को चूज करकी बहुत अच्छा काम किया है और तब उनके लड़ाई शुरू हो जाती है तब सेक्के कहता है तो चलो अब स्चार्ट करें आसता और पूरी तरह से ठक जाएगा तब मैं इसकी मदद से उस पर हमला करूँगा और कहता है चलो अब बताओ तुम क्या कर सकते हो तब सभी लोग आसता को देकर कहरे होते हैं काश मैं इस लड़के के साल लड़ पाता इसकी तो ग्रिम वार भी बहुत बेकार है तुम्हें लगता है ये कोई मैजिक भी यूज कर सकता है और मुझे निलगता ये किसी स्कौर मैं स्लेक्ट भी होगा तब आसता कहता है और हम देखते हैं वो अपनी फूल स्पीड से आकर सैके के उपर अपनी तलवाँ से हमला कर देता है जिससे उसका मैजिक तूट जाता है जिससे देकर स तब लोग हैरान हो जाते हैं। तब आस्ता कहता है। मैं तुम्हारी तरह अच्छा समय विताने के लिए मैजिक नाइट जॉइन नहीं कर रहा हूँ। मेरे पास उससे भी बड़ा गोल है। मैं एक दिन विजर्ट किंग बनना चाता हूँ। तब यहां यूनो सोचता है यह नहीं हराएगा तुम्हें आसता मैं हराओंगा। तब कुछ लोग कहते हैं के यह सच में यह सब कुछ कर सकता है। आखिर का यह है कौन के यह सच में विजर्ट किंग बनना चाता है। तब यहां फिनरल कहता है, बाकी टास्क के एकॉर्डिंगली, मुझे नहीं लगा था इसके पास इतनी पावर होगी, तब यामी कहता है, यह कोई magical power नहीं है, मुझे तो लगता है, इसके पास तो कोई magic ही नहीं है, और सोचते हैं, तब ही मैं सोचू, और यहां हम देखते हैं, बाकी कंटेस्टेंट्स भी आपस में लड़ने लगते हैं, और तब एक परसन यूनो को लड़ने के लिए बुलाता है, और वो यूनो से कहता है, चाहे तुमें फोर लिफ क्लोवर ने चुना हो, पर तुम कोई रोयल्टी नहीं हो, तो इसलिए मैं तुम्हें बताऊँगा, हमारा स्टेटरस और पावर हमसे कितना नीची है, अब मैं तुम्हें एक यादकार कहानी दूंगा, अपने विलिज में सुनाने के लिए, तो चलो अब तैयार हो जाओ, और तब वो अपने मैजिक से एक लाइकनिंग बॉल बनाके यूनू पर हमला कर देता है, और तब यूनू अपनी विंड मैजिक से एक टोर्नेडो बनाता है, और हम देखते हैं वो परसन भी उस टोर्नेडो में फर्स जाता है, और हम देखते हैं यू नो जीच जाता है और तब शाम को कैप्टन विलियम कहते हैं अब ये एक्जाम खतम हो चुका है जब आपका नंबर आए प्लीस आगे आजाना तब ब्लू रोस कैप्टन शारलेट कहती है अगर कोई मैजिक नाइट कैप्टन आपकी बारी में हाथ उठाए तो आपको यहां से जाना होगा तब हम देखते हैं सभी लोगों को एक एक करके बुलाया जारा होता है जिसमें से कुछ सेलेक्ट होते हैं और बाकी बाहर जारे होते हैं और तब हम देखते हैं यूनो को वहां बुलाया जाता है और हम देखते हैं उसकी बारी में स स्कौर्ड को चुनना चाहिए जिससे मैं बहुत जल्द विजर्ट किंग बन सकू हूँ और तब वो कैप्टन वीलियंग की स्कौर्ड गोल्लेन डाउन को चुनता है और तब हम देखते हैं आस्ता का نमबर आ जाता है और हम देखते हैं आस्ता की बारी भी कोई भी हाथ नहीं उठा रहा होता जिसे देखकर आस्ता शौक हो जाता है और सभी लोग उसे वहाँ से जाने के लिए कह रहे होते हैं तब कैप्टन यामी कहते हैं इसमें कोई हरान होने की बात नहीं है इससे कोई फरक नी पड़ता कि तुम लड़ाई में कितने अच्छे हो और कोई भी किसी ऐसे को अपनी टीम में नहीं लेगा जिसकी पावर के बारे में किसी को कुछ ना पता हो क्योंकि आखिर में सभी कैप्टन्स मैजिकल पावर ही ढून रहे हैं और तब कैप्टन यामी सभी को अपनी पावर दिखाने लगते हैं और आस्ता के पास पहुँच जाते हैं उनकी पावर को देखकर सभी लोग शौक हो जाते हैं तब आस्ता सोचता है ये प्रेशर बहुत जादा है तो एक स्कौड कैप्टन की मेजिकल पावर ये होती है तब कैप्टन यामी कहते है अगर तुम हरे पास कोई मेज तो तुम ने पहले कहा, कि तुम एक विज़िर्ड गृूंग बना चाहते हो, तुम्हें ये पता होना चाहिए, कि तुमें हम सारे NINE CAPTAIN से ज़ादा अच्छा होना चाहिए, और अब मेरे सामने खड़े होकर, क्या तुम ये कह सकते हो, कि तुम wizard king बनोगे चाहे तुम्हारे पास कोई magical power नहीं है क्या तुम फिर भी यही सोचते हो तब आस्ता कहता है यह कह, चाहे मुझे आज magic knight जोईन करने का मौखा ना मिले पर इससे कोई फरकनी पड़ता कि कोई क्या कहता है मुझे चाहे यह जितनी मर्जी बार करना पड़े मैं तब तक हार नहीं मानूँगा जब तक मैं wizard king नहीं बन चाता तब कैप्टन यामी जोर जोर से हसने लगते हैं और कहते हैं ओ लड़के तुम मुझे पसंद आए तो चलो मेरी squad को join कर लो जिसे सुनकर वो और बाकी सभी लोग हैरान हो चाते हैं तब कैप्टन यामी कहते हैं क्या तुमने सुना नहीं मैं तुमें black bulls में आने का मौका दे रहा हूं और वैसे भी तुम्हारे पास मना करने का कोई option भी नहीं है और ये कोई असान बात नहीं होगी हम तुम्हारा वो हाल करेंगे कि तुम अपने आपको पहचान भी नहीं पाओगे तो तयार रहना और जब हम ये सब कुछ कर लेंगे और तब तुम जाकर wizard king बन जाना और तब आस्ता को अपनी journey याद आने लगती है और वो खुश हो जाता है और यहाँ हम देखती है जो participant select नहीं होते उनको वापिस भेज दिया जाता है और तब आस्ता यूनो से कहता है अब तुम golden dawn में हो और मैं black bulls में तो अब से हमारी real battle शुरू होती है और हम देखती है तब ही आस्ता का पेट खराब हो जाता है और वो वाश्रूम की तरफ भागने लगता है तब उसे देखकर सेके सोचता है या तुम्हें सच भी लगता है कि तुम इतने लोगों के सामने मेरी बेशती करके असानी से बच सकते हो क्योंकि तुम्हारी वज़े से मुझे lower rank magic squad मिली है जिसका नाम green praying mantis है और तब सेके अपनी magic से एक poison lizard बुलाता है और उसे आस्ता के पास भेजने लगता है पर तब ही हम देखते है यूनो अपने wind magic से उस lizard को पकड़ लेता है और कहता है आखिर कर तुम कर क्या रहे हो तब सेके कहता है मैं तो बस मजाग कर रहा था मैं तो बस ये जानना चाता था कि हम दोनों में से कौल ज़्यादा अच्छा है तब यूनो कहता है यहाँ से चले जाओ तुम आस्ता के सा लड़ने के काबिल नहीं हो और तब सेके बहां से चला जाता है और तब आस्ता बाहरा जाता है और वो दोनों अपनी अपनी जर्नी के रास्ते निकल जाते है तब कैप्टन यामी कहते है तुम्हारी हिम्मत की मैं दाथ देता हूँ तुम तो पहले दिन ही मुझे व्येट करवा रही हो और आस्ता को से से पकड़ लेते हैं और फिर फिनरल को अपना मैजिक यूज़ करने के लिए कहते हैं तब आस्ता भूचता है आखिर का ये क्या है तब कैप्टन यामी कहते है क्योंकि तुम मैजिक से फ्लाई नहीं कर सकते तो तुम्हें कोई ट्रांस्पोर्टेशन मैजिक सीख लेना चाहिए और रुको मैं तो भूली गया था तुम्हारे पास तो कोई मैजिकल पावर ही नहीं है और हम देखते हैं वो आस्ता को उस पोर्टल के अंदर फैंक देते हैं और तब वो सभी लोग ब्लैक बुल्स बेस के बाहर पहुँचाते हैं तब आस्ता गेट खोलकर कहता है मैं हेज विले से आस्ता हूँ और मैं आस्ते ब्लैक बुल्स को ज्वाइन कर रहा हूँ और हम देखते हैं वहां एक धमाका होता है और आस्ता दूर जाकर गिरता है और तब कैप्टन यामी कहते हैं महारा स्वागत है सबसे बेकार मैजिक नाइट स्कॉर्ड में दी ब्लाक बुल्स और तो हम देखते हैं कि गोल्डन डोन का एक परसन यूनो से उसका नाम पूसता है और अपना नाम क्लाउस लूनेट्स बताता है और कहता है नाहीं तुम कोई रॉयल हो नाहीं नॉबल तुम तो सिरफ एक मामूल से इनसान हो पर फिर भी कैप्टन वेंजस ने तुम्हें जॉइन करने दिया आखिर कर वो सोच के रहे थे अब इस बात में घमंड मत करना कि सभी कैप्टन से तुम्हारे वारी में हाथ खड़ा किये थे वो बस एक एक एक्जाम था और तुम इतनी जल्दी गोल्डन डॉम में असेप नहीं किये जाओगे तब यूनो कहता है चिंता मत कीजिए मैं बहुत जल्द अपने आपको प्रूफ कर दूँगा और यहां हम देखते हैं आस्ता फिर से अंदर जाने की कोशिश करने लगता है पर एक फायर बॉल उसे फिर से बाहर फैंक देती है और यहां हम देखते हैं ब्लैकबूर्स के हेड्क Warters में दो लोग आपस में लड़ रहे होते हैं और बाकी सभी लोग अपना अपना काम कर रहे होते हैं तब आस्ता सोचता है यह तो बहुत ज़या ड्रावना है पर आस से मैं भी इन मेंसे एक हूँ तब आस्ता कहता है मैं आस्ता हूँ हेज विलिस से और एक दिन मैं विजर्ट किंग बनूँगा पर हम देखते हैं कोई भी उसकी बात पर ध्यार नहीं दे रहा होता तब एक लड़की कहती है मैं अगली बार कभी किसी बोड़े आदमी के साथ ड्रिंक नहीं करूंगी और कैप्टन यामी दिवार पर मुक्का मार के कहते हैं सभी लोग रुक जाओ तब सभी लोग कैप्टन यामी से टूर्णामेंट के बारे में पूछने लगते हैं और उनसे अपने-पने मतलब की चीज़े मांगने लगते हैं तब कैप्टन यामी कहते हैं मुझे पता है तुम से मिलके बहुत खुशी हुई और तब फिनरल कहता है ये है गौडन अगरिपा ये चाहे ड्रावना दिखता हो पर ये अच्छा इंसान है और दूसरी है वेनिसा एनोटेका जब ये दारू फिलीती है तब ये बस लड़ती रहती है पर ये एक अच्छी इंसान है तब वेनिस और तब वो आस्ता को लड़ाई के लिए बुलाता है और तब एक परसंच आस्ता को अपनी बेहन के फोटो दिखा कर कहता है इससे दूर रहना नहीं तो मैं तुम्हें मा डालूंगा तब फिनरल कहता है इसका नाम गोश एडली है और ये अगली चामी पेपिटसन है इसे तो बस खौ़ाना पसंद है और ये ग्रे है मुझे screenshot पर अच्छा इंसान है और ये लास्ट में मैगना स्विंग है ये एक गुंडा है पर एक अच्छा इंसान है और मैं हूँ फिनरल रोलकेस और ये है बलाक बुल्क के कैपटन यामी शुकी हीरो तब यामी कहते हैं यहां तब मेगना कहता है तुम्हारे जैसा कमजोर आद्बी हेज विलेस से आया है और मुझे तुम्हारे अंदर से कोई मैजिक भी महसूस नहीं हो रहा है इसके बावजूद भी तुम ब्लैक बॉल्स के निउ मेंबर हो मुझे दी पता तुमने क्या मैजिक करके यामी को मनाया है पर ये ब्लैक बॉल्स तुम्हें तभी मिलेगी जब तुम अपने आपको प्रूफ करोगे तब आस्था उसे पानी के लिए एक्साइटिड हो जाता है तो मैगना कहता है चलो फिर देखें तुम ब्लैक बॉल्स के कितने काबिल हो तब बाहर जाके मैगना कहता है अगर तब आस्था कहता है क्या तुम अब कन्विंस हो गए तो मुझे जल्दी से वो ब्लैक बॉल्स रोप देदो तब मैगना कहता है तुम्हें बहुत जल्दी है पर अभी एक लास्ट ट्राइल बाकी है अब चाहे तुम जो मर्जी यूज़ करो अब या तो तुमें मेरे मैज से अपने फायरवाल्स को फैक ले लगता है और आस्था ऐजली उनको डॉज़ कर देता है और तब मैगना अपनी और ज़्यदा पावर लगा कर फायरवाल्स को फैकता है तब हमें बताया जाता है कि आस्था के ब्रेन ने बहुत जल्दी सोच लिया कि अपनी वेल मसल्स काइनाइटिक विजन और एक्स्प्रोजिव पावर से आस्ता अपनी तलवार से इस मैजिक को चीर सकता है पर मैगना का मैजिक आस्ता के लिए बहुत फास्ट है और अगर वो उसे काट भी देता है तब भी उसकी आग आस्ता को जला देगी और जब आस्ता को ये एसास हुआ तब उसका दिमाग काम करना बंद कर गया पर उसकी बॉड़ी ने हार नहीं मानी और उसके रिफलेक्सेज ने एक लास्ट कोशिश की और तब आस्ता मैगना की बॉल को अपने तलवार से बाउंस बैक कर दिता है और वो बॉल सिधा मैगना के उपर जाकर गिरती है जिसे देखकर सब लोग खुश हो जाते हैं तब यामी सोचते हैं वो उस मैजिक को कट नहीं कर पाया पर उसने उसे हिट कर दिया तो इसकी मैजिकल स्वार्ट मैजिक को काट भी सकती है और मैजिक को रिफलेक्ट भी कर सकती है तब आसना सोचता है मुझे पता नहीं था कि ये मैजिक को ऐसे हिट भी कर सकता है ये स्वार्ट को बहुत कमाल की है मुझे तो लगा था मैं मरने वाला हूँ पर आखिर कर ये सोच कह रहा था कि ये मुझे मार ना चाहता था फरुको क्या मैंने इसे मार तो नहीं दिया तब मेगना कहता है आखिर कर तुम सोच क्या रहे थे शुकर है मैंने सभी टाइम पे इसे बेसर कर दिया अगर मैं ऐसा ना करता तो मैं अपने ही मैजिक से मारा जाता और आस्ता को पकड़ कर कहता है तुम तब बहुत कमाल की हो तुमने मेरे बलाच को रोका ही नहीं बलकि वापिस मेरी तरफ रिफलेक्टी कर दिया मुझे ये बहुत पसंद आया और हाँ तुम्हें विलेज से जज़ करने के लिए सौरी मैं भी रियाका विलेज से बिलॉंग करता हूँ तब आस्ता कहता है इस पे कोई बड़ी बात नहीं है मेरे पास तो कोई मेजिकल पावर ही नहीं है तब मेगना कहता है तुम्हारे पास कोई मेजिकल पावर भी नहीं है फिर भी तुमने मेरे मेजिक को वापिस रिफलेक्ट कर दिया किती कमार की बात है तुम त तब सभी लोग आस्ता से इंप्रेस हो जाते हैं और तब मैगना आस्ताओ को Black Bulls की रोब देता है जिसे देखकर आस्ता बहुत खुश हो जाता है। तब वैंसा उसकी रोब को उसे पहना देती है और उसके Headband पर भी Black Bulls का निशान बना देती है। तब मेगना करता है अब ही ओफिशल हो गया है अब से तुम Black Bulls के New Member हो और ऐसा कुछ मत करना जिससे Black Bulls और Yami के नाव पर कीचर उचले तब आस्ता जोर जोर से चीखने लगता है और यामी उसे फिर से चुप करवाता है तब यहाँ एक लड़की सोचती है तो यह निया रिक्रूट है और तब मैगना आस्ता को उसका रूम दिखाता है तब आस्ता रोते हुए कहता है मैं बहुत खुश हूँ मिलपस कभी मेरा रूम नहीं था चर्च में हम सभी एक ही रूम में सोया करते थे और तब आस्ता रूम की सफाई करने लगता है तब मैगना कहता है आस्ता याद रखना तुमें लेटर लिखना है जो चर्च में तुम्हारी फैमली है वो तुम्हारे बारे में चिंता कर रही होगी तो उन्हें बताओ कि यहां क्या हुआ है और अगर कोई मदद चाहिए तो मुझे याद करना तब आस्ता लेटर लिखते हुए सोचता है ये चाहे मेरा फर्स्ट कैसल हो पर ये आखरी नहीं होगा मैं बहुत जल्द विजर्ट किंग बन जाऊंगा और यूनो मैं तुमसे हारूंगा नहीं और तब क्लाउस यूनो को रूम दिखाते हुए कहता है ये रूम तुम जैसे लोगों के लिए वेश्ट कर दिया गया है पर चलो कोई बात नहीं मैं तुम्हे कल तुम्हारी मैजिक नाइट्स की ड्यूटी बताऊंगा मैं ये करना तो नहीं जाता पर अगर कैप्टर ने मुझे ये कहा है तो मुझे ये करना ही होगा क्या तुमें समझ में आया? लड़के तब यूनो कहता है मेरा नाम यूनो है क्लाउस तब क्लाउस कहता है मैं तुम से सीनियल हूँ तो मुझे सर कहके बुलाओ और कर लेट मत होना और यहां हम देखते हैं चर्च में सभी लोग अपना-पना काम कर रहे होते हैं और तब वहां आस्ता और यूनो के लेटर्स आ जाते हैं और तब फादर यूनो का लेटर पकड़कर रोते हुए कहते हैं बैं जानता था यूनो तुम मैजिक नाइट्स पे जरूर सेलेक्ट हो जाओगे मुझे पूरे विलिज में सब को ये बताना चाहिए तब नैश कहता है आस्ता थी राइटिंग तो 5 साल के बच्चे की जैसी है क्या उससे ये लिखा है कि वो वापिस कब आ रहा है तब फादर कहते है जब आस्ता वापिस आएगा तब हुमें उसका होंसला बढ़ाना चाहिए तब सिस्टर लिली कहती है उससे लिखा है कि वो मैजिक नाइट्स में सेलेक्ट हो गया है जिससे सुनकर सभी लोग चौक चाते हैं तब फादर कहते है इसका मतलब वो दोनों इक घर वापिस नहीं आ रहे है तो चलो मैं विलिज में जाकर सबको ये खुश खबरी देता हूँ और तब नैश कहता है आखिर का जो उसने सोचा वो कर दिखाया और तब आस्ता सुबह सुबह उठकर बहुत एकसाइटिड होके बहार जाके एक विवार में टकला जाता है तब वहां मैगना आ जाता है तब आस्ता कहता है जैसे कि मैंने कल देखा था उसके हिसाफ से तो ये कॉलम यहां होना ही नी चाहिए था तब मैगना कहता है ये कल यहां नहीं था और हाँ ये बेस अपने आप अपनी जगा बदलता रहता है और तुम चिंता मत करो तुम्हें इसकी आदत बढ़ जाएगी तो चलो अब मैं तुम्हें पूरा ब्लैक बुल्स का बेस दिखाता हूँ और तब मैगना आस्ता को ब्लैक बुल्स की अलग अलग जगा दिखाने लगता है और तब वो लोग गलती से बातरूम में घुश जाते है जहां यामी बैठा होता है और तब मेगना आस्ता को कुछ जानवर दिखाता है और कहता है इन्हें एक अठा करना यामी की होबी है तो आस्ते इनकी केर करना तुम्हारी डिटी है तुम्हें इन्हें रोज सुबा शाम खाना खिलाना होगा और तब आस्ता जैसे उन्हें खाना खिलाने लगता है वो आस्ता को अपने मूँ में डाल लेता है और तब मैगना उसे लाइबरेरी दिखाने लगता है और तब वो लोग पागलों की तरह इधर उधर भागने लगते हैं और तब वहां एक लड़की आ जाती है तब मैगना क फैमिली से बिलॉंग करती हूँ और तब आस्ता ये सुनकर उससे माफी मांगने लगता है और कहता है परुको तुम कीरा किसे कह रहे हो हम जब मैजिक नाइट्स हैं तब हम इकठे हैं और इसे कोई फरक नी पड़ता कि तुम कोई रोयल्टी हो या नहीं तब नोएल कहती है इससे फरक पड़ता है लगता है तुम लोग मेरी बातों को समझ नहीं पा रहे हो आओ मैं तुम्हें हम दोनों की बीच की मैजिकल पावर का डिफरेंस बताओं और तब नोएल अपने मैजिक से आस्ता पर हमला करती है पर हम देखती है उसका अटैक मैगना पर लगता है त मैगना कहता है मुझे फरक नी पड़ता कि तुम कोई रोयलेटी हो या फिर सिल्वर एगर्स कैप्टन की लिटल सिस्चर और तुम्हें ठैंक्फुल होना चाहिए कि यामी ने तुम्हारी जैसी बिगडेयल बच्ची को ब्लैक बुल्स में आने का मौका दिया बहवस इसलि वर्स कौड है और एक रोयलेटी यहां नहीं रह सकती और तब मैगना उसे माफी मागने के लिए कहता है तब आस्ता कहता है जिस रोग को पाने के लिए मैंने इतनी मेहनत की उसे इसने ऐसे ही फैंक दिया मुझे समझ नहीं आरा कि इसकी प्राब्लम क्या है और तब यहां आस्ता बाथूम ढूंटे ढूंटे बाहरा जाता है और उसके उपर पानी की एक बॉल गिरती है और तब वो देखता है नोवेल अपने magic की practice कर रही होती है पर हम देखते हैं जैसे ये नोवेल वाटर बॉल फैंकती है वो फिर से आस्ता की जाकर लगती है तब नोवेल कहती ह जब भी मैं अपना मैजिक यूज़ करती हूँ तब ये क्यों दूसरी तरफ चला जाता है तो जो कुछ मेरे बारे में कहा गया था वो सच है तब कुछ लोग बाते कर रहे होते हैं कि तो ये सच है कि सिल्वा फैमली की सबसे छोटी बेटी अपना मैजिक कंट्रोल नहीं कर सकती तब नोयल की कजन कहते हैं हमें यकीन ही आरा कि ऐसी लड़की जो अपने मैजिक को कंट्रोल नहीं कर सकती वो हमारी बेहन है तब कैप्टर नोजल कहते हैं मैं इस जैसी लड़की को सिल्वर इगल्स में नहीं रख सकता आखिर कर तुम हमारी मा की जगा क्यों नहीं मर गई तुम तो एक फेलियर हो तब नोएल कहती है मैं फेलियर नहीं हूँ और मैं ये प्रूफ करके रहूंगी और तब आस्ता सोचत है इसके लिए ये सब कुछ काफी मुश्किल लग रहा है तब नोएल कहती है ओ कीडे तुम यहां पर क्या कर रहे हो और सोचती है अब ये मेरा मजाग उड़ाएगा और रास्ता के ऊपर अपने मैजिक से हमला करने लगती है और हम देखते हैं नोएल अपने मैजिक में ट् कुछ आ कुछ करना होगा तब कैप्टन यामी कहते हैं अगर हमने इस पर मेजिक से हमला किया तो ये लड़की मारी जाएगी तो क्या फिनरल तुम अपने स्पेश्यल मैजिक से उसे बहार निकाल सकते हो तब यामी कहते हैं तो हमें कोई ऐसा चाहिए जो इस मैजिक को काट सकी और तब आस्ता उड़ते हुए वहां पर पहुंच जाता है और तब यामी आस्ता को उस मैजिक को काटने के लिए कहता है तब आस्ता कहता है पर मैं उपर कैसे जाऊंगा मैं तो उड़ नहीं सकता और तब कैप्टन यामी अपनी लिमिर्स को पुश करने का कहकर आस्ता को उपर खैंक देते हैं और तबास्ता अपनी स्वार्ड से नुएल का मैजिक कार्ट देता है और तो वो दोनों नीचे गिरने लगते हैं और फिंडरल उन्हें अपने मैजिक से बचा लेता है तब नुएल सोचती है अब ये लोग मेरा मजाग उडाएंगे तबास्ता कहता है तो मैजिक कितना पावरफुल है ये तो बहुत कमाल की बात है मैं तो तुम से जेलिस हो गया मेरे पास तो कोई मैजिकल पावर ही नहीं है पर अगर तुम अपने मैजिक को कंट्रॉल करना सीख जाओगी तो तो मुझे अपना बेस्ट देन होगा ताकि मैं तुम से हारूर subset तब मैगना कहता है तो तुम बस अपना मैजिक कंट्रोल नहीं कर सकती तो तुमें ये मुझे पहले कहना चाहिए था रॉयल फेलियर क्या तुम जानती नहीं ये ब्लैक बुल्स है ये पूरी स्कॉर्ड फेलियर से भरी हुई है तो इससे कोई फरक नी पड़ता कि तुम्हार उसका हाथ पकड़ कर कहती है तुम्हारे साथ काम करके मुझे अच्छा लगेगा और तब आस्ता ब्लैक बुल्स के बेस पर उलगलग काम कर रहा होता है तब आस्ता कहता है मैंने सुवा से बहुत ज़ादा काम कर लिया है और मुझे कोई ये बताओ कि ये मेरे चर्च के का से अलग है आखिरकार मैजिक नाइट करते गया है और यहां हम देखते हैं खाने के टेबल पर आस्ता नोबैल से कामों में मदद करने के लिए कह रहा होता है तब नोबैल कहती है मैं एक रोयलिटी हूँ मैं ये सारे काम नहीं कर सकती और तब वो लोग लड़ने लगते हैं औ और आस्ता माफी मांग रहा होता है और तब मैगना सभी को आस्ता को इसके बारे में बताने के लिए कहता है तब वैनसा कहती है हम लोग लोगों को सेफ रखते हैं तब लग कहता है अगर तुम उससे पूछो तो सबसे मज़िदर बात दुश्वनों के साथ लड़ना है और तुम काफी टाइम तब क्रिमिनल को मार सकते हो और कोई तुमें कुछ कहेगा भी नहीं और तब सभी लोग अपने अपने रीजन बताने लगते हैं तब नुबैल सूसती है आखिर का मैं याख्या कर रही हूं ये सभी लोग तो पागल है तब मैगना कहता है अब तुम्हे सिरफ अडल्ट सी कर सकते हैं और तब सभी लोग भी अपने अपने काम क्यों करने के बारे में सोचने लगते हैं तब आस्ता सोचता है कैप्टन यामी और मैगना को देखकर लगता है कि वो दोनों किसी जरूरी मिशन पर गए हैं और यहां हम देखते हैं वो लोग जुए में सब कुछ हार रहे होते हैं और पूरी तरह नंगे हो जाते हैं तब कैप्टन यामी कहते हैं हम एक और आखरी मैच खिलेंगे तब एक बुड़ा आदमी कहता है पर अब तुम्हारे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं बचा है तब कैप्टन यामी कहते हैं मेरे पास अभी भी ये बुक है तब मेगना उन्हें मना कर रहा होता है तब वो बुड़ा आदमी कहता है इसे छड़ो मेरे पास एक आइडिया है अगर तुम हारते हो तो तो मेरे लिए कोई भी एक काम करोगी जो मैं तुम कहूंगा और तब कैप्टन यामी उस चीज़ के लिए हाँ कह देते हैं और तब वो फिर से जुआ खेलने लग जाते हैं और यहां हम देखते हैं आस्ता मॉस्टरस को खाना खिला रहा होता है पर वो उसे ही खाने लगते हैं तब आस्ता नोबैल को उसकी मदद करने के लिए कहता है तब नोबैल कहती है मैं रोयलिटी हूँ तुम्हें लगता है मैंने कभी ये काम किया होगा और तब मैगना और यामी हारने के बाद आस्ता और नोबैल के पास आ जाते हैं तब मैगना कहता है लगता है हम कभी भी उस बुड़े आदमी सहे से नहीं जीत पाएंगे और आस्ता और नोबेल से कहता है चलो तयार हो जाओ, हमारे पास तुम्हारे लिए एक निया मिशन है तुम्हें सैर्सी विलिज में जाके सूरों को मारना होगा तब नोबेल कहती है ये तो बहुत बेकार सा मिशन है तब आस्ता कहता है, मैं तो उन्हें अपने हाथों से हरा दूँगा तब मैगना कहता है ये करने की सोचना भी मत, वो सूर तुम पर कभी भी कहीं से भी हमला कर सकते है तब कैप्टन यामी कहते है हम सौसी विलिज के चीफ से हार चुके है तो इसलिए हमें ये मिशन करना ही होगा तब आस्ता कहता है क्या उन्होंने आपको फाइट में हरा दिया तब यामी कहता है हम लोग तो जूए में है रहे हैं और उसने हमसे हमारे कपड़े और हमारे छे महीने का समान भी ले लिया है और उसके बाद हमने उससे वादा किया था कि हम उसके लिए कोई भी एक काम करेंगे तो इसलिए हमें उसके लिए उन सूवरों को मारना ही होगा जिसे सुनकर आस्ता और नोबैल दोनों शौक हो जाते हैं तब आस्ता कहता है पर इसका हमारे से क्या लेना देना तब नोबैल कहती है खारे तो आप लोग हो तो हम इसमें क्या कर सकती है तब एगना कहता है तो तुम लोग क्या चाते हो कैप्टन यामी खुद अपने मिस्च हो जाता है तब नोवैल कहती है मैं कैसे इस मिशन पर जा सकती हूँ मैं तो अपने मैजिक को कंट्रोल भी नी कर सकती तब मैगना कहता है अगर तुम मिशन पर जाओगी तब तुम इसे बहुत जल्दी ठीक कर लोगी और वैसे भी तुम्हें चिंता करने की जुरूरत नहीं ह तो इसलिए मैं तुम्हें वहां नहीं लेकर जा सकता जहां मैं पहले कभी गया ही नहीं हूँ तब मैगना कहता है चलो ठीक है फिर हम जाडू पर ही जाएंगे तब आस्टा और नोबैल कहते है पर हम दोनों तो ब्रूम उडा ही नहीं सकते तब मैगना दोनों को डांटने लगता है और कहता है चलो कोई बात नहीं लगता है मुझे ही तुम्हें उडाकर लेकर जाना पड़ेगा तो तयार हो जाओ मेरी बेबी क्रेजी साइकलोंस से मिलने के लिए जिसे देखकर आस्ता बहुत एकसाइटिड हो जाता है तब नोबैल कहती है ये तो बहुत जादा ब पकड़ता है नोबैल उसे मुका मारके नीचे गिरा देती है पर मैगना उसे एन मौकी पर पकड़ लेता है और तब हम यहां देखते हैं कुछ लोग सैसे विलेज पहुँच जाते हैं और जैसे ही उन पर जंगली सूर हमला करते हैं तब एक मैजिक यूजर उन सभी को फ्र करे होते हैं तब नोबैल कहती है कि हमें इसकी मदद नहीं करनी चाहिए तब मैगना कहता है तुम लोगों को यहां लाने में मेरा बहुत सा मैजिक यूज हो गया है अब मैं आराम करना चाहता हूं और अगर तुमें उसकी इतनी ही चिंता है तो तुमें उसकी मदद करनी च तुमने ये अच्छा गाम किया है पर अभी तक मज़ा खतम नहीं हुआ है और तब आस्ता देखता है वह बहुत सारे जंगरी सूर होते हैं और आस्ता उन सभी को हरा देता है तब वापी जाते हुए मैगना कहता है इन सभी को देखकर वो बूरा आदमी बहुत खुश हो और तब यहां हम देखते हैं मैगना विलिज में तबाई करने लगता है और तब सेहे अपने मैजिक से उसे रोक देता है और उसे मारने लगता है और तब मैगना बार बार उस विलिज पे हमला करने के लिए आता है पर सेहे उसे हर बार रोक लेता है और कहता है एक असली मर इसका entrance exam देने के लिए का था तब से ही मेगना को entrance exam देने के लिए के लिए कहता है तब मेगना कहता है मुझे नहीं लगता मेरी चैसा छोटे village का आदमी ये काम कर सकता है तब से ही कहता है तो क्या हुआ अगर तुम छोटे village से belong करते हो अगर तुम चाहो तो तुम कुछ भी कर सकते हो मैं चाहिए अपना सपना पूरा नहीं कर पाया और तुम करोगे और तब यहां मैगना कहता है और जब मैंने मैजिक एंटर से एक्जाम पास किया तब उससे जादा कोई खुश नहीं था और तब मैगना देखता है सैसी विलिज के आसपास बहुत सारी थून दोती है तब आस्ता कहता है यहां क्या हुआ है तब नोयल कहती है यह एक मिस्ट मैजिक है अगर तुम इसके अंदर जाओगे तो तुम कभी भी कहें नहीं पहुँच पाओगे तब मैगना कहता है आखिर कर यह मैजिक किसका है यहां की विलिजियस इतने स्टॉंग नहीं है कि ऐसा magic cast कर सके लगता है यहाँ पर कुछ बुरा हुआ है तो आस्ता अपनी sword को use करके इस mist को काटो तब आस्ता कहता है क्या तुम मजाग कर रहे हो तब मैगना कहता है तुम पागलो तुम तो अपनी sword से इस magic को cut कर सकते हो और तब मैगना की direction की मदद से आस्ता उस mist को काटता जाता है और तब वो लोग center में पहुँच जाते हैं जहाँ बहुत सारे लोगों को cat करके रखा होता है और जैसे उन पर हमला किया जाता है मैगना अपने magic से उन सभी को बचा लेता है और तब मैगना देखता है सेहे मर चुका होता है और कहता है क्या ये सब कुछ तुमने किया है तब एक magic user कहता है तुमने मेरे time को खराब कर दिया है तो 10 सेकेंड में तुम सभी लोग मारे जाओगे और अपने magic से उन पर हमला कर देता है और हम देखते हैं आस्ता उसके magic को बीच में से काट देता है तब आस्ता कहता है आखिर का तुम लोग हो कौन तब मैगना सोचता है आखिर का ये लोग इस विलेच पे करने क्या आए है तब वो magic user कहता है ये black bulls है जिससे सबसे खराब squad कहा जाता है और इने मारने में बहुत टाइम जाएगा अब से 5 मिनिट में हम इन सबी को मारकर वो चीज़ ले जाएंगे जिसके लिए हम आए हैं और तब आस्ता जैसी उस पर हमला करने लगता है एक magic user उस पर mist कास्ट करता है पर आस्ता उसे भी चीर देता है तब वो magic user कहता है तो इस तरह उसने मेरे ice magic को काटा था मुझे नहीं बता ये कैसे काम कर रहा है पर इसकी sword किसी भी magic को काट सकती है तो इसे मैं अपने पास नहीं आने दे सकता तब आस्ता कहता है तो बताओ तुम इन विलिजर्स को क्यों मारना चाते हो तब वो magic user कहता है ये दुनिया अलग-अलग regions में बटी हुई है जिसमें से पहली है नोवल रेम जिसमें रोयलिटी रहती है दूसरी है कॉमनर रेम जिसमें कॉमनर रहते हैं और तीसरी है फोर सेकल रेम और सैसी विलेच उसी के अंडर आता है और ये लोग daily use के magic के इलावा कुछ नहीं कर सकते तो ये लोग बीड़ा दिमाग के beast है तो इसलिए मैं इन्हें खतम कर रहा हूँ जैसे कि तुम अपने आपको ही ले लो तुम्हारे पास इतनी magic power है कि तुम magic nights में जा पाए हो और तुम लोग इन्हें इसलिए बचाने आई हो क्योंकि ये तुम्हारे mission का part है और सचाई तो ये है कि तुम लोग इन्हें ऐसे देखते हो जैसे कि ये बहुत ज़्यादा कमजोर हो और तब यहां आस्ता सिस्टर लिली की बातों को याद करने लगता है जिन्होंने उसे कहा था कि जिसकी पास strong magical power होती है वही अच्छी जगा पर रह सकते हैं और वो हमें कमजोर समझते हैं तब आस्ता कहता है चाहे तुम लोग इन्हें beast मानो पर फिर भी मैंने बचा कर रहूँगा और तब वो person ice और mist को combine करके हमला करने लगता है पर आस्ता उसके पहले attack को रोक देता है पर वो person continuation हमला करने लगता है और तब मेगना भी आस्ता का साथ देने लगता है और सोचता है हमें इन्हें रोकने में अपनी पूरी ताकर लगानी होगी पर मेरे पास जादा पावर नहीं बची है और ये लोग एक magic night की तरह strong है और ये पहला mission इन दोनों के लिए बहुत खतरनाग बनता जा रहा है और तब नोबैल भी अपना magic यूज़ करने लगती है पर वो फिर भी निशाना नहीं लगा पारी होती तब वो person कहता है ये लोग तो अपने आपको भी नहीं बचा सकते तो अगर तुम इन्हें यहीं छोड़ जाओगे तो मैं तुम्हारी जिंदगी बख्ष दूँगा तब आस्ता और मेगना दोनों ये करने से मना कर देते हैं तब नोबैल सोचती है और तब वो वहाँ से जाने लगती है तब एक लड़की उसे बचाने के लिए उससे मदद मांगती है तब नोबैल सोचती है मुझे किसी भी तरह इसकी मदद करनी ही होगी और तब हम देखती है उसकी ग्रिम वार में न्यू स्पेल अनलॉक हो जाता है और तब वो अपने मैजिक को एक्टिवेट कर लेती है और सबके आसपास एक मैजिकल लेयर बना देती है और कहती है मैं इन्हें बचा कर रहूंगी क्योंकि मैं एक रोयलेटी हूँ और उपर से ब्लैक बूल्स की मेंबर भी हूँ और तब हम देखती है उस परसन का मैजिक उस शिर्ड को पार नहीं कर पारा हूँ था और तब आस्ता नुबैल की मैजिक में से निकलते हुए उस परसन पर हमला कर देता है और कहता है मेरे पास एक भी मैजिक का कत्रा नहीं है पर मैं फिर भी तुम्हें मार कर रहूंगा और तब वो person हसते हुए कहता है चाहे तुम्हारी स्वार्ड मैजिक को काट सकती हो पर तुम्हारे जैसे मामूली इंसान के हाथों में ये बेकार है और वो आस्ता फ्रूप पर हमला कर देता है और तब वो person नुबैल के वाटर मैजिक को फ्रीज करने लगता है और कहता है चाहे तुम्हारी मैजिकल पावर बहुत ज़्यादा हो पर मैं फिर भी एक आदमी के लिए रास्ता बना सकता हूँ और अब तो तुम्हें मेरा बहुत ज़्यादा टाइम वेश्च कर दिया है तो अब तो तुम्हें इसका भुक्तान करना ही होगा तो मैगना सूसता है मेरे पास ज़्यादा मैजिकल पावर नहीं बची है चाहे फायर आइस की दुश्मन हो पर इस परसन के पास मिरसे बहुत ज़्यादा पावर है तो मुझे माफ कर देना कैप्टन यामी मुझे नहीं लगता मैं ये फायर जीत पाऊंगा और तब आस्ता फिर से उस आदमी पर हमला कर देता है पर वो आदमी बार बार आस्ता को चोट पहुंचा रहा होता है पर हम देखते हैं आस्ता भी हार नहीं मान रहा होता और तब मैगना को याद आता है कि कैसे इस village के लोगों ने उसके magic night बनने पर उसे cheer किया था और तब सही ने उसे ताकतवर इनसान बनने के लिए कहा था तब मैगना कहता है तो अब मैं इनसे हार नहीं मान सकता तो नोवेल तुम यहीं रुको और मैं इसे बाहर जाकर संभालता हूं तब वो person आस्ता से कहता है तुम्हारे जीतने का कोई भी चास नहीं है तब तुम हार क्यों नहीं मान लेते तब आस्ता कहता है अगर मैं हार मान जाओंगा तो इन्हें कौन बचाएगा मैंने कुछ रियलाइस किया है कभी न कभी मैं wizard king बनूंगा पर ये सिरफ wizard king बनने का promise नहीं है ये लोगों को बचाने का promise है तब वो person कहता है तुम तो एक मिनिट में मरने वाली हो तब मैंना कहता है अगर तुम्हें इसे मारना है तो तुम्हें सबसे पहले मुझसे निवटना होगा और तब वो आस्ता को तैयार रहने के लिए कहता है और अपनी पूरी ताकट से उस person क्योपर हमला करता है और तब वो person जैसे ही मेंना पर हमला करने लगता है पीछे से आस्ता मैंना के spell को repel कर देता है और यहा办 नोबेल मैंना को बचा लेती है और तब वो परसन अपने शरीर पे लगे फ्लेम्स को जैसे ही भूजाने लगता है आस्ता अपनी तर्वाव से उस्तियों पर हमला कर देता है और मैगना की स्पेल उस आदमी को कैद कर लेती है और तब आस्ता भी नीचे गिर कर सो जाता है तब नुबैल सोचती है चाहिए ज अपने आप और अपने साथियों को मार देता है तब मैगना कहता है अपने आपको इस तरह डिस्ट्रॉय कर देना आखिर कर ये चाता क्या था और तब यहां निक सेही की कवर के पास आकर रो रहा होता है तब मैगना कहता है मैंने वो सब को सुना कि कैसे सेहे ने इस के लिए तोफेल आते थे और वो हमेशा से एक magic night बनना चाहते थे पर उनका बस एक ही regret था कि जब वो जवान थे तब उन्होंने ज़ादा मेहनत क्यों नहीं की थी पर फिर भी वो बहुत खुश थे क्योंकि मैगना हमेशा उन दोनों के लिए मेहनत कर रहा था तो क्या लगता है मेगना क्या मैं भी magic night बन सकता हूँ तब मेगना कहता है तुम जो चाहो वो कर सकते हो और आस्ता कहता है तुम मुझे ही देख लो मैं एक commoner हूँ जिसके पास कोई magical power नहीं है पर फिर भी मैं magic night बन चुका हूँ और देखना जिस चैम तुम magic nights join करोगे तब तक मैं wizard king बनन ये stone कैसा है तब निक कहता है ये मेरे grandpa का है तब आस्ता उस bird से उसे छीनने लगता है तब निक उसे वापिस लेने से मना कर देता है और तब वो bird फिस्ते आस्ता को तंक करने लगती है और सभी दोग हसने लगते है और यहाँ एक person कहता है तो अब वो magic stone black bulls के पास है चलो क कोई बात नहीं जब तक हम तयार नहीं हो जाते तब तक वो उनके पास ही रहने दो और अब master का वापिस आना भी बहुत ज़्यादा करीब है और हम देखते हैं उस person के कपड़ों पर golden dawn का sign बना होता है और मैगना आस्ता और nobel black bulls के base पहुंच जाते हैं और captain yami उनकी बाते सुनकर हसरे होते हैं तब आस्ता पूसता है कै ये सच में हसनेगा ताई मैं कैपड़ों यामी तब captain yami कहते हैं तो क्या हमें सेहे की मरने पर उदास ओना चाहिए तब मैगना कहता है बिलकुल नहीं सेहे सबको हसते हुय देखना चाता था इसलिए हमें हसना चाहिए तो चल लेकर तुम अपने हाथों से ये कौन सा साइन बना रहे हो तब मैगना कहता है क्या तुम्हें पता नहीं है ये मैजिक नाइट सलूट है और ये तीनों फिंगर कलोवर को इंडिकेट करती है तो चलो अब तुम भी इसे ट्राइ करो और तब हम देखती हैं फिनरल और वैनिसा भी वापीस आ जाते हैं और तब फनरल कहता है चैप्टन हम अभी अभी मैजिक इनüstूगेशन डिपार्टमेंट से आ रहे हैं तब कैप्टन यामी कहते हैं तो फिर तुम्हें क्या पता चला तब मैगना कहता है क्या तुम्हें पता चला कि ये सब कुछ किस ने किया है मैं उसे मारने के लिए बहुत उतावला हूँ तब वैनिसा कहती है उन्हें इसके बारे में कुछ भी नहीं पता है पर उस वाच को देखकर ऐसा लगता है कि वो कोई हाइस चिटर्स का आदमी था और तब हम देखती हैं उस एंटी बर्ड को देकर नोबेल और वैनिसा दोनों को तबाह करने लगते हैं जिससे कैप्टन यामी गुसा हो जाते हैं और कहते हैं अब इस इन्वेस्टिगेशन को मैजिक रिपार्टमेंट पर ही छोड़ दो और गुड़ नियूज आने का वेट करो पर अभी के लिए मेरे पास आप सब के लिए एक गुड़ नियूज है सॉसिज विलिच के काम के लिए विज़ट किंग ने तुम्हें एक स्चार दिया है जिसे देखका सभी खुश हो जाते हैं तब आस्ता कहता है आखिरकार ये स्चार किसलिए है तब एनिसा कहती है जो मैजिक नائट अच्छा काम करता है उसे विज़ट किंग के तरफ से एक स सबसे ज़्यादा स्चार्ज है जो की है टोटल सेवन्टी तब आस्ता कहता है तो फिर हमारे पास कितने स्चार्ज है हम इतना भी गॉल्डन डॉन से ज़्यादा पीछे नहीं होंगे तब कैप्टन यामी कहते है इस चार को मिलाकर अब हमारा स्कूर नेगिटिव 30 है और हमें बस 100 स्टार्ज और चाहिए गॉल्डन डॉन तक पहुँचने के लिए जिसे सुनकर आस्ता शौक हो जाता है और तब कैप्टन यामी सभी को इस महीने के पैसे देते हैं और सभी लोग खुश होकर अपने अपने काम की बाते करने लगते हैं और उन्हें एक दिन के छुट् यह वहोट टेस्टी होता है तब नुल पास्ता केथा और जो जाता है यह ऑो क्विट्फुल लिड़ी है जिसे मैं एक दें शादी करना चाहता हूं तब नुबल काम कश दूंगा तब एनIncia आपूस्ती हैं तो अब तुम इस मनी का क्या करने वाले हो तब आस्ता कहता है मै बिल्कुल जब मेरे बास अब की अमाउंट का 100 टाइम्स होगा तब वैनिसा कहती है तुम्हें खुद के लिए वे कुछ रखना चाहिए तब आस्था कहता है पर मैं इसे इस्तमाल कहां करूँगा तब वैनिसा उन दोनों को शॉपिंग पर चलने के लिए कहती है और तब हम अगर ऐसे ही चलता रहा तो शायद मैं अगले महीने तक विजट किंग भी बन जाओं और तब आप लीज मुझसे शादी कर लेना और अब मैं आपके लिए अपनी पेमेट भीज रहा हूं और तब आस्था लेटर लिखने के बात कहता है सिस्ट लीली तो इसे पढ़कर रो आया जाता है जहां वेनिसा उन्हें लेकर जारी होती है वो जगह कॉमन रेल में होती है जहां पर कॉमनर्स रहते हैं और तब आस्था अपने कॉमपेडिशन के दिन को याद कर रहा होता है और सोसता है कितना मज़ा आएगा अगर चर्च के सारे लोग यहां होंगे और बहुत excited होता है और यहां कुछ लोग black bulls के बारे में बुरा कहरे होते हैं और तब हम देखते हैं वेनिसा अपनी shopping करके उन दोनों को black market ले जाती है और कहती है यह जगह थोड़ी dangerous है पर यहां पर बहुत amazing magic items मिलती है तब वेनिसा नोवैल को कहती है मुझे पता है कि तुम यहां कोई ऐसी magic item मिले जो कि तुम्हारी मदद कर सके और क्या पता यहां पर कुछ ऐसा मिल जाए जिससे तुम अपने magical power को control कर पाओ और यहां हम देखते हैं मैगना अपने पैसो को बढ़ाने के लिए यहां gambling करने आया होता है और तब हम यहां देखते हैं सैके भी gambling में हा सैक कौन बनना चाता है और जब वो लोग mission पर जाते हैं तब वो मुझे चारा के तरह use करते हैं और तब हम देखती हैं नोबेल जैसे ही एक magic item को पहन कर अपना magic use करने लगती है उसका magic सैके से जाकर टकरा जाता है तब सैके उन दोनों के सामने अपना impression बनाने लगता है पर तब मुझे इससे jealousy हो रही है और मेरा green mantis में आना भी इसकी ही गलती है और अब मैं इससे इसका बदला लेकर रहूंगा और तब हम देखते हैं एक चौर एक बुरी औरत का समान लेकर भाग जाता है और आस्ता भी उसके पीछे भागने लगता है तब सैके कहता है आस्ता मै तुम्हें पूरा शेय नहीं ने ले दूगा मैं भी आ रहा हूं और वो भी अपना magic यूज़ करके आस्ता के पीछे पीछे चला जाता है और तब हम देखते हैं वो person cloud के उपर बैट कर भाग रहा होता है और तब हम देखते हैं आस्ता अपणी तरवार को उसके cloud की और फैक जिससे उसका magic तूट जाता है और तो वो person नीचे उतर जाता है और आस्ता जैसे उस पर हमला करने लगता है वो person वहाँ से भाग निकलता है और तब सैके उस person को नीचे गिरा देता है और जोर जोर से हसने लगता है तब वो person उसे चाकू मार कर कहता है मुझे यह हसे तो तुम्हें अब हम दोनों के लिए जीना होगा, तुम्हें मेरे सपने को भी पूरा करना होगा, और अपनी आखे बंद कर लेता है, तब आस्ता उसके एक कराटे मार के कहता है, तुम्हें अपना सपना खुद पूरा करना होगा, तब एनिसा कहती है, इस पोईजन से तुम मरने नहीं वाले और तुम इस दवाई से अभी ठीक हो जाओगे और तब सेके उस परसन को लेकर वहाँ से चला जाता है और तब बाकी सभी लोग उस बुड़ी औरत को उसका समान वापिस दे देते हैं और तब एक परसन उसके सामने अपियर होता है और हमें पता चलता है कि वो आदमी और कोई नहीं विज़र किंग है और वो शहर में नए-ने मैजिक्स ढूंड रहा है तब माक्स कहता है पर आपको ये करना शोभा नहीं देता तब विज़र किंग कहते हैं अलग-लग मैजिक देखना बहुत मज़िदार काम है तो तुम अब शात रहो और तब विज़र किंग यूनो को देकर एकसाइटमेंट में उसके पीछे चले जाते हैं और तब हमें कलाउस बताता है इस बार गोल्डन डॉन में दो नए चेहरे आए हैं पहला है यूनो और दूसरी है मिमोसा जो की रोयल फैमिली से बिलॉंग करती है और हमारा पहला मिशन है सलीम डी हैप्स को प्रोटेक्शन देकर सही सलामत उसमें उसके घर पहुँचाना तब यहां कलाउस पूसता है हम एक नोबल के सन को हर्ट किंडम क्यों लेकर जा रहे हैं और मैंने इस नोबल के बारे में सिरफ नेगटिव थिंग सी सुनी है कि ये पैसो के दम पर अपना रॉब दिखाता है तब कैप्टन विलियम कहते है शायद उने इसी वज़े से अपने बच्चे की चिंता है तब कलाउस कहता है पर उनके पास भी तो बहुत ताकतवज जादूगर्ज है तब कैप्टन विलियम कहते हैं शायद उने लगा एक मैजिक नाइट का होना ज़ादा सुरक्षत है ये नोबल हर साल मैजिक नाइट में बहुत सारा डुनेशन देता है जिस वज़े से हम इसे मना नहीं कर सकते तो हमें वो सारी चीज़े करनी होंगी जिससे क्लोवर किंडम को फाइदा हो और नियू रुक्रूट्स को भी साथ ले चाओ और उनका ध्यान रखना तब यहां कलाउस सोचता है सलीम यूनो की वज़े से हार गया था जिसकी वज़े से वो मैजिक नाइट में स्कलेक नहीं हुआ तो आखिरकर इसने यूनो को अपना बॉडिगार क्यों चुना है और तब सलीम यूनो को बलाकर कहता है आखिरकर तुम इतने ख़डूस मूड में क्यों हो मैंने तुमें अपना बॉडिगार इसलिए चुना है चुकि मैं तुमसे माफी मागना चाता हूँ तो तुम विज़ट किंग बनना चाते हो न तब यूनो कहता है तुमें कैसे पता तब सलीम कहता है सभी कैप्टेंस ने तुम्हारे लिए हाथ खड़ा किया था और तुम किसी भी स्कॉर्ड में जा सकते थे और तुमने गोल्डन डॉन चुना इसलिए मुझे लगा कि तुम्हारा एंबिशन बहुत बड़ा है और मुझे पता है कि तुम्हारा नाम बहुत जल चारों तरफ सुनाई देगा और मुझे पता है तुम विज़र्ट किंग जरूर बनोगे तो अब हमारे पास हर किंगडम पहुँचने के लिए थोड़ा टाइम है तो चलो अपने बारे में कुछ बताओ और तब यूनो अपने बारे में बताने लगता है तब यहां क्लाउस सोसता है यहां कितनी शांती है पर मेरे हिसाब से इनकी फैमरी में कोई तो ऐसा होगा जो कि टेलीपोटेशन मैजिक यूज़ कर सकता हो तो इन्होंने बाडी गार क्यों मांगे और वो भी हम तीन अगर इन्हें इतना ही खत्रा लग रहा था तो इन्हें और भी ज़्यादा कॉंटिटी में बाडी गार्ट्स चुनने चाहिए थे और तब वहां काले बादल आ जाते हैं और तब यूनो उसे चेक करने के लिए उपर की तरफ जाता है और तब हम देखती हैं कुछ लोग उनपर हमला कर देते हैं और तब हम देखती हैं यूनो उनके साट लड़ते हुए नीचे गिर जाता है पर वो गिरते हुए भी और वोगों को हरा देता है और वापिस अपने जھड़ू पर खड़ा हो जाता है और तब ही कलाउस सोचता है, इन्हें देखकर ऐसा नहीं लग रहा था, कि ये सलीम के पीछे आए हैं, और तब यहां सलीम यूनो की तारीफ करने लगता है, और उसके विलेज जाने के लिए कहने लगता है, तब कलाउस कहता है, इसमें बहुत खतरा है, अगर उन्हें ने कल को देखकर उसके तारीफ करने लगता है, और तब वो लोग चर्च पहुंच जाते हैं, और तब सिस्टर लिली यूनो को देखकर एक्साइटिड हो जाती हैं, और कहती हैं, तुम तो पहले से भी ज़्यादा मैच्योर लग रहे हो, तो फिर तुम आज यहां क्या करने आ और यूनो उसकी बात को इगनोर करता है, और तब मॉसा भी अपने आपको इंट्रिड्यूस करती हैं, तब सिस्टर लिली कहती हैं, मैंने भी तुम्हारे बारे में यूनो की लेटिस में पढ़ा है, और तब हम देखती हैं, यूनो फिर भी कोई जवाब नहीं देता, और तब सलीम भी अपने आपको इंट्रिड्यूस करने लगता है, और सिस्टर लिली उसे अपने करीब आते देखकर उसे अपने मैजिक से उड़ा देती है, और तब फादर और बच्चे भी उसे देखकर एकसाइटिड हो जाते हैं, और तब बच्चे आस्ता के बारे में पू सिस्टर लिली का बनाया ओए खाना खाकर सब लोग खुश हो जाते हैं, और सलीम सिस्टर लिली की तारीफ करने लगता है, तब क्लाउस सोचता है, मुझे यकीन नहीं हो रहा कि एक नोवल एक छोटे से विलिच में मामूली सा खाना खा रहा हूँ, तब फादर रोते हुए कहते हैं, ये सारा खाना यूनो और आस्ता की पे की वज़े से है, जिनकी वज़े से हम यहां के बच्चों को रोज खाना खिला पा रहे हैं, तब निक कहता है, मेरे पास एक आइडिया है, प्लीज अगली बार ब्रैड की जगा कुछ और खिली दना, तब सलीम कहता है, अप फिर आस्ता ने भी कुछ बेज़ा है, तब सिस्चर लिली यूनो के कान में आस्ता की भीजी हुई पेमिट बताती है, तब यूनो शौक होके कहता है, अगली बार मैं भी अपनी सारी पेमिट भेज़ दूँगा, तब सिस्चर लिली कहती है, इसकी कोई ज़रूत नहीं है, पर यूनो मान नहीं रहा होता, तब क्लाउस वापीस जाने के लिए कहता है, पर सिस्चर लिली पानी लेने के लिए बाहर जाने लगती है, पर हम देखती है, एक परसन उन्हें के नैप कर लेता है, और तब सभी लोग बाहर आ जाते है, तब वहां की एक चीज़ उठा कर क क्लाउस कहता है, ये तो वही नेकलिस है, जो उन लोगों ने पहना था, जिन लोगों ने पहले हम पर हमला किया था, तब सभी बच्चे सिस्चर लिली के बारे में पूछने लगते हैं, तब यूनो कहता है, चिंता मत करो, मैं उन्हें बचा लूँगा, तब फादर भी उस के साथ जाने के लिए कहते हैं, और यूनो मना कर देता है, तब क्लाउस कहता है, तुम्हें हमारा मिशन याद हैना, हमें सलीम को बचाना है, तो इसलिए हम सभी लोग यहां से जाएंगी, तो इसलिए तुम्हें इस टास्क को लोकल अथारिटीस पर छोड़ना होगा, और ह तब हम देखते हैं, जैसे यूनो आगे बढ़ता है, एक परसन अपने मैजिक से उसे क्याद कर लेता है, तब यूनो कहता है, अब मुझे पता लगा कि यहां क्या चल रहा है, तो तुम लोग सलीम के पीछे नहीं, मेरे पीछे आए हो, तब वो परसन कहता है, तुम बहुत स्मार्ट हो, पर तुम अभी मरने वाले हो, और तब हम देखते हैं, यूनो उसकी कैज से बाहर आ जाता है, और उसे उसी की मैजिक में फसा कर हरा देता है, और तब यूनो जैसे यागे बढ़ने लगता है, उस पर चाकों से हमला हो जाता है, पर यूनो उसे भी अपने अच्छा टैलेंट है, तो अगर तुमें जब भी किसी की मदद करने का मौका मिलेगा, तो प्लीज जरूर करना, और आस्ता तुम भी यही करना, पर आस्ता को कुछ भी सुनाई नहीं देता, और यहाँ हम देखते हैं, वो परसन यूनो की ग्रिम वार माग रहा होता है, तब वो परसन कहता है, तब चलो देखते हैं फिर, तुम इन्हें कैसे बचाते हो, तब यूनो कहता है, मैं इन्हें नहीं बचाओंगा, और तब हम देखते हैं, क्लाउस अपने मैजिक से उस परसन का हमला कर देता है, और ममोसा सिस्टर लिली का ख्यार रखने लगती है, तब कलाउस कहता है, क्या कोई और भी बचा है, तब यूनो कहता है, शायद एक और है, तब कलाउस कहता है, अब तक तो वो भाग भी चुका होगा, और तुम क्या करने वाले थी, अगर मैं यहां ना आता, तब यूनो कहता है, पर तुम यहां कर क्या रहे हो, तब कलाउस क चाहिए और मुझे पहले ही लगा था कि कुछ गर्बर है क्योंकि वो लोग सलीम की जगा तुम्हें टार्गिट कर रहे थे क्या तुम्हें लगता है एक नोबल मामूली सा खाना खाएगा और मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ है और मुझे ऐसा भी नहीं लगता कि उन्होंने स इसलिए गुसा था क्योंकि वो तुम्हारी वज़े से magic night join नहीं कर पाया और वो तुमसे तुम्हारी green war चीन कर तुमसे बदला लेना चाहता था और उसके बाद मैंने अपने magic से तुम्हें ढूंडा तब you know thank you कहता है तब klaus सलीम से कहता है तुम बहुत जादा बेकार हो किसी और को अपनी नाकामियाभी के लिए दूशी मानना बहुत बेकार बात है यूनो ने अपनी मेहनत से सारे कैप्टन्स का अप्रूवर लिया है और वो उसके बाद golden dawn में select भी हुआ तो इससे तुम्हें पता चलना चाहिए कि वो कितना talented है तब you know close को thank you कहकर sir कहता है तब klaus क कहता है अभी मुझसे तारीफ सुनने के लिए तुम बहुत पीछे हो और अभी के लिए मैं तुम्हारी गलती को माफ कर रहा हूं क्योंकि इसमें इसकी गलती थी तो बताओ इसका करना क्या है तब you know कहता है अगर ये कभी भाश विलिज वापिस नहीं आएंगे तो हम इनक के खिलाफ कुछ नहीं करेंगे और हम देखते हैं सलीम फिर भी नहीं मानता और अपना मैजिक यूज़ करने लगता है और तब सिस्टर लीली अपने मैजिक से इसका रूप लिया होता है और तब वो कहते हैं यहां पर तो सच में मजा ही आ गया मैं तो खुद जाने वाला अगर चीजे बिगट जाती पर विलियम के नियू रिक्रूटर्स बहुत इंप्रेस्टिव हैं और तब मार्क्स विजर्ट किंग को डांटने लगता है और उन्हें वापिस आने के लिए कहता है और यहां सभी लोग सिस्टर लिली को देकर खुश हो जाते हैं और तब वो लो के सारे गलत काम पकड़े गए और उन सभी का क्रेडिट तुमें मिला है तब क्लाउस कहता है कि आपको पता था कि इस मिशिन में ऐसा भी कुछ हो सकता है तब कैप्टन विलियम कहते हैं कोई भी बुरे कर्म क्लोवर किंगडम में एग्नोर नहीं किये जाते उन्हें उनकी स पर क्लाउस उसे वादा करने के लिए कहता है पर यूनो फिर भी उसकी बात नहीं सुन रहा होता और यहां हम देखते हैं यूनो को स्चार मिलने की वज़े से आस्ता भी कॉम्पेटिटिव हो जाता है और कहता है मुझे तो लगा था हम उनके पास पहुँच रहे हैं तब कहती है क्या तुम पागल हो हम अभी भी माइनस 30 पे तब आस्ता कहता है यह बस 101 स्टार की बात है हम उन्हें जल्दी ही पकड़ लेंगे यूनो मैं आ रहा हूँ और तब यहां माक्स विज़र्ट किंग को एक प्रॉबलम के बारे में बताने आता है तब विज़र्ट कर रहा होता है और वो सभी लोग मिलकर उस बर्ड का नाम रखरे होते हैं और तब लग उसका नाम नैरो रखता है और तब हम देखते हैं कैप्टन यामी वहां आ जाते हैं तब सभी लोग पूछते हैं क्या कोई मिशन आया है तब कैप्टन यामी कहते हैं मुझे कैसल इसल प्रवार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार आस्ता कहता है प्लीज मुझे भी वहां बेज़ दीजिए क्या पता मुझे भी वहां कोई मैजिकल पावर मिल जाए तब कैप्टन यामी कहते हैं पर तुम उसका करोगे क्या तुम तो मैजिक के पास पहुँच जाते हैं और यहां मैगना कहता है आखिर का विजर्ट किंग आस्ता को कैसी जानते हैं तब कैप्टन यामी कहते हैं सच्चाई तो यह है कि वो वो चीज़े देख सकते हैं जो हम नहीं देख सकते हैं और वो थोड़े से अजीब भी हैं और यहां हम देखते हैं जिसे देखकर वो तिनों शौक हो perceptions होती एं तब नूंबैल कहती है हुआ है आघर कर यहां चल क्या रहा है तब लग कहता है मैं फील कर सकता हुँ कि यहाँ पर बहुत सारी Magical Power है और वह बहुत स्ती है और वो बाहर से भी बहुत जादा है तब नूम वात है आकिल का मेरे साथ ही ऐसा क्यों ओरा है और तब हम देखती है हम आस्ता एक ट्रैप अरंता है तब हम देखते हैं अनमत्त को एक्टिवेट कर रहा है तब लग कहता है हमारी तल्बार तो कमाल की है आस्ता शाएद इसी विज़र्ट किंग ने तुमें चुना है तो जल्दी अपने आपको तैयार करो ताकि मैं तुम्हारे सा लड़ सकूँ और तब लग अपनी पावर से अपने आस पास के मैजिक को सेंस करने लगता है और सोसता है मुझे पता था कि यहाँ पर हमारे इलावा भी कोई है और लगता है यह बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग है और तब लग उन दोनों को छोड़ कर वहाँ से चला जाता है तब नुवैल कहती है आखिरकार यह बागा सोच क्या रहा है आखिरकार मैं यह कहां फस गई और तब लग कहता है यह लोग तो बहुत करीब है इनके साल लड़ने में तो बहुत मज़ा आएगा काश यह मुझे अच्छी फाइट दे और तब आस्ता कहता है तुम चिंता मत करो यह डंजन तो हमारे लिए बच्चों का खेल है क्योंकि मैं विजर्ड किंग बनने वाला हूँ और तुम देखना यूनो मैं पीछे नहीं रहूंगा और तब नुवैल यूनो के बारे में पूस्ती है तब आस्ता यूनो के बारे में बताने लगता है और तब ही एक रैप नुवैल को पकड़ लेता है और हम देखती है एक फ्लावर उसे खाने वाला होता है पर आस्ता नुवैल को चुडाकर उसे वहाँ से भागने के लिए कहता है पर वो फ्लावर दोनों को पकड़ लेता है और हम देखते हैं उस flower के पेट में acid होता है और तब हम देखते हैं उन्हें कोई बचा लेता है और यहाँ Captain Yami कहते है मैं तो उन्हें बताना ही भूल गया Golden Dawn के भी कुछ लोग उस dungeon में आएंगी और मुझे पता नहीं कि वो लोग कैसे react करेंगी और यहाँ हम देखते हैं यूनो वहाँ आजाता है और कहता है अम्वे ने तुम्हारा कर्ज उतार दिया है आस्ता और तो एक person Captain William से कहता है क्या मैं आपसे पूर सकता हूँ कि आपने एक commoner को इतने important mission पर क्यों भेजा है तब Captain William कहते है क्या तुम मुझे पर भरोसा करते हो तब वो person हा कहता है तब Captain William कहते है तो मुझे भी उस commoner पर भरोसा है और तुमे भी करना चाहिए और वो अब Golden Dawn का हिस्सा है और मुझे पूरा यकीन है कि वो हमारी squad को और भी ज़्यादा strong बनाएगा और वो सोचते हैं उसे ज़्यादा से ज़्यादा strong बना ही होगा और तब यहाँ क्लाउस पूसता है आखिरकार तुमें ने बचाने के लिए यहाँ क्यों आ गए हमारा mission इस डेंजिन को explore करना है और important चीजों को अपने साल लेकर जाना है तो इसलिए हमें इसकी गहराईयों में जाना होगा तो हमारे पास इन बेफकूफ लोगों के साथ बात करने का time नहीं है तब आस्ता कहता है आखिरकार इस बैटरी की क्या problem है जिसे सुनकर क्लाउस को गुसा आ जाता है और तब मोमोसा नोवैल से कहती है तब आस्ता कहता है क्या तुम एक दूसरे को जानते हो तब मोमोसा कहती है और तब मोमोसा बहुत जदे एकसाइटिड होके अपनी स्कॉर्ड के बर में बताने लगती है और कहती है अगर मुझे अच्छी तरह याद है तो तुम तो अपना मैजिक कंट्रोल नहीं कर पा रही थी तो अब क्या तुमें कोई कामया भी मिली तब नोवैल सोचती है ये लड़की तो अब भी बिना कुछ सोचे समझे कुछ भी कह देती है और कहती है हाँ सब कुछ कंट्रोल में है तब मुमोसा कहती है ये तो कमाल की बात है और मैं तुमें ये चीज़ बता दू कि हमें लास्ट चाइन के मिशन के बाद विजट किंग की तरफ से एक स्टार मिला है जिसे सुनकर आस्ता और नोबेल स्माइल करने लगती है और तब आस्ता कहता है ये तो बहुत कमाल की बात है क्योंकि हमें भी हमारे मिशन के लिए स्टार मिला है तब कलाउस कहता है तुम लोग जूट कह रहे हो मुझे नहीं लगता तुम जैसे न्यू रिक्रूट्स इतनी जल्दी कोई स्टार हासिल कर पाएंगे और तुम्हारा तो इस मिशन में आना ही बहुत बेकार है और तब आस्ता कहता है ऐसा सिरफ तुमें लगता है चुकि विज़र्ट किंग ने हमें खुद इस मिशन के लिए पॉइंट किया है पर क्लाउस उनकी बातों को मान नहीं रहा होता और आस्ता भी इसी बात पर लड़ रहा होता है तब क्लाउस उनके थर्ड मेंबर के बारे में पूसता है और कहता है क्या वो तुम लोगों को यहां पर छोड़के अकेला ही चला गया या फिर किसी ट्रैप में फस गया तब नुएल कहती है ऐसा कुछ भी नहीं है तब क्लॉस कहता है तो फिर आखिरकार वो है कहां पर इसे छोड़ो चाहे जो मर्जी हो जाए ये ब्लैक मुल्स तो हमेशा मैजिक नैट्स की नाग कटवाते ही रहते हैं तब आसा कहता है आखिरकार तुमने हमें समझा क्या है देखना हम तुमसे पहले इस डंजन को एक्स्प्रोर कर लेंगे और तो वो दोनों एक दूसरे की स्कॉर्ड को लेकर लड़ने लगते हैं और तब क्लॉस कहता है कोई बात नहीं मैं तुम्हें ये बता कर रहूंगा कि हमारी स्कॉर कितनी अच्छी है और तब मॉबोसा तंजन का एक मैप बनाती है और यूनो उन सभी को लेकर वहां से उड़ जाता है और तब आसा भी नोवैल को चलने के लिए कहता है और तब वो दोनों सोचते हैं तो चलो देखते हैं खजाने तक कौन पहले पहुंचता है तब नोवैल कहती है आखिर कर हम क्या करेंगे हमें तो पता भी नहीं है कि हमने जाना कहा है तब आसा कहता है तो फिर हम सारे रास्ते चेक करेंगे और तब नोवैल कहती है तुम तो पूरी तरह पागल हो ऐस तो हम कभी भी गूफा तक नहीं पहुँच पाएंगे और तब नेरो उन लोगों को रास्ता बताने लगती है और तब यहां कलाउस कहता है तो उसका नाम आस्ता था क्या वो सच में सोचता है कि वो हमें हरा सकता है और मुझे तो उसमें कोई मैजिक भी सेंस नहीं हुआ और आखिरकार ब्लैक बूल के कैप्टन क्या सोच रहे थी उसे लेने से पहले तब यूनो कहता है मैं जितना आस्ता को जानता हूँ वो बहुत ज़दा स्ट्रॉंग है तब कलाउस कहता है मुझे इससे कोई फरक नी पड़ता मुझे बस इतना बता है हमें अपने कंट्री के भविश्य के लिए इस डेंजन को एक्स्प्लोर करना होगा और यहां हम देखते हैं एक परसन विजर्ट किंग को डेंजन के बारे में बताता है और कहता है कि डायमेंड किंग डंग के जादुगर भी और डेंजन में आ गए है और तव विजर्ट किंग उनके लीडर्स के बारे में फूचता है और तव वो परसन कहता है उस कॉट को लोटस अफ द एबिस लीड कर रहा है तव विजर्ट किंग कहते है वो तो सच में बहुत स्ट्रॉंग है उसका मैजिक भी बहुत इंट्रस्चिंग है तव मार्क्स कहता है अभी ये वक्त किसी के मैजिकल स्किल्स को एप्रिशेट करने का नहीं है तव विजर्ट किंग कहते है तुम चिंता मत करो मुझे यकीन है यामी ने भी बहुत अच्छे लोगों को भीजा होगा चाहे लोटस्ट्रॉंग हो पर हमारे न्यू रिक्रूट्स भी कम नहीं है और यहां हम देखते हैं लग लोटस्ट की स्कॉर्ट को हरा देता है और बस लोटस्ट ही बच जाता है और वो लग की पावर की तारीफ करने लगता है और तब लग लोटस्ट के मैजिक के बारे में पूसता है तब लोटस्ट कहता है तुम तो बहुत ज़्यादा उतावले हो मेरे हिसाब से तुम लोग भी इस दंजन के खजाने के लिए यहां आए हो तब लग कहता है सही कहा तो चलो अब लड़ते है तब लोटस्ट भागते हुए कहता है मुझे नहीं लगता हमें लडने की कोई जरूरत है और तब लग जैसे ही लोटस्ट पर हमला करता है लोटस्ट उसके हमले को डॉज कर देता है और कहता है मैं समझ रहा हूँ कि तुम लोग गुस्सा हो क्योंकि हम लोग हर चीज़ में अपनी टांग अड़ाती है तो मैं Diamond Kingdom की तरफ से माफी मांगता हूँ पर जैसे कि तुम देखी सकते हो हमारे Kingdom के पास resources कम है तो इसलिए हमारे पास survive करने के लिए कोई और choice नहीं है और तब लोग उस पर हमला करके कहता है चाहे तुम्हारे पास कोई भी reason हो पर मुझे खुशी है कि मैं एक ताकतवर इंसान से लड़ रहा हूँ और यहां हम देखते हैं आस्ता और नोबेल एक ऐसी जिगा फस जाते हैं जहां पर कोई gravity नहीं होती और तब एक treasure box उनके सामने से भाग रहा होता है और रास्ता उसके पीछे भाग जाता है और नोबेल उसे उसे open करने से मना कर रही होती है पर जैसे वो लोग उसे खोलते हैं उसके अंदर organs होते हैं और यहां हम देखते हैं लग लोटस पर हमला कर रहा होता है और लोटस उसके हमलों को असानी से dodge कर रहा होता है और हम देखते हैं लग को उस लड़ाई में बहुत मज़ा आ रहा होता है तब लोटस कहता है तो तुम black bull से हो मैं एक पार तुम्हारे captain से लड़ा था और उन्हें भी गुस्ता बहुत जल्दी आ जाता है वैसे भी मैं उसे कैसे भूल सकता हूँ उसी की वज़े से मुझे ये निशान मिला है और वो एक लोता मेरे से छोटा परसन है जिसे मैं हरानी पाया और तब हम देखते हैं लग को चक्कर आने लगते हैं और तब लक्त सोचता है आखिर का मेरे साथ क्या हो रहा है इसके मैजिक ने तो मुझे छुआ भी नहीं तब लोटस कहता है मैं तुम्हें एक चीज़ बताना चाहता हूँ इस रूम की हवा मेरी मैजिक से भरी हुई है और उसे तो इन नॉर्मर आखों से देखा भी नहीं जा सकता मुझे ये फिलिंग आई थी कि तुम बस विजिबल अटैक्स ही रोग सकते हो तो जब तुम मेरे स्कॉर्ड मेजिक के जाल लड़ रहे थे तब मैंने अपनी पावर को इतना कम कर दिया कि तुम्हें पताई नहीं चला कि मैंने ये स्पेल कब कास्ट कर दिया वो चाहे हार के हो पर उनके सेक्रिफाइस की वज़े से ही मैं अपने मैजिक को कास्ट कर पाया हूँ और तब हम देखते हैं यूनो की स्कॉर्ड प्रैजर के दर्वाजे के पास पहुंच जाती है तब मिमोसा कहती है लगते है ब्लैक बुल्स अभी तक यहां नहीं पहुंचे तब तब हम देखते हैं तोई मिमोसा पर हमला कर देता है जिसे मिमोसा को बहुत चोट आती है तब कलॉस पूसता है आकिर कर यहां कौन है तब एक परसन कहता है तुम लोग मेरे रास्ते में आ रहे हो तो जल्दी से साइड हट जाओ तब यहां लोटस कहता है क्या तुम्हें बता है कि टीम वर्क इतना जरूरी है तुम्हारे पास ऐसा एक दो सुरूर होना चाहिए जिस पर तुम भरोसा कर सको और वहां से जाने लगता है तब लग सोचता है मुझे जीतना है और कहता है बड़े डाई बाद किसी चीज़ में इतना मजा आ रहा है अब तो और भी ज़दा मजा आएगा चलो लडते हैं और यहां हम देखते हैं लग की माँ उसे इमोशन दिखाने के लिए कैरी होती है और उसे ऐसे एपनॉर्मर से एक नोबल को हरा दिता है जिससे सारे बच्चे हैरान हो चाती है तब उसकी माँ ये सुनकर खुश हो जाती है और कहती है तुम्हें हमेशा जीतना होगा और याद रखना इस दुनिया में तुम्हारा कोई साथ नी देगा तो इसलिए तुम्हें साधी लड़ाई खुद दी लड़नी होगी और तब लग अपनी माँ की खुशी के लिए उनकी बात मान लेता है और यहां लोटस से लड़ाई करते हुए भी लग कहरा होता है मैं ही जीतूँगा चाहे जो मरजी हो जाए और तब लोटस कहता है मुझे माफ करना पर मैं इतनी जल्दी हार नहीं मान सकता और अपनी स्मोक को सॉलिड करके लग को कैद कर लेता है और कहता है इस पावर को यूज करने के बाद अब मैं ठक चुका हूँ पर यह अच्छी बात है कि तुम अब यहां से कही नहीं जा पाओगे और अब मुझे देखना होगा कि मेरा साथी कैसा कर रहा है और तब यहां ममोसा अपनी पावर से अपने आपको हील करने लगती है और तब कलाउस देखता है उस लड़के की कपरों पर डायमेंड किंग्डम का साइन होता है और कहता है आखिर कर तुम किस तरह के वारियर हो जो की पीट पीछे वार करता है तब वो परसन कहता है तु और नुएल नैरू का पीछा कर रहे होते हैं तब नुएल को बहुत जदा मैजिक फील हो रहा होता है और तब वो कहती है लगता है यहां पर लड़ाई चल रही है और लग वहीं गया है कोई डायमेंड किंग्डम का जादूगर यहां पर आ गया है तब आस्ता वहां जानी की बात करता है तब नोयल कहती है क्या ये ठीक होगा शायद हमें इसे लख के उपर ही छोड़ देना चाहिए अगर डाइमेंड किंग्डम के लोग यहां पर हैं तो हमें पहले इस डंजन के एक खजाने को ढूरना होगा और अगर हमने चल्दी नहीं किया तो गोल्डन डोन भ वार को यूज किये भी इसके पास कितनी जादा पावर है और मुझे नहीं लगता इसकी पावर कम हो रही है तब क्लाउस यूनो को खजाने के चेंबर के अंदर जाने के लिए कहता है और उससे अपना मेशन पूरा करने के लिए कहता है और तब जैसे ही क्लाउस का ध्यान वो परसन क्लाउस पर हमला कर देता है और यहां हम देखते हैं जैसे ही लोटस लग पर हमला करने लगता है वैसे ही आस्ता आकर उसके मैजिक को काट देता है और यहां हम देखते हैं यूनो भी वापिस आके क्लाउस को बचा लेता है और तब उन दोनों को बच्पन की बात दियाद आती है जहां आस्ता ने कहा था कि यूनो चाए हम बलड लेटेर नहीं है पर फिर भी हमारा कनेक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग है तो इसलिए जो अब हमारे फ्रेंड्स है या फिर जो आगे बनेंगे उन्हें हम अपनी फैमली बनाएंगे और तब हम देखते हैं लाॉस यूनो के वापिस आने पर गुसा कर रहा होता है तब यूनो कहता है हम लोग फ्रेंड्स हैं तो हम लोग इसे हरा पर इकट्ठी अंदर जाएंगे और या हम देखते हैं आस्ता लोटस के सार लड़ने के लिए तयार हो जाता है तब लग अपने वच्पन को याद करके कहता है ये मेरा शिकार है इसके साथ तो मैं ही लड़ूँगा और सोचता है मैं इसे अपनी माँ खेली जरूर हराऊंगा और उस पर हमला कर देता है और कहता है मुझे अपने फ है तो तुम करो और जो मैंने करना है वो मैं करके रहूंगा तब लग कहता है पर मुझे अकेला करना होगा तब आस्ता ऐसा करने से मना कर देता है और कहता है मुझे नहीं पता तुम क्या करना चाते हो पर हम लोग फ्रेंड्स हैं तो इसलिए हमें तुम्हारा साथ देने द अगर यह ऐसे होने वाला है तो इसका मतलब अब सीरियस होने का टाइम आ चुका है और उन्हें अपने मैजिक से घेर लिता है और कहता है अब तुम यहां से बचकर नहीं जा सकते है तब आस्ता कहता है ब्लैक बूल्स के बारे में एक स्पेशल चीज है कि चाहे वो जिससे मर जी लड़ें वो हमेशा जीतते ही है और यहां यूनो कहता है अब सीरियस होने का टाइम आ चुका है और अपने पावफुल मैजिक से उस पर हमला कर देता है और यहां हम देखते हैं वो तीनों उस क्लाउड से वहाँ निकलने की कोशिश कर रहे होते हैं पर उसका कोई करूंगा तो यह इसे डॉच कर देगा इसके साल लड़ने के बाद मुझे पता चला है कि यह अपनी स्मोक में बहुत जादा जल्दी ट्रैवल करता है और यह हमारे मैजिक को बहुत जल्दी सेंस कर सकता है तब यहां लोटस सोचता है चाहे मैं इनकी तरह जवान नहीं हू पर मैं इस पावर को पूरा दिन यूज कर सकता हूँ और कहता है तुम्हारे हमले करने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि मैं तुम्हारी मैजिकल पावर को सेंस कर सकता हूँ और तब हम देखती है लक लगाता और फायर करनी लगता है और लोटस उसके हमलों से बच रहा हु हमला करता है और नोवेल आस्ता को अपने मैजिक से लोटोस की तरफ फेंक देती है और आस्ता की पास मैजिक ना होने की वज़े से लोटोस उसे सैंस भी नहीं कर पाता और यहां हम देखती है यूनु का सबसे स्टॉंगरेस स्पेल भी उस परसन को हरा नहीं पाता और वो पूरी तरह ठक चुका होता है और तब वो परसन कहता है अब तुम्हारे जाने का वक्त आ गया है और तब हम यहाँ देखती है कि लोटस सोचता है कि लगता है मेरी कुछ हडियां तूट चुकी है और मैं आगे फाइट भी नहीं कर पाऊंगा मानना पड़ेगा क्लोवर किंग्डम के पास बहुत रेर जैम्स है जैसे कि इसे ही ले लो एक ऐसा बच्चा जिसके पास कोई मैजिक ही नहीं है और उसके पास एक बड़ी सी तलवार है और मैं यह कह सकता हूं कि मैं आस तक किसी भी ऐसे इनसान से नहीं मिला हूं तो फिर अब रिज़र बनने से तो अच्छा है मैं मर ही जाओं और तब हम देखते हैं लोटरेस वहाँ से भागने लगता है और अपने स्कॉट की मेंबर्स को भी अपने साल ले जाने लगता है और हम देखते हैं लग अपनी पूरी स्पीड से उनका पीछा कर रहा होता है पर वो उन्हें चक्मा देखकर वहाँ से चला जाता है तब लग कहता है ये तो बहुत बुरा हुआ मैं तो उसके साथ लड़ाई खतम करने के बारे में सोच रहा था और अब हमें अपना मिशन करना चाहिए तो चलो अब ट्रेजर रूम की तरब बढ़ते हैं और तब ही लग को बहुत पावफुल मैजिक महसूस होता है और तब यहां लोटस कहता है क्या तुम ठीक हो अब हम बहुत जल्दी ट्रेजर के पास पहुँचने वाले है और मुझे मार्स पर पूरा भरूसा है कि वो वहां की सारी चीजों को संभाल लेगा क्योंकि वो डायमेंड किंग्डम का एक सीक्रेट वैपन है और तब क्लाउस सोचता है जुनो तो अपनी पूरी पावर से भी इसे हरानी पा रहा है और इसके सिर पर जो डायमेंड से उसके बारे में ने सुना है मैंने सुना था कि डायमेंड किंग्डम बच्चों पर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं ताकि उनकी magic को artificially enhance किया जा सके और जो बच्चे चुने जाते हैं उन्हें खतरनाक training दी जाती है और उनके सिर पर ऐसे ही magical items को चिनवा दिया जाता है ताकि उनकी magic को increase किया जा सके और उसके बाद उन्हें आपस में लड़वाया जाता है और जो आखिर में बच जाता है वो सबसे ताकतवर होता है तो क्या ये वो है पर अभी इससे कोई फरक नी पड़ता मैं एक novel हूँ और golden dawn का सदस्य हूँ पर फिर भी हमारा एक साती घायल है और दूसरा मुझे बचा रहा है तो मुझे अब कुछ करना ही होगा और तब वो अपने magic से मार्स पर हमला कर देता है और हम देखते हैं मार्स अपने clone से उसके हमले को रोक देता है और फिर क्लाउस पर हमला कर देता है और क्लाउस भी उसके हमले को रोक देता है और फिर से यूनो पर हमला कर देता है पर हम देखती है यूनो उसके हमले को डॉज कर रहा होता है और उस पर बार बार अपने मैजिक से हमला कर रहा होता है पर उससे मार्स पर कोई असर नहीं हो रहा होता और तब उसे आस्ता और उसकी ट्रेनिंग याद आती है जहां आस्ता यूनो के मैजिक के आगे हार मानने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा होता और कहता है मैं कभी हार नहीं मानूँगा और यहां हम देखती है यूनो भी हार नहीं मान रहा होता तब मार्स उसे हटने के लिए कहता है पर यूनो नहीं मानता और तब मार्स अपनी तलवार से यूनो पर हमला करने लगता है और तब हम देखते हैं आस्ता आकर अपनी तलवार से मार्स की तलवार को काट देता है और कहता है इस से दूर रहो क्योंकि यूनो मेरा राइवल है और तब यूनों कहता है, मुझे तो लगा था, मैंने अपना करजा चुका दिया है, तब यूनों कहता है, मुझे यकीनी हो रहा कि जब मैं बड़ी मुश्किल से तुम्हारे पास पहुंचा, तब तुम मरने से सिरफ दो कदम ही दूर थे, आखिरकर तुम्हें ऐसे मार खाने के लिए किसने कहा, तब यूनों कहता है, तुम बीच में आये हो, मैं तो वैसे भी इसे हराने ही वाला था, तब आस्ता कहता है, तुम जूट कहरे हो, और वो दोनों इसी बात पर लड़ने लगते हैं, और तब आस्ता कहता है, चलो फिर, देखते हैं इसे पहले कौन हराता और तब यहां क्लाउज सोचता है मुझे यकीनी हो रहा कि गोल्डन डॉन के तीन लोग इसे हरा नहीं पाए पर ब्लैक बुल्स के एक कॉमनर ने आकर उसे रोक दिया और तब मार्स जैसे यह क्लाउज पर हम्ला करने लगता है लग काकर उसे बचा लेता है और तब नोएल मुमोसा को बचाने के लिए उसके आसपाश शील्ड बना देती है और तब यहां आस्ता पूसता है तो क्या ये गोल्डन डॉन का हाल तुमने किया है तब मार्स कहता है इससे क्या फरक पड़ता है कि यह मैंने किया है यह नहीं तच्चाई तो यह है कि वीक लोग मारे जाते हैं और स्ट्रॉंग लोग बच जाते हैं लडाई के मैदान में कमजोरों की कोई जगा नहीं है और इसलिए मैं पैदा हुआ हूँ ताकि मैं ऐसे लोगों को खतम कर सकूँ तब आस्ता कहता है तो चलो मुझे डिस्ट्रॉय करके दिखाओ और तब हम देखते हैं वो दोनों आपस में लड़ना शुरू कर देते हैं और तब हम देखते हैं आस्ता मार्स को बराबरी की टकर दे रहा होता है और मार्स को दूर फैंक देता है और तब हम देखते हैं लग मार्स की क्लोज को खतम करने लगता है और यूनो भी उसका साथ देने लगता है तब कलाउस सोसता है ये तो इंपॉसिबल है आखिरकार बीना मैजिक का कॉमरर ऐसा कैसे कर सकता है और तब नुएल कहती है उसे ऐसे देखना बंद कीजिए आसा के पास मैजिक को काटने की नहीं और तब हम देखते हैं मार्स अपनी ग्रिम वार को यूज करके आसा पर हमला कर देता है और उसे कैद कर लेता है तब मार्स फूसता है ओ लड़के आखिरकार तुम हो कौन तब आसा कहता है मैं वो हूँ जिसके पास कोई मैजिकल पावर नहीं है पर मैं फिर भी एक विजर्ट किंग बनके रहूंगा और जब तक मैं जिन्दा हूं तब तक मैं ये प्रूफ करता रहूंगा कि ये मैं कर सकता हूं तब क्लाउस सोचता है इसकी बॉड़ी को देखकर मुझे पता लग रहा है कि इसने बहुत जादा ट्रेनिंग की है तो क्या ये सच में विज जैसो से बिलकु नहीं हा सकता और तब मार्स कहता है मामूली सा पत्थर मेरे रास्ते से हट जाओ तब आस्ता कहता है मैं चाहे एक मामूली सा पत्थर हूं पर मैं एक डाइमेंड को तोड़ने की ताकत रखता हूं और वो मार्स के मैजिक को तोड़ देता है और तब युन मुझे पर डाउट कर रहे हो ये मैजिक इतना भी कमजोर नहीं है कि कोई एक इंजट परसन इसे असानी से तोड़ सके और तब यहा ममोसा नोवैल को उसकी मदद करने के लिए थैंक्यू कहती है और तब क्लाउज सोचता है मुझे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा कि हमें ब्लैक बूल्स ने बचाया है और वो कहता है हम तीनों यहां पहले पहुँचे थे तो इसलिए हम कॉमपेडिशन में जीत गए हैं पर हम फिर भी तुम तीनों को ट्रेजर रूम के अंदर एंटर करने की इजाज़त दे रहे हैं और तब हम देखती हैं आस्ता और क्लाउज आपस में बहस करने लगते हैं और तब वो दोनों एक दूसरे को अंदर जाने के लिए कहते हैं और उन दोनों कहीं पता नहीं होता कि अंदर कैसे जाना है और तब लग कहता है यह शायद मैजिक से बना है तो आस्ता तुम शायद इसे तोड़ सकते हो और तब क्लाउज कहत मुझे नहीं लगता तुम इतने पावफुल मैजिक को काट सकते हो। पर आस्ता को कुछ समझ नहीं आरा होता और यहां क्लाउस सोच रहा होता है आखिर कर इसकी ग्रिम वॉर इतनी अजीब क्यूँ है और इसे ऐसे स्चिच क्यूँ किया गया है यहांद सब कुछ अजीब हो रहा है यहांपर एक आदमी है जिसके पास फोर लीफ लोवर है और द आउस सोचता है आखिर का ये इतनी जल्दी ठीक कैसे हो गया पर रुको ये तो फ्लेम रिकवरी मैजिक यूज कर रहा है पर ये तो इंपॉसिबल है क्योंकि हर एक मैजिकल यूजर के पास एक ही टाइप की मैजिकल पावर होती है एक जाजुगर के पास फायर विंड वाटर और अर्थ में से एक ही मैजिकल पावर होती है और या फिर उनके पास इन से ही बने हुए बाकी वेरियंट्स होते है पर ये तो रूल को तोड़ रहा है इसके पास तो दो तरह के मैजिकल पावर है और ये अटेक करने के साथ साथ अपने आप पो हील भी कर सकता है चाहिए किंग्डेम की एक्सपेरिमेंट्स का नतीजा है और यहां मार्स को एक लड़की यादारी होती है जो कि उस पे हमला करकी उसे माररी होती है और तब नोयल जैसे ये मार्स पर हमला करने लगती है वो उसे बुरी तरह घायल कर देता है और तब हम देखते है आस्ता अपने फ और रास्ता को दूर फैंक देता है और यहां मार्स कहरा होता है तिरफ स्ट्रॉंग्स को ही जिन्दा रहने का हक है वीक्स को मरना ही होगा और यहां हम देखते हैं ममोसा नोईल को हील कर रही होती है और उसे बचाने के लिए अपने सबसे ताकतवर मैजिक यूज करने लगती है और तब हमें यहां उनका बच्पन दिखाया जाता है जहां ममोसा अपने मैजिक को अच्छी तरह यूज कर पा रही होती है पर नोयल अपने मैजिक को कंट्रोल भी नहीं कर पा रही होती है और सभी लोग इसके बारे में बाते कर रहे होते हैं और यहाँ नोयल अपनी पूरी जी जान से अपने मैजिक को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही होती है तब मोमोसा सूसती है अगर मैं इसकी जगा होती तो अब तक मैं हार मान चुकी होती और कहती है रोयल्स को हार्ड वर्क करना शौभा नहीं देता हार्ड वर्क तो वो लोग करते हैं जिनके पास पावा नहीं होती और तुमने हमेशा बहुत हार्ड वर्क किया है जिसकी वज़े से मैं तुमारी बहुत इज़त करती हूँ और तब हम देखते हैं मार्स मिमوسा की तरह बढ़ रहा होता है और यूनो कलाउस और लग कुछ नहीं कर पारे होते और तब है आस्ता को होश आ जाता है और वो कहता है उसका मैजिक मेरी तलवार से ज़ादा फास्ट है और उसने अपने लड़ने के स्टाइल को भी चेंज कर दिया है तो मुझे भी ऐसा ही कुछ करना होगा पर मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ और तब हम देखते हैं नैरोउसे एक तलवार दिखाती है और यहाँ मार्स को बार बार एक लड़की यादारी होती है और तब मार्स मिमوسा पर हमला कर देता है पर हम देखते हैं आस्ता उसे नई तलवार को लेकर उसके हमलों को काट लेता है तब मार्स कहता है आखिर का ये तलवार कहां से आई तब आस्ता पूरी स्पीड से मार्स की तरह बढ़ रहा होता है और उसके हमला कर देता है पर हम देखते हैं मार्स अपने हीलिंग मैजिक से अपने आपको ठीक कर लेता है और आस्ता को दूर फेंग देता है तब आस्ता कहता है मैं चाहे अब इसके मैजिक को कार सकता हूँ पर जब तक ये अपना हिलिंग मैजिक यूज़ कर रहा है मैं तब तक इसे हरा नहीं पाऊंगा तो फिर अब मैं क्या करूँ चाहे मेरे पास कोई magical power ना हो पर मेरे पास मेरे दोस्त है और नोवैल के magic को उसकी तरफ ठोग करता है जिसे देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं तब लग सोचता है कैसे नोवैल की power को बोरो कर लिया तब clown सोचता है आखिर का ये तलवार किस तरह की है तब आस्ता देखता है मार्स के हमले से उसे चोट लग जाती है और उसके वोंसे खोव निकरने लगता है और वो नीचे गिर जाता है और तब हम देखते हैं ममोसा आस्ता को हील करने लग जाती है और बाकी सभी लोग उसे मरने से मना कर रहे होते हैं तब उनकी बाते सुनकर मार्स को अपना बचपनी आदा जाता है जहां एक लड़की कैरी होती है मार्स अगर तुम्हें ट्रेनिंग पेंफुल लगती है तो तो अपनी आखें बंद करके उनको याद करना जो तुमसे प्यार करते हैं क्योंकि इसी वज़े से हम यहां हैं हम लोग जिन्हें प्यार करते हैं हम उन्हें बचाने के लिए ही पैदा हुए हैं जब एक बार हम ये ट्रेनिंग पूरी कर लेंगे तब हम डाइमेंट किंग्डम की तरफ से बाहर जाएंगे क्योंकि मुझे लगता है हम मेंसे तुम पहले होगे जो ऐसा करेगा क्योंकि तुम हम सबसे स्ट्रॉंग हो और तब मार्स कहता है जब मैं बाहर चला जाऊंगा तो मैं तुम्हारी वेट करूंगा पाना और मार्स बच जाते हैं और तब फाना मार्स से माफी मांगते हुए उस पर हमला कर देती है पर हम देखते हैं मार्स अपने आपको बचाने के चकर में उसे मार देता है और तब वहां की अथोरिटीज कहती है चलो मार्स और फाना की पावर को मिला दे और मार्स को हमारी डामेंड किंडम का ultimate warrior बना दे और तब मार्स सोचता है बुझे किसी की जुरूरत नहीं है तब मेरे पास बहुत ज़्यादा magical पावर है और जिनके पास magic नहीं होता वो कमजोर होते हैं और कमजोरों को जिन्दा रहने का कोई हक नहीं है और आस्ता से कहता है अब तुम हार मान लो तुम जैसा कोई घटिया इंसान तुम जैसा मामूली इंसान मुझे कभी नहीं हरा सकता और अपनी तरवार को निकार लेता है तब क्लाउस सोचता है ये हमारा आखरी चांस है क्योंकि आस्ता की अटेक की वज़े से उसका फ्लेम रिकवरी मैजिक खतम हो चुका है तो इसलिए हम अब उसे हरा सकते हैं और तब जैसे ही मार्स आस्ता पर हमला करने लगता है यूनो अपने आपको छुड़वा लेता है और सोचता है मैं चाहे जो मर्जी स्पहली उसकर लू पर मैं आस्ता तक टाइम पर नहीं पह Rs. पहुँँच पाऊंगा पर मैं उसे मरने नहीं दे सकता तब हम देखते हैं यूनो की ग्रिमवर की वज़े से टाइम स्लो हो जाता है तब के लाउस पूtal है सी लड़की थी तब क्लाउस कहता है तुम अभी ठक चुके हो हम इसके बारे में बाद में बात करेंगे और अब तो ये हार भी चुका है और तब उनो देखता है उसकी ग्रिम वार में उस्क्रोड के words आ चुके होते हैं और तब हम देखती है आस्ता की न्यू तलवार उसके green mall में चली जाती है और वो dungeon तूटना start कर देता है तब यूनो सबको चलने के लिए कहता है तब आस्ता कहता है तुम्हें उसे भी बचाना होगा तब close कहता है क्या तुम पागल हो गयो इससे हमें मारने के कोशिश की थी तब आस्ता कहता है वो भी हमारी तरह खजाने को खोजने आया था पर हम देखते हैं वो उस तक नहीं पहुँच पारे होते हैं और तब dungeon और भी तेजी से गिरना start कर देता है और तब luck यूनो को बाहर जाने का रास्ता बताने लगता है और तब हम देखते हैं कि लाउस, नोवैल और लक रास्ते में आने वाले सारे पत्रों को तोड़ने लगते हैं और तब वो सभी लोग बड़ी मुश्किल से उस dungeon से बाहर आ जाते हैं और यहां हम देखते हैं लोटस और उसके साथी यूनों का पीछा करते हुए बाहर आ जाते हैं और उन्होंने मार्स और ट्रेजर को भी हासल कर लिया होता है और यहां मार्स को फाना की मौत यादारी होती है और तब हम देखते हैं फाना अपने आखरी समय में मार्स के जखमों को ठीक कर देती है और उसे माफी मांगती है और यहां मार्स को होश आ जाता है और तब लोटस मार्स की मदद के लिए उसे थैंक्यू कहता है और यहां मार्स को अपना पास्च याद आ जाता है जहां फाना उसे कहती है अब जाओ मार्स जाके हम दोनों के लिए अपनी जिंदगी जियो और तब मार्स लोटस को अपनी जान बचाने के लिए थैंक्यू कहता है और यहां हम देखती है आस्ता को भी होश आ चुका होता है और सभी लोग खुश हो जाते हैं तब ममोसा कहती है तुम अभी तक पूरी तरह ठीक नहीं हुए हो मेरे पास इतनी मेजिकल पावर नहीं थी कि मैं तुम्हें पूरी तरह ठीक कर पाऊं तब आस्ता कहता है नहीं नहीं अगर तुम ऐसा ना करती तो मैं अब तक मर चुका होता तो इसलिए ठैंक्यू जिससे ममोसा शिर्मा जाती है और तब लग कहता है मुझे और आस्ता को गले लगा लेता है और कहता है मुझे माफ करना कि मैंने तुम्हें बस कॉमनर्स होने के कारण अक्नॉलेज नहीं किया और उसके लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूं पर तुम दोनों बहुत अच्छे मैजिक नाइट्स हो और तुम्हें पाकर हम लोग बहुत ल वो ठीक होता है और यहाँ हम देखती हैं आस्ता एक हफ्ते तक सोता रहता है तब वेनिस्अ आस्ता को बताती है कि नोवैल तुम्हारे लिए बहुत परिशान थी और वही तुम्हारी देखबाल कर रही थी पर नोवैल इससे मना गरने लगती है और यहां गोष अपनी ही ب यामी वहाँ आ जाते हैं और कहते हैं तो आखिर कर तुम जिंदा बच्ची गए शुकर रहा तुम वहाँ पर मरे नी और हां मैजिक नाइट हैटकौर्टर्स डेंजन की रिपोर्ट चाते हैं तो इसलिए अगर तुम वहाँ चल सकते हो तो तुम वहाँ जाओगे और तब आस्ता और उसे अकेला पाकर शर्मारी होती है और यहां हम देखते हैं उन्हें रास्ते में यूनो और उसकी टीम मिल जाती है और तब क्लाउस आस्ता का हुआल पूसता है और आस्ता कहता है मैं बिलकु ठीक हूँ और तब ममोसा को थैंक्यू कहने लगता है जिससे ममोसा वहां से चली जाती है तब यूनो उसका मजाग उड़ाने लगता है और तब आस्ता यूनो के सार लड़ने लगता है और यहां मिमोसा नोवैल को बताती है कि वो आस्ता को पसंद करने लगी है और उसकी तारीफे करने लगती है जिसे सुनकर नोवैल को भी कुछ होने लगता और नोयल इस बाद से परिशान हो जाती है और तब वो दोनों चीखने लगती है और तब वो लोग हैटकौर्टर्स की तरह बढ़ने लगते है और तब विज़र्ट किंग के आने पर उन्हें रिस्पेक्ट देने लगते है और यूनो रास्था को कुछ भी समझनी आ रहा होता तब क्लाउस कहता है जी है विज़र्ट किंग जूलियस नोवा क्रोनो जिससे वो दोनों बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है तब विज़र्ट किंग यूनो के नए स्पेल को पढ़ते हैं और उसके नए मैजिक की तारीफ करने लगते हैं और तब क्लाउस कहता है तो इसका मतलब यह सच है कि विज़र्ट किंग को नए नए मैजिक बहुत पसंद है और तब विज़र्ट किंग यूनो को उस मैजिक को एक्टिवेट करने के लिए कहते हैं ता यूनो कहता है मुझे माफ कर देना सर पर मैं डंजन के बाद इसे एक्टिवेट नहीं कर पाया जिसे सुनकर विजर्ड किंग उधास हो जाते हैं और सोचते हैं तो ये है सिल्फ दविंड स्पिरिट अफ टी फोर ग्रेट अट्रिब्यूट्स तो इसका मतलब उसे इस एर अपनी नई तलवार दिखाता है जिसे देखकर विजर्ड किंग फिर से एक्साइटिड हो जाते हैं और जैसी उस तलवार को उठाते हैं वो तलवार बहुत भारी होती है और तब विजर्ड किंग सोचते हैं ये तलवार तो मेरी पावर को एब्सॉब कर रही है और कहते है अब मुझे समझ आया ये एक ऐसी चीज है जिसे मैं उठा नहीं सकता और ये तुम्हारे लिए बिलकुल परफेक्ट है वोगि तुम्हारे पास कोई मैजिकल पावर नहीं है और तब विजर्ट किंग उनके काम के लिए उन्हें एप्रिशेट करने लगते हैं और तब आस्ता और यूनो विजर्ट किंग से विजर्ट किंग बनने का रास्ता भूशते हैं तब विजर्ट किंग हसने लगते हैं तब कलाउस कहता है विजर्ट किंग से ऐसे डिरेक्ट को पूशना बहुत गलत बात है. मुझे ध्यान से सुनो, तुम्हें विज़र्ट किंग बनने के लिए सभी लोगों का ट्रस्ट जीतना होगा. तक विज़र्ट किंग कहते हैं, तुम केवल लोगों के विश्वास से विज़र्ट किंग नहीं बन सकते. तुम्हें अपने आपको साबित करना होगा और अगर तुम खुद को साबिती नहीं कर पाए तो तुम टॉप पर नहीं रह पाओगे और तब वो आस्ता और युनो को देखकर सोचते हैं यामी और विलियम तुमने काफी अच्छा काम किया है इन दोनों की आँखों में मुझे कुछ बनने की आग दिखाई देती है और तब विजर्ट किंग उन सभी को डेकोरेशन सेरिमनी के लिए बुलाते हैं जिसमें उन मैजिक नाइट्स को थैंक्यू कहा जाएगा जिन्होंने काफी अच्छा काम किया है तब विजर्ट किंग उन्हें वहाँ ले जाकर कहते हैं चलो देखते हैं कि क्या तुम इनसे भी अच्छे रिजर्ट्स ला सकते हो या नहीं और तब विजर्ट किंग सेरिमनी को स्टार्ट करने के लिए कहते हैं और तब हमें बताया जाता है कि Clover Kingdom के हर Magic Knight को उनकी ability के according उन्हें एक rank दिया जाता है और वो rank और भी ज़्यादा सब ranks में divided होते हैं और Wizard King उन में से सबसे उपर हैं और Magic Knights को decoration ceremony से पहले एक appropriate number के star हासिल करने होते हैं ताकि उन्हें नया rank मिल सके और तब हम देखते हैं अलग-लग Magic Knights को उनके काम के हिसाब से awards और rank मिलते हैं और Wizard King उनके Magic के लिए उनको appreciate कर रहे होते हैं और तब Wizard King बाकी सबी को आस्टा और यूनो के दोस्तों से introduce कर वाते हैं पर तब ही उन्हें कोई काम आ जाता है जिसकी वज़े से वो आँसे चले जाते हैं और यहां क्लाउ सोच रहा होता है आखिर कर हमें क्यों यहां बुलाया गया है यहां तो बहुत सारे extraordinary magic knights हैं और Wizard King भी अब यहां से जा चुकी हैं और यहां हम देखते हैं आस्ता फ्रिली सब कुछ enjoy कर रहा होता है और तब सभी लोग आस्ता के बारे में बुरा भला कहरे होते हैं और तब आस्ता कहता है मुझे तुम्हारी बातों से परिशानी तो हो रही है तब क्लाउस जैसे ही कुछ बोलने लगता है तब वो परसन क्लाउस और मुमोसा की बेस्ती करने लगता है और तब क्लाउस मुमोसा को प्रोटेक्ट करता है और तब नोईल का भाई नोईल के सिर पर पानी डालकर उसकी बेस्ती करने लगता है और तब हम देखते हैं उसके बाकी भाई बेहन भी उसे सिल्वा फैमली में जनम लेने के लिए कोसने लगते हैं और उसे उसके मैजिक को ना कंट्रोल कर पाने की वज़े से ताने देने लगते हैं और तब नोवल सिल्वा कहता है यहां से चली जाओ तुम सिल्वा फैमली पर एक बहुत बड़ा दाग हो क्या हमारी मा को मारना तुम्हारे लिए काफी नहीं है और तब नोवल रोते हुए वहाँ से जाने लगती है तब आस्ता उसे पकड़ कर कहता है तुम्हें इन जैसे बेकार से लोगों से दरने की ज़ूरत नहीं है और टेबल पर चड़के कहता है तुम्हें यहां विजर्ट किंग ने बुलाया है तो तुम भी इनसे अलग नहीं हो तुम चाहे हमें जो मर्जी कहो पर क्या तुम्हें सच में लगता है कि मुझे इस बात से फरक पड़ता है कि तुम क्या सोचते हो और तब गोल्डन उनका एक परसन आस्ता को कैद कर लेता ह पर आस्ता अपनी मैजिकल स्वार्ट से उसके मैजिक को काट देता है और कहता है तुम चाहें जो मर्जी कर लो पर मैं चुप नहीं रहूंगा और देखना एक दिन मैं विजर्ट किंग जरूर बनूँगा और तुम सभी के मुप बंद करवा दूँगा और यहां हम देखत आखिर कार उनकी इतने हिम्मत कैसे हुई और तब हम देखते हैं वहाँ एक और परसन आ जाता है और उसे बताता है कि सब कुछ तयार है तब दूसरा परसन कहता है तो मैं क्लोवर किंगडम के मैजिक नाइट्स को बताऊंगा कि असली पावर कहते किसे हैं और तब हम देख हैं आस्ता अपनी तलवार से उनके मैजिक को काट देता है तब गोरिडन डॉन का मैजिक नाइट्स होसता है मुझे यह एहसास हो गया था कि इसके पास मैजिक को इरेस करने की पावर है तो इसका मतलब यह कोई मामूली कॉमनर नहीं है तो अगर हम इसकी रेंज से दूर र दिन इसे तो पनिश्मेंट मिलनी चाहिए तब नुवैल का भाई कहता है पनिश्मेंट तो एक छोटी सी चीज है हमें तो इसे सबक सिखाना चाहिए और आस्ता के उपर अपने मैजिक से हमला कर देता है और हम देखते हैं आस्ता नुवैल की बेस्ती को सोचकर अपनी दू को नहीं उसकाना चाहिए क्या तुम हमारी फैमली की रेपोटिशन को गिराना चाहते हो तब आस्ता सोसता है इसकी प्रेजन्स तो कैप्टन यामी से बिल्कुल अलग है तो यह सिल्वर इगल के कैप्टन नुजैल सिल्वा और तब कैप्टन नुजैल कहते हैं एक कॉमनर जो बहुत कमाल के बंदे हो और आज तुम्हारा लखी दिन है क्योंकि मैं आज से तुम्हें अपना राइवल चुनता हूँ चलो फिर सेलिब्रेट करें तब आस्ता कहता है पर मेरा राइवल तो पहले से ही है और वो यूनो है तब लियो पोर्ड कहता है तो क्या हुआ तुम् वो लियो पोर्ड का राइवल बन चुका है क्योंकि किसी रियोलिटी का राइवल होना बहुत गर्व की बात होती है तब कैप्टन नुजैल कहते है एक रॉयल एक कॉमनर को अपना राइवल मान रहा है ये कितनी बिकार बात है तब कैप्टन वर्मिलियन कहते है याद रु एक इगल धर्ती पे चल रहे छोटे मुटे इंसेक्ट की कोई इज़त नहीं करता और तब वो दोनों अपनी ताकत से सबको चौंका देते हैं तब आस्ता कहता है यह तो बहुत कमाल का है तब यूनों कहता है क्या तुम इसे फील कर पा रहे हो तब आस्ता कहता है चाहे मुझ और जोर से हसरा होता है और वो जॉंबिस की मदद से लोगों पर हमला कर रहा होता है और यहां हम देखते हैं कुछ मैजिक नाइट्स उन्हें रोकने वहां आ जाते हैं पर हम देखते हैं उनके मैजिक से वो जॉंबिस नहीं रुक रहे होते और तब वो परसन अपने मैजि की मदद से Clover Kingdom का एक Live Model बनाता है और तब उस Model में दिखाया जा रहा होता है कि Royal Capital में कहा कहा हमले हो रहे हैं तब एक Magic Knight कहता है यहाँ पर तो 5 जगा पर एक साथ हमला हुआ है तब Captain Vermillion कहते हैं लगता है किसी खतरनाक Special Magic User ने उन्हें वहाँ भीजा है और सोचते हैं और यह हुआ कैसे तो कि यहाँ पर Royal Capital के आसपास हमेशा एक Barrier बनाया जाता है जिसकी वज़े से कोई Special Magic User भी इसके अंदर नहीं आ सकता क्या उन्होंने कोई रास्ता लून लिया है या फिर किसी Magic Knight ने हमें धोका दिया है और कहते हैं अब हमें कोई प्लैन बनाना होगा और सबसे पहले इस महल को सुरक्षित करना होगा तब आस्ता कहता है आकिरकर हम लोग यहां करके आ रहे हैं अगर आप लोग नहीं चलोगे तो मैं अकेले ही चला जाओंगा तब क्लाउस कहता है तुम बिना प्लैन के जा कहा रहे हो और तुम उस जगह को ढूंडोगे कैसे तुम तो मैजिक को सेंस भी नहीं कर सकते तब आस्ता कहता है मैं सबसे पहले वहां जाओंगा जहां पर सबसे ज़्यादा शोर हो रहा है और तब लियो पोड भी आस्ता की पीछे चला जाता है और तब कैप्टन विर्मिलियन सभी को पांच जीमों में बढ़कर लोगों को बचाने के लिए कहते हैं और यहां हम देखते हैं चार्मी कहती है मैं तो यहाँ पर खाना खाने के लिए आस्ता के पीछे आई थी और यहाँ तो कोई गडबड़ी चल रही है तो इसलिए मुझे काम करना होगा और अगर मैंने अच्छा काम किया तो मुझे शायद कुछ अच्छा खाने को मिल जाए और तभी उसे खाने की स्मेल आ जाती है और वो उस तरफ को निकल जाती है और यहाँ हम देखते हैं सिल्वर इगल्स सेंटर डिस्टिक में पहुँच जाते हैं और यहाँ ब्ल्यू रोस की कैप्टन और उसकी साथी इस डिस्टिक में पहुँच जाते हैं और यहाँ डिस्ची की तरफ कैप्टेन वर्मिलियन और नोवेल पहुंच जाते हैं और तब हम देखती हैं क्लोवर किंडम का एनिमी जैसे ही कुछ लोगों को मारने लगता है आस्ता उन्हें बचाने वहां आ जाता है और तब वो परसन कहता है मुझे ये तो पता था कि कोई ने कोई मै पर हम देखते हैं आस्ता के वार करने के बाद वो जॉंबिस उठने ही पारे होते और तब वो बच्ची आस्ता की पीछे चली जाती है तब वो परसन कहता है तो मुझे समझ आया तुम हो वो एंटी मैजिक वाले और तब वो वहां पर बहुत सारे जॉंबिस को बुला लेत है और तब यहां कलाउस कहता है आखिर का यह चीजे क्या है हम चाहे इन पर जितना मर्जी हमला कर ले पर यह रूकी नहीं रहे है और तब यहां यूनो कहता है क्या इनकी कोई वीकनेस भी है तब दूसरा परसन कहता है अगर तुम्हारी ताकत जादा है तो हमें दूसरों क कोई फरक नी पड़ता तब यहां लियोपूर्ड कहता है काश मेरा राइवल ठीक हो तब कैप्टन विर्मिलियन कहते हैं तुम उस लड़के की चिंता बाद में कर लेना और इन सब के अंदर बस मैजिक ही है मतलब कि यह जिन्दा नहीं है तो हमें इन्हें तब तक मारना होग है और यहां हम देखते हैं उन सबी की पावर्स को देखकर क्लोवर किंगडम के सारे लोग बहुत खुश हो रहे होते हैं और यहां हम देखते हैं आस्ता एक एक करके उन जॉंबिस को हरा रहा होता है तब लियोपूर्ट सोचता है आखिर का यह अपनी तर्वार के साथ यह जॉंबिस को कंट्रोल करता हूँ और ये सब कुछ मेरे रैट मैजिक का कमाल है पर इस लड़के की तलवार इन जॉंबिस के अंदर से मेरे मैजिक को खतम कर रही है तब आस्ता कहता है आखिरकार तुम इन मामूली लोगों पर हमला क्यों कर रहे हो पर मैं इस बात का ध्यान रखूँगा कि तुम ये दुबारा ना कर पाओ तो इसलिए मैं तुम्हें हरा दूँगा और उसके उपर हमला करने लगता है और तब हम देखते हैं वो परसन अपने एक बहुत ताकतवर जॉंबि को बुला लेता है और कहता है ये लोग इनोसेंट लोग नहीं है यहाँ पर किसी ने भी मेरे मैजिक को नहीं समझा है तो इसलिए ये सारे गिल्टी है और यहाँ हम देखते हैं सारे मैजिक नाइट्स बहुती असानी से उन सभी जॉंबिस को हरा रहे होते हैं तब यहाँ वो परसन कहता है चलो जाओ जीमी इस बार ये लड़का तुम्हारा दुश्मन है और तब आस्ता कहता है ये गलत बात है तुम बार बार ऐसे अजीब से अजीब मॉस्टर को बाहर ला रहे हो और देखता है कि जीमी की हमले की वज़े से उसके चहरे से खूर निकल रहा होता है तब वो परसन कहता है जीमी अपनी कर से जिस पर हमला करता है उसका खूर निकलना बद नहीं होता तो इसलिए अगर मैं तुम्हारी जगा होता तो मैं अपना ख्याल रखता और तब आस्ता जीमी के कर्सिस को काटने लगता है तब वो एनिमी कहता है तुम तो बीना मैजिक के ही नाक में दम कर रहे हो पर तुम चिंता मत करो जीमी के पास अभी भी बहुत ज्यादा कर्स पावर पड़ी हुई है और तब वो जीमी को आस्ता के पीछे खड़ी लड़क पर हम देखती हैं आस्ता को भी थोड़ी चोटा जाती है तब वो परसन कहता है ज़रा ध्यान से देखो इने बचाते हुए तुम्हें भी चोट लग रही है तो आखिरकार तुम्हें इसे बचाने का क्या फाइदा हो रहा है तब आस्ता कहता है मुझे कोई फरक नीपरता कि म मुझे किसी की जिन्दगी बचाने से क्या मिलेगा तब वो पर्सन कहता है तो ठीक है अगर तुम्हें ऐसा ही लगता है तो जब तक तुम मर दी जाते तब तक अपनी स्वार को घुमाते रहो और तब हम देखती है आस्ता हार नहीं मान रहा होता और तब नुवैल वहा जाती है और कहती है मुझे किसी भी तरह आस्ता की मदद करनी होगी और तब उसे अपने भाई बेहनों की बात यादाने लगती है जिन्नों ने उससे कहा था कि तुम बिलकु बेकार हो और अपनी फैमिली के नाम पर एक धबा हो तो इसलिए यहां से चले जाओ और तब नुवैल कहती है मैं कुछ नहीं कर सकती तो प्लीज कोई तो आस्ता की मदद करो पर तब हम देखती है कुछ जॉंबिस नुवैल को घेर लेते हैं पर तब ही कैप्टेन वर मिलियन आकर उसे बचा लेते हैं और नुवैल के सिर पर मार के खते हैं कॉंसेंट्रेट करो और मुझे यह तुम अपनी सिब्लिंग्स की वज़े से कुछ नहीं कर पा रही हो तो मैं तुम्हें बता दू कि लड़ाई के मैदान में ये सब को सोचने का तुम्हारे पास बिल्कुल टाइम नहीं है तुम्हारा एक wrong decision तुम्हारी जिंदगी को खतम कर सकता है तुम यहां आज एक magic night के तौर पर खड़ी हो तो अगर तुमने magic nights को अपनी इच्छा से join किया है तो अपने आपको तयार करो और strong बनो कमजोर होने में कोई बुराई नहीं है पर अगर तुम कमजोर ही रहोगे तो इससे बेशर्मी वली बात कोई नहीं हो सकती तब नोवैल सोसती है इन्होंने सही कहा क्योंकि आस्ता ने हमेशा ये proof किया है तो अगर वो कर सकता है तो मैं भी कर सकती हूँ और हम strong बन सकते हैं और यहां हम देखते हैं आस्ता बुरी तरह ठक चुका होता है और उसे बहुत ज़्यादा चोटे आई होती है और वो फिर भी हार नहीं मान रहा होता और तब हम देखती हैं जैसे ही जीमी उस लड़की पर हमला करने लगता है नोवैल उस लड़की के आसपास protection shield बना देती है और कहती है मैं तो तुमें थोड़ी देर के लिए अकेला भी नहीं छोड़ सकती आखिर का तुम मेरे बिना क्या ही करोगे तो अब इसकी फिकर छोड़ो और जाकर उससे लड़ो और तब आस्ता उसे thank you कहता है और तब हम देखते हैं आस्ता को बहुत सारे zombies खेर लेते हैं पर लियोपोर्ड आस्ता को बचा लेता है और कहता है चलो फिर उस आदमी को हरा दो और मुझे दिखाओ तुम आखिर कर क्या सकते हो और तब हम देखते हैं आस्ता पूरे जोज के साथ आगे की और बढ़ने लगता है और तब वो जॉंबी ऐल्फरेड आस्ता पर हमला कर देता है और वहाँ आसपास बहुत ज़्यादा बिचली चमकने लगती है और यहां कैप्टर नोजल सोच रहे होते हैं आखिरकार इन जॉंबीस को कौन कंट्रोल कर रहा है और क्या यह सभी लोग किंग के बिच्छे आ रहे हैं और यहां किंग माक्स से कहरे होते हैं आखिरकार वो विजर्ट किंग चला कहा गया क्या मेरी जान बचाना उसकी जिम्मेवारी नहीं है तो आखिरकार वो अपनी डूटी छोड़कर गायब कहा हो गया तो माक्स कहता है और यहां हम देखते हैं एक शेफ मैजिक नाइट्स की सेरिमेनी के लिए कुप कर रहा होता है पर तभी उसके साथी आकर बताते हैं कि सभी मैजिक नाइट्स लड़ने के लिए चले गए हैं तब वो कुप कहता है क्या वो लोग मेरी डिश खाए बिना ही यहां से चले गए और तभी हम देखते हैं चामी वहाँ आ जाती है और उसके खाने को खाने के लिए जित करनी लगती है जिसे देखकर उस कुप के अंदर मोटिवेशन आ जाती है और वो फिर से कुकिंग स्टार्ट कर देता है और यहां हम देखते हैं अलफरेड आस्ता पर हमला कर रहा होता है पर आस्ता उसे चूनी पा रहा होता तब वो एनिमी कहता है तुम चाहे मैजिक को काट सकते हो पर वो किसी काम का नहीं होगा अगर तुम अपने टार्गेट को हिट्टी न कर पाओ और तब नुएल उस बच्ची को वहाँ से जाने के लिए कहती है और कहती है तुम आस्ता के चिंता मत करो मैं अपने अच्छे दोस्तों को कभी अकेला नहीं छोड़ती और यहां हम देखते हैं आस्ता अभी भी एलफरेट तक नहीं पहुचपा रहा होता और तब यहां नुएल सोस्ती है हम जब डंजन में थे तब आस्ता ने मेरी पावर को बोरो करके उस दुश्वन को हराया था तो शायद अब भी हम वैसा कर पाएं अगर ऐसा हुआ तो हम इसे हरा सकते हैं और यहां लियोपोर्ट भी नुवैल की मदद करने के लिए कहता है और वो एनिमी उन सभी के लिए एक और जॉंबी बुला लेता है और तब लियोपोर्ट सोसता है यह तो मिट्टी से बना हुआ है और मेरा फायर मैजिक इससे कमजोर है तब नुवैल सोसती है पिछे जॉंबी के हमले के कारण आस्ता को बहुत चोटे आई है जिसकी वज़े से वो थक चुका है तब वो एनिमी कहता है तुम्हें याद है तुमने कहा था कि मैं तुम से आकर लड़ू पर अगर मैं इन जॉंबी को यूज करके तुम्हें हरा सकता हूँ तो मैं अराम से बैटके इस लड़ाई को इंजॉई क्यों न करूँ और मुझे पता है कि अपने बोड़ी से ज़दा अपने दिमाग को यूज कैसे करना है मैं तुम्हारी तरह बेफकूफ नहीं हूँ और जोर जोर से हसने लगता है तब आस्ता सोचता है मुझे किसी भी किमत पर इसे हराना ही होगा और आखिर कार मैं ये कैसे करूँगा और तब वो एनिमी ऐल्फरेट को आस्ता को मारने के लिए कहता है और तब ही हम देखते है कैप्टन वर्मिलियन अपने एक ही हमले से अल्फरेट को जला देते है तब आस्ता सोचता है आखिर कार मैं कर क्या रहा था मैं तो एक दुश्वन को हरा भी नहीं पाया तब कैप्टन वर्मिलियन आस्ता से कहते है मुझे माफ करना कि मैं तुम्हारी लड़ाई के बीच में आ गया और मुझे लगा ये बहुत बुरी बात होगी कि मैं तुम्हारे जैसे मैजिक नाइट को आज मरने दू तो मुझे माफ कर देना और मुझे ये कहने में बिल्कुल भी शरम नहीं आ रही है कि तुम्हारे जैसा कॉमिनर जिसके पास कोई मैजिकल पावर भी नहीं है वो भी बहुत अच्छे से लड़ता है और मुझे ये असेप्ट करने में बुरा लग रहा है और ये सच बैत है कि यामी की नजर मुझसे बहतर है तो तुम्हारा नाम आस्ता है ना तो तुमने पहले कहा था ना कि तुम विजर्ट किंग बनना चाहते हो तो इसका मतलब मैं भी तुम्हारा राइवल हूँ अब तुम इस लड़ाई को मुझ पर छोड़ दो और तब आस्ता कैप्टन वर्मिलियन की बातों को सुनकर एकसाइटिन हो जाता है और उनकी मदद करने के लिए उनके साथ जाने लगता है और तब कैप्टन वर्मिलियन उसे लड़ने से मना कर देते हैं और कहते हैं एक वारियर होने के नाते तुमें अपनी कंडिशन के बारे में पता होना चाहिए और तुमें पता होना चाहिए कि तुम आगे लड़ सकते हो या नहीं तो अगर तुम सच में विजर्ट किंग बना चाहते हो तो लड़ाई में अपने दिमाग से काम लिया करो तब कैप्टन वर्मिलियन उस दुश्मन से उसका नाम पूछते हैं और तो वो एनिमी कहता है तो तुमने मुझे पहचाना नहीं छे साल पहले मैं मैजिक नाइट स्कॉट के लिए एक टॉप चोइस था पर मुझे ये पूरी उमीद है कि तुमें तो मैं याद भी नहीं हूँगा तब कैप्टन वर्मिलियन कहते है मैंने तुमें मैजिक नाइट एंट्रेंस एक्जाम भी देखा था तो फिर तुम्हारा नाम क्या है और वो कहता है रेडिस तब कैप्टन वर्मिलियन कहते है पर तुम तो परपल औरकर्स के द्वारा चूस चिये गए थे पर अब तुम हमारे अगेंस्ट क्यों लड़ रहे हो तब रेडिस कहता है उन्होंने मुझे वहां से निकाल दिया उनका कहना था कि मेरा मैजिक डेंजरस है और उन्होंने मुझे किंगडम और स्कॉर्ट दोनों से निकाल दिया चाहे मेरी पावर किसी भी रॉयल से ज़्यादा थी पर फिर भी मेरे कॉमलर होने के कारण किसी ने भी मेरा साथ नहीं दिया और इसी दिये मैं इस किंगडम और उन मैजिक नैट से अपना रिवेंज लेने आया हूँ तब कैप्टरम वर्मिलियन कहते है ये सब कुछ तुम बदले के लिए कर रहे हो ये कितनी बेफकूफी वाली बात है और अपने भाई से मदद के लिए पूछते हैं तब लियोपोल्ड मना कर देता है तब कैप्टरम वर्मिलियन कहते है तो ठीक है तो अब तुम अपनी लड़ाई लड़ो और मैं इससे संभालता हूँ और तब वो अपने मैजिक से रेडिस पर हमला कर देते हैं पर हम देखते हैं रेडिस अपने जॉम्बी के बैरियर मैजिक की वज़े से बच जाता है और तब कैप्टरम वर्मिलियन आस्ता को इस रड़ाई पर धियान रखने के लिए कहते हैं और तब रेडिस जैसे कैप्टरम वर्मिलियन पर हमला करने लगता है कैप्टरम वर्मिलियन अपने आसपास एक शीर्ड बना लेते हैं और तब Radies हस्ते हुए कहता है क्या Crimson Lions का Captain बस इतना ही कर सकता है और तब ही हम देखते हैं Captain Vareemillion के हमले की वज़े से Radies का Zombie जल जाता है और तब वो कहते हैं तुम्हें क्या लगा मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा जब तुम हमला करते थे तब उसके barrier में छोटे छोटे gaps हो जाते होगा ताकि तुम उसके magical power को analyze करके एक strategy बनाके उसे हरा सको तब आसा सोचता है इतने कम टाइम में अपने opponent की कमजोरी निकाली और उसे हरा भी दिया तो यह हैं एक magic night squad captain का कमाल और तब captain Vermillion कहते हैं Radies तुम्हारी power कमाल की है पर तुमें एक monster हो इसलिए उन्होंने तुमें एक spell करके बहुत अच्छा काम किया और तब यहां marks बाहर की situation के बारे में king को बताता है तब king कहते है magic nights को और ज्यादा train होने की जरूरत है और यह जूलियस कहां गया क्या मुझे बचाने से भी कोई important काम हो सकता है और यहां हम दिखते हैं सारे magic nights zombies को हरा देते हैं और यहां असली मजा आना बाकी है और यहां हम देखते हैं नोजैल और लियोपोल्ड ताहत मिलकर उस zombie को हरा देते हैं और तब कैप्टन वर्मिलियन उन दोनों को शाबाशी देते हैं तब रेडिस कहता है यह नामुम्किन है मेरे पास एक रॉयल से भी ज़्यादा magic है मैं ऐसे हार नहीं सकता और तब यहां कैप्टन वर्मिलियन रेडिस को कैट कर लेते हैं और जैसी वो उसकी ग्रिम वार के अंदर देखती है उसके अंदर बस एक ही magic होता है तब रेडिस कहता है इससे वापिस दे दो और तुम हिमत भी मत करना मुझ पर हसने की तब आस्ता कहता है पर म पास बहुत ज्यादा magical power है और अगर तुम इसे सई जगा यूज करते तो तुम्हें इससे बहुत फाइदा होता तो इसलिए तुम्हारे कारनामों की सजा जरूर मिलेगी और तब हम देखते हैं रेडिस को कोई earphone की मदद से कहरा होता है अब तुम्हें समझ आया कि तुम अकेले की magic से सारे magic nights को नहीं हरा सकते तो इसलिए हम अपने master खेलिए सब कुछ plan के according ही करेंगे और तब हम देखते हैं जहां जहां लड़ाई हुई होती है वहां सारी जगा magic traps activate हो जाते हैं और तब वो सारे magic nights कहीं दूर जगा पर teleport हो जाते हैं और तब captain vermilion को भी बाकी magic nights इसके वहां से दूर जाने का एहसास हो जाता है और तब हम देखते हैं यहां एक witch royal capital के लोगों से उनका magic absorb करने लगती है तब हम वहां देखते हैं जिनो उसे रोकने वहां आ जाता है तब वो witch कहती है तो इसका मतलब कोई तो ऐसा magic night है जो कि उस trap में नहीं फसा है और यह क कर रहा होता है तब वो witch कहती है यह सारी curse bullets है जिनके अंदर अलगलग curses है और मुझे भी नहीं पता कि कौन से वाला curse तुम्हारे साथ क्या करेगा तब you know कहता है पर आखिरकार तुम लोग हो कौन और आखिरकार यहां करने क्या आए हो तब वो witch कहती है हम यहां पर किसी को आए हो पर अब सच सच बताओ तुम्हारा और क्या मोटिव है तब रेडिस कहता है अगर तुम सच में जाना चाते हो तो सुनो हम यहां तुम्हारे लिए आए हैं और तब हम देखते हैं कैप्टन वर्मीलियन भी एक special magic में कैथ हो जाते हैं और यहां युनो उस witch के साल तब वह witch कहती है अब तो तुम ना ही मुझे देख सकते हो ना ही सुन सकते हो और मेरा magic धीरे धीरे तुम्हारी पुरी body को ही रोक देगा और मुझे बूडी कहने की तुम्हारी यही punishment है तब युनो सोसता है मेरे पास four leaf clover है और मैंने golden dawn को भी join कर लिया है और आखिरकार अ उस magical power ने किया था जो उस dungeon में मिली थी पर मैं चाहे जो मर्जी कर लूँ मैं फिर भी उस magic को control नहीं कर पा रहा हूं और मैं उस special magic से भी उस power की वज़े से ही बच पाया था और तब हम देखते हैं वो witch फिर से युनो पर हमला कर देती है और युनो की पूरी body सुन हो जाती ह और तब उसे अपने आसपास बहुत सारा magic दिखाई देने लगता है और तब हमें बताया चाता है कि जिन जादुगरों के पास wind based mona होता है वो लोग किसी भी magic को असानी से detect कर सकते हैं और जब witch की हमले की वज़े से युनो की सारी senses बंद हो रही है तब उसकी concentration और भी ज़ सादा बढ़ गई है तब witch कहती है चल जल्दी करो अगर तुमने कुछ नहीं किया तो मैं तुम्हें मार ढालूंगी तब युनो सोचता है चुपकर जाओ मुझे तुम्हारी किसी बात से फरक नहीं पड़ता है कि मैं इस टाइम आस्ता से हार नहीं सकता और तब हम देखती है युनो उस magic को activate कर देता है और तब युनो चारों तरफ से magic को एकठा करने लगता है और कहता है तुम्हेरे बारे मेरे जाना चाती थी ती न तो एक बात जान लो मुझे सबसे ज़ादा नापसंद हमारना है और तब वो wind spirit film की मदश से उस witch को हरा देता है और यहां हम दे विटल खत्रे में पड़ी है और इन्हें खाने की पड़ी है और तब ही हम देखते हैं यूनो के हमले की वज़े से वो विच दिवार तोड़के अंदर आ जाती है तब वो विच सोचती है मेरे अंदर से मैजिक खतम हो रहा है तो मुझे अब इस लड़की से मैजिक छीनना हो और कहती है तुम चाहे जो मर्जी हो पर मेरे खाने की तरफ कोई नहीं आ सकता और तब हम देखते हैं जैसे ही उस विच को पकड़ लिया जाता है तब सबसे छीना हुआ मैजिक उनके पास वापीस आ जाता है और यहां हम देखते हैं जैसे ही चामी का खाना उस बिल्डिंग स तब युनो चामी को उसका खाना वापिस देता है और तब चामी सोशती है ये तो मेरा मील सेविंग प्रिंस है और युनो को देखकर शिर्माने लगती है और हम देखते हैं युनो ने बहुत ज़्यादा मैजिक यूज यूज कर लिया होता है जिसकी वज़े से वो किया है वह पका हमारे आसपासी कहीं चुपा होगा और यहां हम देखते हैं आस्ता उसे ढूंड लेता है और तब वो एनिमी कहता है मैं तुमसे बहुत इंप्रेस हुआ कि तुमने मुझे ढूंड लिया पर अब इसका कोई फाइदा नहीं है क्योंकि सब कुछ खतम हो चुका और तब हम देखती हैं वो कैप्टेम वर्मिलियन को ट्रैप से बहार निकाल देता है और हम देखती हैं उनका बहुत ज़्यादा खून भी निकल रहा होता है जिसे देखकर सब लोग हैरान हो जाते हैं तब आस्ता कहता है पर आखिर का ये कैसे हो गया ये तब बहुत ज़ मतलब कि यह अभी भी जिन्दा है तो हमें बस इलकी ब्लेडिंग को रोकना होगा ताश ममोसा यहां होती और तब नोयल देखती है कैप्टन वर्मीलियन की ग्रिम वाल धीरे धीरे गायब होने लगती है और तब वो लियोपोर्ड को होश में आने के लिए कहती है और तब रे से नहीं जा सकते तब रेडिस कहता है चिंता मत करो मैं तुम्हें मारने वापिस जरूर आउंगा और तब आस्ता भागती हुए सोचता है मुझे इस तक पहुचना ही होगा मुझे याद रखना होगा कि कैप्टन वर्मीलियन ने मुझे शाथ रहकर सोचने के लिए कहा था स्पेशल मैजिक भी एक मैजिक ही है तो इसका मतलब मैं उसे अपनी स्वाट से काट सकता हूँ और तब नुएल सोचती है अगर ये ऐसे ही भागता रहा तो इसका बहुत सारा खूँ निकल जाएगा और तब हम देखते हैं आसा अपनी दूसरी तलवार को फैंक कर उस कर देता है और कहता है तुम ऐसे नहीं जा सकते तुमने लोगों को बहुत दर्द दिया है और हम मैं बताता हूँ कि दर्द होता क्या है और रेडिस को मुक्के मारने लगता है तब रेडिस कहता है प्योट लगना और खूर निकलना कमजोरों की निशानी है और वो लोग ज यहां ऐसा कुछ ना हो सके मेरे पास चाहे मैजिक ना हो पर मैं ताकतवर हूँ और मैं एक दिन विज़र्ट किंग बनके ये प्रूफ भी कर दूँगा और तब वोल्टर सोचता है एंटी मैजिक सच में बहुत हजीब है तो पहले मुझे इसे ही संभालना होगा तब नुएल में शाहत होकर सोचना चाहिए तो चलो आस्ता कुछ कमाल करते हैं और तब वोल्टर सोचता है हम रेडिस को अभी नहीं खो सकते अभी हमें इसके जरूवत है और तब हम देखते हैं कुछ और लोग उनकी मदद करने के लिए वहां आ जाती है तब आस्ता सोचता है उस कर्स लेडी सोचता है क्या ये पागल है चैसे सच में अपने आपको ब्लेड से इसलिए मारा ताकि ये कर से बच सके तब आस्ता कहता है मैंने बच्पन से ही अलग लग बैटर लड़ी है तो इसलिए तुम चाहे जितने मर्जी हो मैं फिर भी तुम लोगों को हरा दूँगा तो च काटने लगता है और तब उसे कैप्टन वर्मीलियन की बात याद आती है जिन्होंने उसे लड़ाई में शात रहने के लिए कहा था और तब लियो पोल उन लोगों पर हमला कर देता है और कहता है तुमने जो भी मेरे भाई के साथ किया है मैं तुम्हें उसके लिए माफ ब दोनों पर हमला करते हैं नोवैल अपनी शीर्ड से उन्हें बचा लेती है और तब हम देखते हैं एक परसन अपने मैजिक को यूज करके नोवैल के मैजिक को एब्जॉब करने लगता है और जैसे ही आस्ता और लियोपोल्ड एक परसन पर हमला करने लगते हैं वो परसन अ इतनी जल्दी यहाँ वापिस कैसे आ गई और तब एक Magic Knight कहता है हम सभी यहाँ इतनी जल्दी इसलिए पहुँच पाए क्योंकि हम सब ने अपने Magic को Combine कर लिया था और तब हम देखते हैं मिमोसा अपने Magic से Captain Vermillion को ठीक करने लगती है और तब वोल्टस अपने साथियों को वापिस जाने के लिए कहता है और तब हम देखते हैं Captain Nozel अपने Silver Magic से उन पर हमला करने लगते हैं और तब एनिमी में से एक लड़की अपने Magic और Dark Magic आइटम को मिलाकर Captain Nozel के Magic को एब्जॉब करने लगती है तब Captain Nozel सोचते हैं आखिरका ये किस तरह की Magic आइटम है और तब हम देखते हैं वो लड़की आस्ता को कैद कर लेती है तब एक परसन कहता है चाहे हम अभी के लिए वापिस जा रहे हैं पर तुम हमें याद रखना Magic Nights हम लोग The Eye of the Midnight Sun है और हम लोग Clover Kingdom को Destroy कर देंगे और तब हम देखते हैं वो सभी लोग वहाँ से गायब हो जाते हैं और Novel आस्ता को बचाने की बात करती है तब Klaus कहता है हमारे पास उन्हें ट्रैक करने का कोई जरिया नहीं है इसलिए हम उन्हें नहीं ढूंट पाएंगे तब Captain Nozel कहते है उसे छोड़ो इस चाइम हमारी Priorities Royal Capital को बचाना है और साथ में ये भी देखना है कि यहाँ पर कोई और Enemy Story बची है और Mimosa क्या Vermillion ठीक है तब Mimosa कहती है मैं अपने Magic से जादा कुछ नहीं कर सकती हमें इन्हें इसी वक्त डॉक्टर के पास लेकर जाना होगा नहीं तो ये मर जाएंगे और तब Solid कैप्टन Vermillion का मजाक उड़ा रहा होता है तब Noel कहती है तुम ऐसा नहीं कह सकते उन्होंने बहुत अच्छी लड़ाई लड़ी है तब Solid कहता है इसका कोई फायदा नहीं है क्योंकि हम Magic Knight जीतने के लिए बने हैं तब Captain Nozel कहते है ये समय इन बातों का नह है चाहे Master तुम्हें पसंद करते हो पर इसका गलत फायदा मर्त उठाओ और आखिर में तुम्हें ऐसे कैसे लगा कि तुम्हें Captain को अकेले हरा सकते हो और अगर तुम प्लैन के accordingly काम करते तो चीज़ें और भी ज्यादा असान हो जाती तब Radies कहता है मैं तुम बस अपने toys के आगे नहीं जा सकता तो इसे यही मार ढलो और तब Sally कहती है क्या तुम मजाग करे हो यह लड़का Anti Magic यूज़ करता है तो इसलिए मैं इसे अपनी रिसर्च में यूज़ करूंगी तब एक परसन कहता है सिरफ वही लोग अंदर जा सकते हैं जिसे Master अलाओ करते हैं तो इसलि कहती है अच्छा हुआ तुम उठ गए तुम्हें मेरी मदद करनी होगी ताकि हम इने कन्विंस कर सके कि तुम रिसर्च के लिए अच्छा मठीरियल हो और उसके बाद मैं तुम्हें काट कर तुम्हारे सारे अंदर की चीज़ों की जाच करूंगी तब आस्ता सोचता है तुम्हें ही रॉयल कैपिटल पर हमला किया था ना तो तुम्हें पता ही होगा कि अगर तुम किसी को मारते हो तो तुम्हें मरने के लिए भी तैयार होना चाहिए तो चलो फिर मैं तुम्हें एक डील देता हूँ जो भी पहला परसन मेरे सामने सरिंडर करेगा मैं उसे कु आभी नहीं पा रहे हैं. तब आसा सोचता है. इन्होंने तो उन सभी को एकी बारी में पकड़ लिया. तो इसका मतलब ये है विज़оля किंग की पावर. तब विज़र्ड किंग कहते हैं. तुम भी एक दिन विज़र्ड किंग बनना चाते हो ना. तो मैं तुम्हें ये सिला दूँगा कि तुम यहां की हर चीज़ पर ध्यान रखना ये बस छोटी सी एक्जामपल है उस मैजिक की जिसे तुमने सरपास करना है तब आस्ता सोचता है विज़र्ट किंग पूरे क्लोवर किंगड़म में से सबसे ज़्यादा पावफुल जादूगर है और मुझे इने सरपास करना है और मैं तो इनकी पावर देखकर कामपना बंदी नी कर पा रहा हूँ और सोचता है आखिरकार मैं ये क्या कर रहा हूँ मैं इतनी जल्दी हार नहीं मान सकता तो विजर्ड किंग कहते हैं तुम सभी के पास बहुत अच्छा मैजिक है पर मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ कोश्चन्स हैं तो बताओ ये पथर जिसमें मोती जड़े हुए हैं ये किस काम के लिए है मैंने आज से पहले ऐसी चीज का भी नहीं देखी है तो चलो मुझे जल्दी बताओ पर मुझे या तुम तो मेरे मैजिक के कारण कुछ बोली नहीं सकते तो चलो फिर हम लोग क्लोवर किंगडम जाकर अराम से बात करेंगे और तब विजर्ट किंग को एहसास होता है कि कोई वहां आ रहा होता है और हम देखते हैं एक परसन की आने पर वहां बहुत ज़दा रोशनी हो जात है और यहां हम देखते हैं कैप्टन वर्मीलियन और लियोपोर्ड को डॉक्टर देख रहे होते हैं तब एक मैजिक नाइट कहता है हमने बैरियर को दुबार से स्चार्ट कर दिया है और अब यहां पर सारे कॉम्निकेशन स्पैल्स भी दुबार से काम कर रहे हैं और हम उस लड़के को भी ढून रहे हैं और तब मिमोसा और नुवैल उधास हो जाती है तब क्लाउस कहता है वो इतनी जल्दी मरेगा नहीं और जब वो वापिस आएगा तब मैं उसे बहुत मारूंगा और यहां हम देखते हैं विजर्ट किंग आस्ता को लेकर वापिस आ जाते हैं जिसे देखकर मिमोसा और नुवैल दोनों खोश हो जाती हैं और तब क्लाउस आस्ता का हाल चल पूछ के रोने लगता है और तब सभी लोग विजर्ट किंग को कैप्टन वर्मीलियन की हालत के बारे में बताते हैं तब विजर्ट किंग कहते हैं यह सारी मेरी गलती है तब क्या आपको पता चला कि वो लोग कौन थे तब विजर्ट किंग कहते हैं हमें बस इतना पता चला है कि वो लोग किंगडम के खिलाफ हैं और वो सोचते हैं वहाँ पर जो स्टोन था उसके उपर अलग अलग स्टोन थे तो क्या वर्मीलियन का पेंटेंट भी उसी के लिए पर पता नहीं क्या होगा जब उन्हें वो सारे स्चोंस मिल जाएंगे शायर शारलेट की बात भी सच हो सकती है और शायर ये भी हो सकता है कि वरमीलियन उनके रास्ते में आ गया हो तो इसलिए उन्होंने ये कदम उठाया हो मैंने पहले भी ऐसी बहुत सी चीज़े देखी है पर ये पहली बार है जब मैं उन्हें किसी एक ग्रूप के साथ रिलेट कर पाया हूँ और उन्होंने अपनी पूरी पावर से यहां पर हमला किया था काश में कैपिटल को छोड़कर ना गया होता और तब विजट किंग सभी लोगों को अपनी अपनी ड्यूटी निभाने क कहते हैं और तब यहां कैपिटन नोजैल सोच रहे होते हैं हम लोग पूरी तरह फेल रहे हैं वर्मीलियन मैं तुम्हारे साथ वादा करता हूँ कि जिसने भी तुम्हारे साथ यह किया है मैं उन्हें ढूड़का सजा दूँगा और तब कैपिटन शारलेट कहती है हम करूंगा ताकि एक दिन मैं अपने भाई को भी पीछे छोड़ दू और उसके बाद मैं विज़र्ट किंग बनुगा और तब लियोपोल्ड अपने माथे पर एक निशान बनाने लगता है जिसके बारे में उसके भाई ने कहा था कि ये मार्क वरमीलियन फैमली में दिया जात है जो कि एक परसनल प्रामीस की तरह है और ये सिरफ उन्हें मिलता है जो कि खुद को हरा कर किंग बनने की ताकत रखते हैं और तब आस्ता कहता है अच्छी बात है मेरे राइवल को ऐसा ही होना चाहिए पर आखिर कह तुम हो कौन तब सबी लोग हसते लगते हैं और तब ह करियर मैजिक को बनाने वाले जादुगर गायब हो गए थे पर उनके साथ क्या हुआ ये अभी ता किसी को नहीं पता है और विजर्ट किंग ने इसके बारे में कोई डिसीजर नहीं बताया है तब यहां विजर्ट किंग सोचते हैं मैं चाहे इस बात से जितनी मर्जी नफ करता हूँ पर ये सच बात है कि रॉयल कैपिटल में कोई गदार है और तब यहां इंटेरोगेशन रूम में विजर्ट किंग की टीम इंटेरोगेशन कर रही होती है तब मार्क्स कहता है लगता है इनके उपर कोई मैजिक हुआ है इसलिए हम इनसे कुछ पता नहीं निकल किंग कहते है तो चलो फिर केप्टम वरी मिलियन के उठने का इंतजार करते हैं क्यूंकि वही है जो हमें कुछ बता सकते हैं और यहां हम देखते हैं रेडिस आस्ता को मारने की बात कर रहा होता है तब सैली कहती है तुम आस्ता को नहीं मार सकते मैं उस पर रिसर्च करना तब रेडिस कहता है उसने मुझे पर हमला किया है मैं उसे नहीं छोड़ूँगा और तुम उससे दूर ही रहना और तब यहां सैली कहती है पता नहीं मैं अगली बार आस्ता से कब मिलूँगी और शुकर है मेरे जेल की मदद से मैंने कुछ सैंपल ले लिये थे तो अब मैं उन्हीं को यूज करके अपनी रिसरच करूँगी तब यहां उनका बॉस कहता है मुझे माफ करना मैं उन दोनों को बचानी पाया तब वोल्टेस कहता है आपको उनकी चिंता करने की कोई जरूट नहीं है वो लोग इतने लॉयल है कि वो किसी को कोई इंफॉमिशन नहीं देंगे तब उनका बॉस कहता है मुझे इस बात की चिंता नहीं है पर तुम चिंता मत करो अगर वो जिन्दा है तो मैं उन्हें बचा लूँगा मुझे लगा था मैंने विजर्ट किंग के हमले को डॉज कर लिया है और उसका जादू तो टाइम को बहुत तेजी से फास्ट कर देता है विजर्ट किंग का मैजिक तो सच में बहुत कमाल का है पर हमें फिर भी उसे हराना ही होगा ताकि हम अपने लिए एक नई दुनिया बन आखिर कर तुम इतने अच्छे मूड में कैसे हो तब चामी कहती है मैं तुम्हे क्या बताओं आज मैं किस से मिली तब नुएल कहती है पर आखिर का तुम अंदर कैसे आई और तब हम देखती है चामी अपने मैजिक को यूज करके आस्ता की कैप में छुप जाती है तब न पीर देता है और उसके अंदर एक मैसेज होता है और उसने मैजिक से आस्ता को हाई लिखा होता है और तब आस्ता कहता है क्या तुम मुझे मारना चाते हो अगर तुमे लड़ना है तो मेदान में आओ ऐसे पीर दिखा कर मत जाओ और तब यहां कलाओ सोचता है यूनो का मै और सोचता है चिंता मत करो यूनो तुम चाहे जितने मर्ची स्ट्रॉंग बन जाओ पर मैं फिर भी तुमसे जादा स्ट्रॉंग बनूँगा और तब हम देखते हैं वो दोनों वापिस ब्लैक बुलक के बेस चले जाते हैं जहां मЕगना और लक उन्हें अपने मिश्ण के बारे में बताते हैं जिसकी वज़े से उन्हें एक स्टार भी मिलता है तब आस्ता कहता है मुझे तुम लोगों को भी कुछ बताना है रोयल कैपिटल की प्रॉब्रम के बाद उन्होंने मेरी पर्फॉर्मस को देखकर मुझे धर्ड क्लास जूनियर मैजिक नाइट का रैंक दे दिया है तब एगना कहता है आखिरकर यह होता क्या है और तब कैप्टन यामी कहते है तुम इतने सालों से मैजिक नाइट में हो तुम्हें अभी तक यह इसके बारे में पता ही नहीं है चलो मैं तुम भी बताता हूँ तुम लोग फिफ्ट क्लास जूनियर मैजिक नाइट रैंक पर हो और आस्ता अब तुम्हारा सीनियर है और चामी फिर्स्ट क्लास जूनियर मैजिक नाइट है क्योंकि उसने जिन दुश्मनों ने कैपिटल पर हमला किया था उन में से एकोप पकर लिया था पर तुमने अच्छा काम किया आस्ता तब आस्ता कहता है मुझे तो कैप्टन वर्मीलियन की चिंता हो रही है तब कैप्टन यामी कहते है उसकी चिंता मत करो वो इतने जल्दी मर देंगी वाला और जो वो दुबारा सी खड़ा होगा तब वो पहले से भी ज़्यादा ताकतर हो चुका होगा तब आस्ता कहता है चलो फिर मैं भी ट्रेंग पर जाता हूँ तब कैप्टन उसे अराम करने के लिए कहते है और तब फिन्रल आस्ता को मिक्सर पर जाने के लिए कहता है और तब कैप्टन यामी फिन्रल को काम करने के लिए कह रहे होते है पर हम देखते हैं फिन्रल उन्हें इग्नोर कर रहा होता है और यहां हम देखते हैं फिन्रल मिक्सर को लेकर परिशान हो रहा होता है और तब हमें बताया जाता है कि मिक्सर एक तरह की पार्टी होती है जिसमें मैन और वूमेन मिलकर डेट करते हैं तब यहां फिनरल सोच रहा होता है कि मिक्सर के लिए तीन लड़किया त्यार हो गई है और मुझे भी यहां से दो और लोगों को साथ लेकर जाना है उन में से एक तो आस्ता है पर अब मुझे सोच ना है कि दूसरा मैंबर कौन होगा और तब फिनरल देखता है आखरी चोईस बच्चता है और तब यहां लग कहता है आखर कर यह मिक्सचर है क्या क्या हमें यहांपर लड़ने के लिए मिलेगा तब आसा कहता है ना भी इस चीज़ के लिए बहुत एक्साइटिड हूँ और तब हम देखते हैं फिनरल उन दोनों का लेकर वहां से चला जा और हम देखते हैं नोवैल भी उनके पीछे पीछे चली जाती है और तब नोवैल छुप छुप के उनका पीछा कर रही होती है और तब यहां फिनरल उन्हें लेकर एक रेस्टोरेंट में चला जाता है जहां वो उन तीनों लड़कियों को फूल देता है और सोसता है यह त तो इंट्रस्टेड लग रही हैं तो इसका मतलब मैं इस बार तो girlfriend बना कर ही रहूंगा अब मुझे बस ये देखना है कि आस्ता और luck भी अपना best दे और तब आस्ता और luck अपने आपको introduce करते हैं तब वहां बैठी दो लड़किया सोचती हैं ये लोग इतने अजीब लग रह हैं हम ये तो पता था कि कुछ magic nights आ रहे हैं और ये नहीं बता था कि वो black bull से आ रहे हैं और ये लोग तो status में भी छोटे हैं तो क्या फाइदा इनसे relation बनाने का और तब फिनरल कहता है चलो अब आपकी बारी है अपने आपको introduce करने की और तब वो तीनों अपना नाम बतात हैं तब फिनरल सोचता है ये तब बलको interest नहीं ले रही है और तब फिनरल उनका mood ठीक करने की कोशिश करने लगता है पर हम देखते हैं उसका कोई फाइदा नहीं होता तब फिनरल कहता है तो क्या आप लोग यह जानना चाहते हैं कि हम magic night के तौर पर क्या क्या करते हैं और तब लक को अपने missions के बारे में बताने के लिए कहता है और तब लक कहता है मैं एक mission पर गया था जा पर मैंने बहुत सारे लोगों को अलग लग तरीके से मारा जिससे सुनकर वो तिनों awkward हो जाती है तब फिनरल लक को चुपकर वाकर आस्ता से उसके royal capital वाले mission के बारे में प देखते हैं नुवैल आस्ता पर नज़र रखने के लिए उस shop की waitress की dress पहन लेती है और यहां हम देखते हैं सैके भी mixer पर आया होता है और अपने बारे में बहुत सारी तारीफे कर रहा होता है और तब उसके सामने वरी लड़कियां सोच रही होती है आखिर का ये कितने ब हैं हैलन अपने magic को दिखा रही होती है जिसे देखकर लग बहुत excited हो जाता है और उसके magic के तारीफ करता है तब हैलन सोचती है इसकी आखे कितनी सची है आखिर कर इतनी cute smile वाला इतना dangerous कैसे हो सकता है आखिर कर मुझे क्या हो रहा है क्या मुझे bad always सच्छी लगने लगे है और तब वो लग को अपना magic दिखाने के लिए कहती है और तब वो दोनों बाहर चले जाते हैं और यहां फिंडरल भी अपने points बनाने लगता है तब एरिका सोचती है यह बहुत ज़्यादा बोलता है और उपर से मेरे type का भी नहीं है पर यह इन तिनों में से सबसे अच्छ होगी और यहां आस्ता सोचता है यह बहुत awkward लग रहा है आखिर का यह उस तरफ क्यों देख रही है क्या यह किसी बात को लेकर मुझसे नाराज है और तब आस्ता उससे उसका favorite food पूचता है तब रिविका कहती है तब आस्ता उसकी siblings के बारे में पूचता है तब रिविका कहती है मेरे तीन चोटे भाई और दो चोटी बेने हैं तब आस्ता कहता है मेरे भी siblings है हम चाहे blood related ना हो पर हम लोग एक साथ बहुत खुश है हम सभी लोग मिलकर बहुत मस्ती करते थे और एकी कमरे में सोते थे और जब मैं एक magic night बन गया तब मुझे अपना एक कमरा मिला और उनके बिना मुझे बहुत अकेरा महसूस होता है और तब वो दोनों अपने भाई बेनों के बारे में बात करने लगते हैं जिसे देखकर नोवैल को जलन हो रही होती है और तब एक person दारू पीकर कहता है तो तुम्हें एक magic night हो तुम्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे क मैं भी magic night बन सकता हूँ और तुम्हारे पास तो एक हुपसूरत lady भी है मुझे तो तुमसे जलन हो रही है और रवेका से कहता है क्या तुम इसके साथ इसलिए हो क्योंकि ये एक magic night है पर एक minute रुको मैंने तो तुम्हें एक restaurant में देखा था जहाबर तुम बच्चे संभाल रही थी तो क्या हुआ तुम्हारे पती ने तुम्हें छोड़ दिया और शायद इसलिए अपनी life को असान बनाने के लिए तुम्हें एक magic night चाहिए और अगर तुम्हें कोई ऐसा ही चाहिए तो तुम मुझे क्यों ही date करती और रवेका को पकड़ लेता है और तब हम देख क्या तुम्हें कोई और पसंद है तब आस्ता कहता है हाँ मुझे एक लड़की पसंद है तब रवेका कहती है वो पका बहुत amazing होगी मैं उमीद करती हूं कि तुम दोनों बहुत खुश रहोगे और तब रवेका आस्ता को उसके restaurant आकर उसके भाई-बेन उसे मिलने के लिए कहती है और तब यहां नोवैल सोचती है क्या इसने ये कहा कि वो लड़की इसके same squad से है तो क्या ये मेरे बारे में बात कर रहा है और शर्माना शुरू कर देती है और तब आस्ता सोचता है सिस चली ली एक दिन मैं विज़र्ट किंग बनके आपके पास आऊंगा तब प्ल लग और फिनरल भी reject हो जाते हैं और यहां हम देखती हैं कुछ गुंडों ने विलेज पर हमला किया होता है जिने गोश हरा देता है और तब वो लोग उससे माफी मांग रहे होते हैं तब गोश कहता है आज मैं तुम्हें नहीं मारूंगा तुकि आज मेरी बहन का बर्डे है तो चलो फिर अपने मरने से पहले उसके बर्डे को अच्छी तरह मनाओ और तब हम यहां देखते हैं आस्ता और यूनो ने चर्च में अपनी सेलरी भेजी होती है और तब यूनो के लेटर में लिखा होता है कि वो फर्स्ट क्लास जूनियर मैजिक नाइट बन चुका है ज तब कलाउस कहता है इस पर्मोशन को जादा अपने सिर पर मत चड़ाना क्योंकि मैं रेंक और एक्सपिरियंस में तुमसे अभी भी बड़ा हूँ और तब कलाउस जूनो को उसके पर्मोशन पर गिफ्ट के तोर पर कुछ पैसे देता है तब विमोसा कहती है कलाउस चाहे दिखाना रहे हूँ पर वो तुम्हारे पर्मोशन पर बहुत खुश थे और यहां हम देखते हैं कैप्टन यामी पेमेंट आने की खुशी में सबको एक दिन के चुट्टी देते हैं और तब यहां सभी लोग अपने अपने काम के बारे में बाते करने लगते हैं और तब पर तब यहां गोश अपनी बेहन के लिए गिफ्ट लेने चला जाता है तब नुवैल सोसती है और देखती है कि आसता मेगना को कहीं जाने के लिए क्या रहा होता है और तब यहां गोश सोच रहा है कि मेरे मैजिक नाइट की जॉब बहुत मुश्किल है पर अगर ये मैं अपनी बेहन के लिए कर रहा हूँ तो मुझे कोई परिशानी नहीं है मेरे जैसा एक पुराना प्रिजनर सिर्फ तुम्हारी जैसी एंजल बेहन के लिए ही ये सब कुछ कर सकता है और तब हम देखते हैं गोश अपनी बेहन के लिए पुरी की पुरी दुकानी खिरीद लेता है और तब यहां आस्ता मैगना को बताता है कि वो रबेका और उसके सिबलिंग से मिलने जा रहा है तब गोश सोचता है मैंने अपनी बेहन के लिए अपने सारे पैसे उड़ा दिये पर मुझे इस बात का कोई अफसोस नहीं है मेरी प्यारी बेहन मैरी मैं आ रहा हूँ और तब यहां गोश देखता है आस्ता मैरी के साथ खेल रहा होता है और तब गोश आस्ता को लात मारता है और कहता है और अखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेहन के करीब आने की और अगर तुमने अगली बार ऐसा कुछ किया तो मैं तुम्हें मार डालूँगा मुझे पूरे महीने में बस एक ही दिन मिलता है अपनी बेहन से मिलने के लिए और आज कही वो दिन है जिस दिन मैं अपनी बेहन को वर्शिप कर सकता हूँ और आखिरकार तुम मेर से पहले याँ पर क्या कर रहे हो तब आस्ता कहता है आखिरकार मुझे कैसे पता होगा कि ये तुम्हारी बेहन है तब गोश कहता है याद करो मैंने तुम्हे इसकी फोटो दिखाई थी तब आस्ता कहता है मुझे तो कुछ भी याद नहीं आरा मैं तो वैसे भी रबेका और उसके सिबलिंग से मिलने आया था और मेरी सच में बहुत क्यूट है और तब गोश फिर से आस्ता को मारने लगता है और तब मेरी गोश को रोकते हुए कहती है पलीस इसे मत मारो क्योंकि एक दिन मैं इससे शादी करूँगी जिसे सुनकर गोश और नुवैल दोनों चौक जाते है और तब गोश आस्ता को मारने की कोशिश करने लगता है और तब वहां मैरी को वापिस ले जाने सिस्टर थेरसा आ जाती है तब गोश कहता है बुडिया पीछे हट जाओ मैरी इस चाइम मेरे साथ डेट पे जाएगी और तब sister थेरिसा उसे मना करते हुए कहती है मैं तुम जैसे घटिया इंसान के साथ इसे कभी नी भेजूंगी और तब वो दोनों आपस में बहांस करने लगती है और तब sister मैरी को साथ ले जाती है और गोश भी होश हो जाता है और रबेका आस्ता को उनके साथ एक रात रुकने का उफर देती है जिसे सुनकर नुबैल पूरी तरह से शौक हो जाती है और यहां आस्ता रबेका का खाना खाके बहुत खुश हो रहा होता है और तब रबेका की सिवलिंग्स उसे आस्ता का नाम लेकर चिडा रहे होते हैं जिसे सुनकर नुबैल बहुत चैलिस फील कर रही होती है और तब हम देखती है नुबैल रात को आस्ता पर नज़र रखने के लिए बाहर घूम रही होती है और तब हम देखती है वहां पर स्नो गिरने लगती है और बहुत से बच्चे माउंटेन की तरफ जा रहे होते हैं और तब हम देखती हैं, रात को गोश आस्ता पर हमला करने के लिए आ जाता है, और तब गोश के पहले हमले से आस्ता को होश आ जाता है, तब गोश कहता है, मैं तुम्हें अपनी बेहन से शादी करने नहीं दूँगा, तो इसलिए मैं तुम्हें मार डालूँगा, और तब वो आस्ता पर हमला करने लगता है पर आस्ता अपनी दलवार से उसके हमलों को काटने लगता है पर हम देखती है गोश अपना डुब्लिकेट बनाकर आस्ता पर और भी तेजी से हमला करने लगता है और हम देखती है आस्ता बाहर आकर गिरता है और देखता है कि बाहर स्नो ग और यहां हम देखते हैं सभी बच्चे एक जादूगर के वश में आकर माउंटेन पर जा रहे होते हैं और यहां रवेका कहती है और तब हम देखते हैं गोश अभी भी आस्ता को मारने की पीछे पड़ा होता है तब नुवैल कहती है आखिर कर इस विलेज में चल क्या रहा है तब रवेका आस्ता से नुवैल के बारे में पूशती है और तब आस्ता उन दोनों को एक दूसरे से इंट्रडूस कर बाता है जिससे वो दोनों ऑक्वर्ड हो जाती है तब नुवैल कहती है मैंने बहुत सारे बच्चों को माउंटेन के तरफ जाते हुए देखा है क्या क किसी दरा का कोई festival चल रहा है और तब sister Teresa उन सबी को बताती है ये magical snow है ये उन बच्चों को effect कर रही है जिनका magic अभी तक mature नहीं हुआ है और हमारे church में से भी कुछ बच्चे गायब हो गए है तब गोश मेरी के बारे में पूछता है और तब sister Teresa हा कहती है और तब गोश उन्हे पकड़ लेता है तब sister Teresa कहती है ऐसा करने से तुम अपनी बहन वापिस नहीं पा लोगे तब गोश कहता है मुझे पता है और ऐसा करके मुझे अच्छा मैसूस होगा और जैसे वो उनको मुक्का मानने लगता है आस्ता बीच में आ जाता है और गोश को नीचे गिरा कर कहता हम लोग मैजिक नाइट्स है तो हमें शांती से काम लेना चाहिए तब गोश कहता है चलो ठीक है अब मैं तुमें शांती से मारूंगा तब आस्ता कहता है मैंने मैरी को एक मैजिकल मेरर दिया था अगर वो अभी भी उसके पास है तो हम उसे ढूँड सकते हैं और तब sister भी उनके साथ चलने के लिए कहती है और तब रवेका अपने सिब्लिंग्स को लेकर परिशान होने लगती है और तब आस्ता उसके सिर पर मारकर कहता है तुम चिंता मत करो मैं उनको जरूर वापिस लेकर आऊंगा और यहां हम देखती हैं वो सभी लोग जाने लगते हैं और नोवैल को विलेज का ध्यान रखने के लिए कहते हैं और तब यहां नेजी कहा रहा होता है देखो मैंने कितने फ्रेंट्स बना लिये हैं अब हमें बस अच्छे से साथ रहना होगा और तब हम देखते हैं नेजी मैरी को होश में देख लेता है और कहता है अगर तुम मेरे कंट्रोल में नहीं रहोगी तो हम दोस्त नहीं बन पाएंगे तो इसलिए मुझे तुम पर दुबार से मैजी करना होगा तब मैरी कहती है अगर तुम ऐसे करोगे तो तुम कभी भी सच्चे दोस नहीं बना पाओगे और तब वो गुस्ते में मैरी को थपड मारता है और तब हम देखते हैं उसका भाई बैरो आकर उसे इस बात के लिए डाटने लगता है और तब बैरो मैरी को देखकर कहता है इसके पास तो बहुत अच्छी पावर है लगता है यह बहुत फायदेमन साबित होगी और तब वो नैजी को कम पावर वाले बच्चों को लाने की वज़े से डाटने लगता है और तब वो मारकों को बाहर फैंक देता है और कहता है अब वक्त आ चुका है इन सबी बच्चों में से मैजिक निकालने का और तब हम देखते हैं गोश आस्ता मौंटेन के पास पहुँचने वाले होते हैं और तब यहाँ नोवेल सबको शांत रहने के लिए कहती है और फिर नोवेल मैजिक हेड़कौर्टर्स को कॉन् नोवेल गुस्टर्स की है और वो गोश इसे प्रोटेक्ट करो अब मैं वही करूंगा तब यहाँ सिस्चर मार्को को देखकर यांस किया है पर तब आस्ता अपनी anti magic sword को use करके उस magic को हटा देता है और तब मारको होश में आजाता है और तब sister सोचती है आखिरकार इसने कैसे बस अपने तलवार के touch से ही उस magic को खतम कर दिया और तब वो मारको को heal करने लगती है और तब आस्ता मारको को वहीं रुकने के लिए कहता है पर हम देखते हैं वो बहुत ज़दा डरा हुआ होता है और तब आस्ता उसे अपनी ब्लैक बुल की रोब देकर होंसला देता है जिससे मारको की अंदर थोड़ा होंसला आ जाता है और तब सिस्टर और रास्ता अंदर जाने के लिए तैयार हो जाते हैं और तब यहां गोश को अंदर जाते हुए बहुत सारे मैजिक का एंसास हो रहा होता है और यहां हम देखते हैं बैरो एक एक करके उन बच्चों से मैजिक छीन रहा होता है और तब बैरो मैरी को आगे लाने के लिए कहता है और तब हम देख से गोश पर हमला कर देता है और तब हम देखते हैं गोश अपने मैजिक को यूज करके उसके हमलों को काट देता है और तब बैरो सोचता है हमें ये बिलकुल ही बताया गया था मैंने इस जॉब के लिए इसलिए हां की थी क्योंकि हमें बताया गया था कि ये बहुत असान है पर हम ऐसे मैजिक नाइट से नहीं लड़ सकते पर शायद ऐसा कुछ ना कुछ तो होगा जो हम कर सकते हैं और तब वो मैरी को पकड़ लेता है और घोश को धमकी देता है कि अगर तुम वहाँ से हिले तो मैं इसे मार डालूँगा पर तब हम देखते हैं आस्ता वहाँ आजाता है और अपनी तलवार फैंक कर मैरी को बचा लेता है और तब मैरी ठाकते हुए आस्ता को गले लगा लेती है जिससे गोश और भी ज़्यादा गुस्ते में आ जाता है और आस्ता पर हमला कर देता है और तब हम देखते हैं मैरी अपने भाई को आस्ता पर हमला करने से रोकने लगती है और तब जिस्चर थेरसा कहती है इन बच्चों से इनका मैजिक छीन लिया गया है और अगर अभी कुछ ना किया गया तो ये कभी मैजिक नहीं यूज़ कर पाएंगे। और तब आस्ता को गुस्ता आ जाता है और तब बैरो सोचता है पहले ही आदमी क्या कम था कि अब इसके दोस्त भी आ गए है पर अब हम क्या करें और तब वो देखता है कि आस्ता के अंदर कोई मैजिक नहीं होता और उस पर हसने लगता है और नेजी को घोश को संबालने के अले कहता है ।ोर खुद आस्ता से लड़ने चला जाता है। पर हम देखते हैं आस्ता उसे तलवार मारकर दूर फैंक देता है। और सोचता है पता नी ब्लैक बुल्स क्या कर रहे होंगे और ये सोचकर डर जाता है और तब सेके ब्लैक बुल्स के बेस के अंदर घुसके अपने आपको होस्रा देने लगता है और तब हम देखते हैं सेके गौर्डन को देकर डर जाता है और गौर्डन सेके को दोस्त बनने लगता है और तब कैब्टें यामी को सारी बाते बताने रखता है और कैब्टें यामी कुछ भी नहीं सुनते और तब से सही गोश नैजी की तरफ बढ़ने लगता है तब नैजी उसे कैद कर लेता है तब सिस्चत हैरसा कहती है यह अच्छी बात नहीं है इसका मिरर तो सील हो गया है और तब ही हम देखते हैं गोश का क्लोन नैजी के पीछे से हमला कर देता है तब गोश हमें बताता है यह मेरी र लड़ाई का experience जादा है और तब बोरा सोचता है और यहां तो मेरी body भी काम नहीं कर पारी है अब तो मुझे कुछ नगुछ तो करना ही होगा और तब आस्ता उसे पकड़ कर कहता है और तब आस्ता अपने बच्चों के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो तब बोरा हसते हुए कहता है और तब आस्ता अपने बच्चों को ठीक करने के बारे में पूछता है और तब बोरा कहता है तब सिस्टर थेरिसा कहती है आस्ता ये बहुत गिरा हुआ इंसान है तो इसे छोड़ो और अपनी तलवार से उन बच्चों के उपर से स्पैल हटाओ और तब बोरा अपने मड मैजिक से एक डॉल बनाता है और यहां आस्ता सभी बच्चों को अपनी तलवार की मदद से होश में ले आता है और तब हम देखते हैं सिस्चत हैरिसा अपने फ्लेम रिकवरी मैजिक से सभी बच्चों को ठीक करने लगती है और तब हम देखते हैं आस्ता मैरी को अपने चर्च का स्पैशल फूर खिलाने लगता है और तब गोश उसे रोकने लगता है और यहां हम देखती है बोरा की मट डॉल एक बटन को प्रेस करती है और तब उसने मुझे उस चर्च के सारे बच्चों के बारे में बताया था तब उसने कहा था कि तुम बहुत शरार्ती हो पर उसने अकेली यही एक चीज नहीं कई थी उसने साथ में यवी कहा था कि एक बच्चा है जो की बहुत महनत करता है चाहे उसके पास कोई मैजिक ना हो पर वो फिर भी विज़र्ट किंग बनने के लिए अपनी जी जान लगा रहा है तव सिस्चर थैरिसा कहती है पर अगर उसके पास कोई मैजिक ही नहीं है तो वो विज़र्ट किंग कैसे बनेगा और तब हम देखती है आस्ता फिर से एकसाइटिड हो जाता है और तब हम देखती है गोश नेजी को मैरी को मारने के लिए मारने लगता है और तब मैरी उसे रोकने की कोशिश करने लगती है और गोश किसी की बात नहीं मान रहा होता तव सिस्चर थैरिसा कहती है इस बतले से ज़्यादा जरूरी इन बच्चों का मैजिक वापिस लाना है तो तुम दोनों मुझे ये बताओ कि तुमने इन बच्चों के साथ ऐसा क्यों किया ये बच्चे क्लोवर किंडम का फ्यूचर है तब नेजी कहता है मैं तो बस दोस्त बनाना चाहता था बैरो मुझे बताओ अब मुझे क्या करना चाहिए तब बैरो सोचता है आखिर का ये मेरे साथ क्यों हो रहा है और ये लड़का रोना क्यों नी बंद करता ये सारी गलती उस लड़की की है मैं तो बस इस से पैसे कमाना चाहता था और तब हम देखते हैं सैली वहां आजाती है और आस्ता को देखकर बहुत एकसाइटिड हो जाती है और तब हम यहां देखते हैं कैप्टर यामी को सैके की बात समझ आ जाती है और वो कहते हैं तो उन्हें रियंफोर्समेंट्स है ये अब मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ और यहां हम देखते हैं चर्च की सिस्टर्स गाउवालों को शान्त करवारी होती है और रवेका के सिब्लिंग्स अपने भाई बेनों के लिए परिशान हो रहे होते हैं तब नुएल कहती है चिंता मत करो आस्ता और गोश मैजिक नाइट से और बहुत जल्द हैड़कौर्टर से मदद भी आ जाएगी तब यहां सैली कहती है तुम्हारे सिगनल को देखकर तो मुझे ऐसा लगा था कि जैसे तुमने मैजिक को इकठा कर लिया होगा पर यहां आकर ऐसा कुछ नहीं लग रहा और तब सिस्टर थैरिसा कहती है क्या यह वही है जिन्होंने कैपिटल पर हमला किया था तब आस्ता हां कहता है तब यहां गोश कहता है तो क्या वो तुम हो जिसकी वज़े से मेरी खत्रे में आई है मैं तुमें जिन्दा नहीं चुड़ूँगा और उसके उपर हमला कर देता है और हम देखते हैं सैली के मैजिक की वज़े से उसके रेर रिफलेक्ट हो जाती है तब आस्ता कहता है ध्यान रखो यह बहुत ज़्यादा खत्रनाक है मैंने सुना है इसने सिल्वर इगल के कैप्टन का भी वार रोक लिया था और तब हम यहाँ देखते हैं सैली उन पर हमला करने लगती है और आस्ता भी अपनी तलवा लेकर उस पर हमला करने लगता है और हम देखते हैं आस्ता उसे चूबी नहीं पा रहा होता और तब हम देखते हैं गोश भी उस पर हमला कर देता है और उसका मैजिक भी उसे छूब भी नहीं पाता और तब हम देखते हैं सैली आस्ता को काट कर उसका बलड चेक करती है और उसके बाद उसके नेल्स खीचने लगती है और तब ही हम देखती है, सिस्टर थेरिसा सैली के मैजिक को काड़ देती है और कहती है, इस लड़के से दूर रहो, तुम इसे कही नहीं लेकर जा सकती तब आस्ता कहता है, आप तो सच में बहुत कमाल की है तब सिस्टर थैरिसा कहती है तुम्हें एक पुराने मैजिक नाइट को कम नहीं आकना चाहिए और मैं क्रिमसन लाइन में थी तब आस्ता कहता है तो इसका मतलब आप कैप्टन वर्मिलियन को भी जानती होंगी तब sister थैरिसा कहती है उसे कौन भू सकता है मैं उसकी teacher थी और तब गोश sister को उसे भी छुडाने के लिए कहता है और तब यहाँ Sally कहती है अब तो मेरे खिलाफ तीन हो चुके है और तब बोरा Sally को खुद को छुडाने के लिए कहता है और तब ही हम देखते हैं सैली बोरा के अंदर एक magic item को डाल देती है जिससे वो transform होने लगता है और एक monster बन जाता है और तब sister Theresa आस्टा और गोश को बच्चों को बचाने के लिए कहती है और तब हम देखते हैं गोश सिरफ Mary को लेकर वहाँ से जाने लगता है और तब वो monster आ पहा निकालना होगा और तब वो अपने magic की मदद से एक tiger create करती है और सभी बच्चों को उस पर चड़ने के लिए कहती है और सोस्ती है इन बच्चों को यहाँ से निकालने में 20 मिनिट लग जाएंगे तो तब तक के लिए हमें इससे रोक कर रखना होगा और तब बैरो कहत है सबको मरना होगा और नेजी पर हमरा करने लगता है पर हम देखते हैं आस्ता उसे बचा लिता है तब नेजी कहता है आखिर कर तुमने मुझे क्यों बचाया तब आस्ता कहता है तुम इतनी असानी से नहीं मर सकते तुमने जो किया है तुम्हें सबसे पहले उसका बुक् सकता मैंने जो इसे डाक मैजिक आइटम दिया है वो इसके अंदर से लाइफ सोर्स को खीच कर इसके मैजिक को बढ़ा रहा है और तब आस्ता जितनी बार उस मौशा के हाथ काड़ता है वो हाथ बार-बार रीजनरेट होते रहते हैं और तब हम देखते हैं जैसे ही सैली आस् अतने बुड़े होते जाते हैं हमारी मैजिकल पावर उतनी कम होती जाती है पर मेरे पास बहुत सालों का एक्सपिरियंस है तो मैं तुमसे इतनी असानी से नहीं हरूंगी और तब वो उस मौश्चर पर हमला करती है और सोचती है मैं इस मौश्चर से तब तक अच्छे से नहीं लड़ सकती जब तक मैं इन बच्चों को बाहर नहीं बेच देती और पता नहीं ये बेफकूफ गोश्च कहा चला गया है और तब यहां मैरी गोश्च को बाकी बच्चों को बचाने के लिए कहती है तब गोश्च कहता है मेरा मैजिक उनके सामने किसी काम का नहीं है और मुझे कोई फरक नी पड़ता कि वो लोग मरें याफी जीएं, मुझे बस तुम से फरक पड़ता है और तब हमें गोश और मेरी का बच्पन दिखाया चाता है, जहां हमें बताया चाता है कि वो एक नोवल फैमिली से बिलॉंग करता था और उसके बहुत सारे दुश्मन थे, जिस वज़े से उसके माता-पिता को मार दिया गया और तब गोश और उसकी बेहन को उनके घर से बहा निकाल दिया गया और तब वो अपनी बेहन से वादा करता है कि तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें किसी भी कीमत पर बचाऊँगा और तब हम देखती है, गोश मेरी को खुश रखने के लिए कोई भी गलत काम करने के लिए तयार हो जाता है और तब उसे मैजिक नाइट्स अरेस्ट कर लेते हैं और तब यहाँ गोश कहता है मुझे तुम्हारे इलावा किसी की चिंता नहीं है और तब मैरी उसे मुका मार के कहती है मैं तुमसे नफरत करती हूँ यह सच है कि हमारे साथ बहुत लोगों ने बुरा किया है और वो सिस्टर और वो बच्चे सबसे अलग है मैं उनी की वज़े से अकेला फिल नहीं करती हूँ और तुम भी अपने दोस्तों की वज़े से अकेला महसूस नहीं करते हो हम सभी की जिन्दगियां connected है और यही दोस्त हैं जो हमें वो बनाते हैं जो हम आज हैं और तब वो दोनों बाहर पहुंच जाते हैं और तब हम दिखती हैं वहाँ पर और भी बच्चे होते हैं और वो मारको और मेरी को बताते हैं तब मेरी कहती है तुम चिंता मत करो मेरा भाई अभी अंदर जाकर उनसे लड़ने वाला है ये भी आस्ता की तरह सेम स्कॉर्ड में है जिसे सुनकर सभी लोग खुश हो जाते हैं और तब गोश वापीश चरा जाता है और सोसता है आखिरकर आस्ता के बारे में ऐसी क्या खास बात है जो कि सभी लोग सिरफ उसी के बारे में बात करते हैं पर कुछ भी हो मुझे नहीं लगता अब तक वो और सिस्चर वहाँ पर टिके होंगे क्योंकि जब भी लोग हारते हैं तब वो सिरफ अपने बारे में ही सोचते हैं पर तब ही वो देखता है आस्ता अभी भी हार नहीं मान रहा होता और तब सैली कहती है तुम इन बच्चों क बने कभी नहीं मरूंगा और तब ही हम देखते हैं जैसे वो मॉस्चर आस्ता को मारने वाला होता है गोर्ष आकर उसे बचा लेता है तब ही हम देखते हैं गोर्ष अकेले ही उन लोगों से लड़ने चला जाता है और हम देखते हैं वो मॉस्चर गोर्ष के हमले के बावज की उस करना चाहिए और इससे भी मुझे कोई फाइदा नहीं होगा और तब ही हम देखते हैं वो वाश्चर गोश को नीचे फैंक देता है और जैसे उस पर हमला करने लगता है आसा आकर उसे बचा लेता है और कहता है आखिर कर तुम हके दे क्या कर रहे हो हम दोनों एक टीम ह तो इसलिए हम दोनों को एक दूसरे को बचाना होगा ताकि हमें कोई नहरा सके और तब गोश हसते हुए सोचता है ये बिलकुल बेफकूफ है पर मैं किसी और को भी जानता हूँ जो की इसी की तरह है तब यहां कैप्टर यामी उसे कहते है अगर तुम सच में अपनी बेह उसे बचाओ और मुझे पूरा यकीन है कि तुम किसी दिन किसी की मदद जरूर करोगे और तब यहां गोश सोचता है कैप्टन कि आपको सच में लगा था कि ये दिन कभी आएगा और तब यहां आस्ता मॉस्चर के साल लड़ रहा होता है और गोश कहता है ठीक है मैं तुम में बचाओंगा क्योंकि अगर तुम मरे तो मैरी मुझे से बहुत नराज होगी और तब हम देखते हैं आस्ता की दूसरी तलवार चमकने लगती है पर हम देखते हैं उस तलवार की हमले से भी उस मॉस्चर को कुछ नहीं होता और तब यहां सैली कहती है आखिकर तुमने यह कैसे किया मुझे भी बताओ तब गोर्ष सोचता है इस मॉस्चो को हराने का एक ही तरीका है कि हमें इस पर इतने हमले करने होंगे कि इसके पास रीजनरेट करने का टाइम ही ना हो और हम इसे आस्ता की उस तलवार की मदश से कर सकते हैं और वो एक बार में जादा हमले यह कर पाएगा अलुको तब क्या होगा अगर मैं अपना मैजिक इस और पर यूज़ करूँ तब हमें बताया चाता है कि गोर्ष ने हमेशा अकेले काम किया है तो उसे पता नहीं है कि अपने मैजिक से किसी और को सपोर्ट करना कैसा होता है और उसके पुराने फेलियर्स और आस्ता पर विश्वास करने की बजित से उसकी ग्रिम ओर में एक नया मैजिक क्रियेट हुआ है तब गोर्ष सोचता है पर जितनी मैजिकल पावर मेरे पास बची है उससे मैं इस मैजिक को कास्ट नहीं कर पाऊंगा और तब वो सिस्चत हैरिसा को उसके मदद करने के लिए कहता है और तब गोर्ष कहता है आस्ता मेरी तरफ देखो मेरी लेफट आई के अंदर मिरर मैजिक का आइटम है तो मैं उसके अंदर स्चोर हुए मैजिक की मदद से तुम्हारे उपर अपना न्यू मैजिक कास्ट करू और तब हम देखते हैं, वो आस्ता के बहुत सारे डूबली केक्स बना देता है, और तब हम देखते हैं, वो अपनी नई तर्वार की मदद से उस मॉस्चर और सैली पर गोश्च के मैजिक से हमला करता है, और तब हम देखते हैं, सैली और वो मॉस्चर हार जाते हैं, तर सिस् और आस्ता से कहता है तुमने जो पहले कहा था वो बिल्कुल सही था तो इसलिए मैं अपने भाई और अपने क्राइम्स की जिम्मवारी खुद लेता हूं तब आस्ता कहता है और जब तुम यह कर लोगे तब हम दोनों दोस्त बन जाएंगे और तब ही हम देखती है दे आई को अपना नाम लिच बताता है तब आस्ता देखता है उसके पास भी पोल लिफ ग्लोवर ग्रिम वार होती है और तब गोश सिस्टर थैरिसा से कहता है आप इस तरह नहीं मर सकती मैरी इससे बिलकुल भी खुश नहीं होगी और मुझे भी यह अच्छा नहीं लगेगा तब लडाई के मैदान में हमेशा कमजोरों की बली चड़ती है और उस में सबसे ज़्यादा मासूम बच्चों को सैना पड़ता है और इसी वज़े से मैंने लडाई का मैदान छोड़ा था ताकि मैं सिस्टर बनकर इनका ख्याल रख सकूँ तब लिच कहता है ये किस तरह की बक ने देना चाहिए था तबलीच कहता है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है मुझे पूरा यकीन है कि इन लोगों ने उसे चलाकी से हराया है और जो सिस्चर ने कहा वो गलत है क्योंकि हमेशा कमजोरों को नहीं ताकतवर लोगों को सैना पड़ता है जिनसे लोग डरते हैं उन्हें वो बुरा भला कहते हैं और उनसे सभी चीज़े छीन लेते हैं तो इसलिए हम लोग क्लोवर किंगडम को कभी माफ नहीं करेंगे तो इसलिए हम क्लोवर किंगडम को खतम करके एक नया किंगडम बनाएंगे तब आस्ता कहता है आखिर का तुम क्या बक्वास कर रह आपकर अपने आपको बचा सकता हूँ और आस्ता जैसे यागे बढ़ने लगता है लिच उसके पीछे आ जाता है और आस्ता से उसकी ग्रिम वाच इनने की बात करता है और जैसे उसके उसके बात करता है हम देखते हैं कैप्टन यामी आकर आस्ता को बचा लेते हैं तब आस् चाहते हो कि मैं तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए चुट्टी दे दूँ तो चलो अब मुझे ये बताओ कि ये कौन है तब आसा गयता है ये आई आफ तर मेट नाइट सन का लीडर है तब कैप्टन यामी कहते हैं मुझे तो लगा था वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होगा त क्या मैं थर्ड आई को बुलाऊं तब लिच के नाइट लगा तब लिच कएता है तो इसे मैं ही सभाल लूँगा तब फिंडरल आसता से पूर्सता है क्या तुम लडोगे तब आसता हां कहता है और सोशता है ये पहली बार है जब मैं कैप्टन यामी को लड़ते हुए दे तब अस्ता कहता है अभी ये बताने का टाइम नहीं है तो इसलिए इस टाइम बस देखो और तब हम देखते हैं, लिच कैप्टन यामी पर हमला कर देता है, पर कैप्टन यामी अपनी तलवार से उसके हमलों को काटने लगते हैं, तब लिच सोचता है, ये तो रिइन्फोर्स्मेंट मैजिक से अपनी फिजिकल एबिलिटी को बढ़ा रहा है, और मेरे लाइट मैज को तो लाइट मैजिक यूज करते हुए देखा है, तो बताओ, तुम कौन हो? तब लेज क्याता है? चलो मैं तुम्हें बताता हूँ, काफी टाइम पहले एक विलेज था, जहां पर ऐसे लोग रहते थे, जिनके पास बहुत स्ट्रॉंग मैजिक था, और उनकी पावर तब कैप्टर यामी क्याते हैं? और तब कैप्टर यामी वोल्टरस के चैरे का मजाग उडाने लगते हैं, तब लिच कैप्टर यामी पर हमला करके कहता है, अगर तुम सच में किसी अलग कंट्री से आई हो, तो मेरी स्चोरी का तुम से कोई लेना देना नहीं है, तो इसलिए मेरे रास्ते से हट जाओ, औ मैंने इसके लिए बहुत प्लैनिंग की थी और उसे ट्रैप में फसाया था, और तब हम देखती हैं, कैप्टर यामी लिच के हमलों से बचते हुए उस पर हमला कर देते हैं, और तब हम देखती हैं, लिच कैप्टर यामी से बराबरी की टकर दे रहा होता है, और तब हम द प्लैनिंग और ट्रैप के उस बंदें को कभी हरावी नहीं पाते तो इसलिए इधर उदर कूदना बंद करो और सीधा सामने से वार करो और तब मैं तुम्हें बताऊंगा कि असली मैजिक नाइट कैप्टन की पावर क्या होती है और तब कैप्टन यामी आस्ता से कहते हैं त क्या इसका मतलब ब्लैक बुल के कैप्टन की पावर विजर्ट किंग के बराबर है और तब हम देखते हैं लिच अपने मैजिक से अपने आपको रिकावर कर लेता है तब आस्ता कहता है क्या ये भी रिकावरी मैजिक यूज कर सकता है तब कैप्टन यामी कहते हैं मैंने ब तब आस्ता कहता है पर जो चीज मैं देख ही नहीं सकता उसे मैं रोकूंगा कैसे तब कैप्टें यामी कहते हैं मैं तुम्हें एक बार बताऊंगा तो इसे ध्यान से सुनना मैं इसके अटैक को की की वज़े से रोक पा रहा था जो कि मेरे होम टाउन में बहुत फेमस थी कि एक ऐसी चीज है जिसमें हम यह देखते हैं कि सामने वाला क्या देख रहा है उसकी ब्रिथिंग की साउड कैसी है उसकी स्मेल कैसे है और उसकी मसल्स कैसे मूव कर रहे हैं और इसके लाबा भी जो भी एनरजी human body emit करती है वो सारी इसी के अंडर आती है और मैं इसकी की को ही read करके इसके attack को predict कर रहा था और जब मैं ऐसा करता हूँ तब मैं इसे अपने magic और muscle के साथ combine करके लड़ता हूँ तब लिच कहता है लडाई के बीच में बात करना ये captain तो हमारा मजाख उड़ा रहा है तब लिच कहता है ये तो सच में बहुत से surprises से भरा हुआ है तब वोल्टर्स लिच की मदद करने के लिए कहता है और तब लिच उसे आस्ता को पकड़ने के लिए कहता है और तब वूर्टस जैसी आस्टा पर हमला करने लगता है कैप्टर यामी उसे बचा लेते हैं पर इस चाहिए मैं बस concentrate कर सकता हूँ और तब हम देखते हैं जैसे ही वोल्टेस आस्ता पर हमला करता है आस्ता को उसके हमले का एसास हो जाता है पर वो फिर भी उसे नहीं रोक पाता तब कैप्टें यामी उसे लात मार कर कहते हैं क्या तुम्हें सच में लगा कि मुझे ये पता नहीं चलेगा कि तुम बस अपने कान यूज़ कर रहे हो अगर तुम्हें अपनी की को यूज़ करना है तो तुम्हें अपने पांचों सेंसिस को यूज़ करना होगा तो इसलिए इस बार इसे सही से करना नहीं तो मैं तुम्हें मार ढालूँगा और तब आस्ता फिज से कॉंसंट्रेट करने लग जाता है और तब वो बोल्टरस के हमले को डिटेक्ट करके उसे वापिस उसकी तरफ ही रिफलेक्ट कर देता है जिससे आस्ता खुश हो जाता है तब कैप्टन यामी कहते है तुम सच में ये कर पाए तुम तो सच में बहुत अजीब हो तब लिच वोल्टरस को ऐसे देखकर गुस्ते में आ जाता है और कहता है तुम पहले ही मुझे बहुत नुकसान पहुचा चुके हो अब मैं तुमें और नुकसान पहुचाने नहीं दूँगा अब मैं अपने मैजिक को चाबू की तरह यूज करूँगा और मैं देखना चाता हूँ कि तुम लोग इसे कैसे डिटेक्ट करते हो और तब वो अपने मैजिक से उन पर हमला करने लगता है और तब हम देखते हैं वहाँ की सारी चीज़े तूटने लगती है और तब केव का एक टुकडा तूटकर आस्ता और कैप्टन यामी पर गिरता है तब लेच कहता है तुम लोग तो मेरे इतने से पावर को भी नहीं संभाल सके तुम तो सच में बहुत वीक हो और ये तुम्हारी दुनिया भी बहुत कमजोर है तब वोल्टेस कहता है आपकी पावर सच में गौट की तरह है और क्लोवर किंडम के सारे मैजिक नाइट्स को आपके सामने जुकना ही होगा और तब ही हम देखती है आस्ता और कैप्टन यामी उस मलबे से बाहर आ जाते है और तब यहां कैप्टन यामी हसते हुए कहते है अगर तुम ऐसे ही अपनी की को यूज करते रहे तब तुम एक दिन नेचर के मैजिक को भी महसूस कर पाओगे तो चलो फिर इन दोनों को हराया जाए और तब आस्ता एकसाइटेड हो जाता है और लिच को चैलेंज करने लगता है तब कैप्टन यामी उसे एक लात मार कर कहते हैं वो मेरा शिकार है मैं उसे बताना चाहता हूँ कि एक असली कैप्टन की पावर क्या होती है और वैसे भी अगर तुम उसे लड़े तो मारे जाओगे तो इसलिए तुम दूसरे वाले को संभालो और तब कैप्टन यामी एकसाइड़ हो जाते हैं और लिच पर हमला कर देते हैं और तब लिच भी कैप्टन यामी पर हमला कर देता है और तब हम देखते हैं वो दोनों आपस में लड़ना स्चार्ट कर देते हैं वो दोनों एक दूसरे को करी टकर दे रहे होते हैं तब कै तुमने जो पहली स्चोरी बताई थी उसका अंत वो नहीं था न और जो ग्रिम वर तुम्हारे पास है उससे प्रूफ होता है कि तुम क्लोवर किंग्डम के ही वासी थे तो फिर तुम अपनी ही कंट्री पर अटेक क्यू कर रहे हो और तब वो दोलो फिर से लड़ना स्चार् जाने लायक हो तब कैप्टें यामी कहते हैं अब सरसर बताओ तुम यहां क्यू आए हो तब लिच कहता है एक फॉर्णर होने के तौर पर तुमने एक चीज नोटिस की होगी कि इस कंट्री में कई जगा पर कुछ भी खाने को नहीं है और कई जगा ऐसी है जहां पर खाना खतम ही नहीं हो रहा यहां पर लोगों के मैजिक के अकॉर्डिंग ली लोगों को बाटा जाता है और कभी कबार उनके बर्थ के अकॉर्डिंग भी उनके मैजिक को प्रेज नहीं किया जाता और हम लोग इसी चीज को रोकने के लिए पैदा हुए है तब कैप्टें यामी क मैं समझ गया तुम चीजें अपने तरीके से करना चाहते हो और तुमने अभी मुझे परिशान कर दिया है और हम देखते हैं वो दोनों फेसे लड़ना चार्ट कर देते हैं तब आस्ता सोचता है आखिर का ये किस तरह की लड़ाई है तो ये है एक कैप्टन की पावर मेरे प को ट्रेन करूंगा तो एक दिन इनको हरा भी पाऊंगा और तब रहा वोल्टो सोचता है ये तो मास्चर लिच को बराबरी की टकर दे रहा है और तब वो कैप्टन यामी पर हमला कर देता है और तब कैप्टन यामी आस्ता से कहते हैं आखिर कर तुम कहां खोए हुए हो मै मैंने तुम्हें दूसरे आदमी को संभालने के लिए कहा है, मैं तुम्हें कोई ऐसा काम नहीं दूँगा, जो तुम नहीं कर सकते, इसलिए उससे अपने तरीके से लड़ो, और तब आस्ता सोचता है, मैं एक दिन विज़र्ट किंग बन कर रहूंगा, और कहता है, अब मैं तुम्हें हरा कर रहूँगा, और वोल्टर्स की तरफ बढ़ने लगता है, तब वोल्टर्स कहता है, तुमने चाहे मेरे पिछले अटैक को रोक लिया हो, और अब तुम मेरे इस अटैक को नहीं रोक पाऊगे, और तब वो आस्ता पर हमला कर देता है, पर हम देखती हैं, आस्ता उसके हमले से बच जाता है, तब वोल्टर्स कहता है, मैं ये पूरा दिन कर सकता हूँ, और आस्ता पर हमला करने लगता है, और तब हम देखती हैं, आस्ता उसके हमले को रोक रहा होता है पर बीच बीच में उसे चोटे आरी होती है तब वो सोचता है अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं जादा देर इसके सामने नहीं टिक पाऊंगा तो इसलिए मुझे शांती से सोचना होगा और तब हम देखती है आस्ता अपनी दोनों तरवारों को छोड़कर कॉंसेंट्रेट करने लगता है और जैसे ही वोल्टरस अपना पोर्टल खोलके आस्ता पर हमला करने लगता है आस्ता उसके पोर्टल में से जाकर उसे एक मुका मारता है और तब कैप्टें यामी उसके जिसके पास मुझे हराने की पावर है पर अब मेरे पास टाइम नहीं है तब कैप्टर यामी पूछते हैं तो फिर पहला कौन था? तब लिच विजर्ट किंग का नाम लेता है और कहता है अब मैं अपना सबसे ज़्यादा पावफुल स्पेल यूज करने वाला हूँ जिससे तुम बच भी नहीं सकते मुझे पता है फोर लिफ ग्रिम वाल सबसे ज़्यादा खतरनाक है पर इसकी जैसी ताकत मैंने कभी नहीं देखी है और मैं इसे सिरफ सर्प्राइस अटेक से ही हरा सकता हूँ तो अब मैं क्या करूँ? और तब हम देखते हैं फिनरल सभी को वापिस विलेज छोड़ देता है और यहां सिस्चर थेरिसा को हील किया जा रहा होता है और गोश उन्हें मरने से मना कर रहा होता है और तब फिनरल गोश को अराम करने के लिए कहता है तब एक परसन कहता है यह विल्कुल ठीक हैं क्योंकि इनकी सारी चोटे किसी भी vital point पर नहीं लगी हैं तप सिस्टत हैरसा गोश को साथ रहने के लिए के लिए कहती है और गोश को अपनी power देकर कहती है तब गोश ही लिए magic यूज़ करने वाले बंदे को सिस्टत हैरसा को जिंदा करने के लिए कहता है तब वो person कहता है वो अभी मरी नहीं है तो आपको चिंता करने के जरुवत नहीं है तब सिश्चर थैरिसा कहती है मेरे बारे में चिंता करना बंद करो मैं इतनी जल्दी नहीं मरूंगी और तब सभी लोग गोष को उसके साथ आस्ता और बाक्यों को बचाने के लिए कहते हैं और तब adapted जी और मेरी उसे अपनी पावर देते हैं तब गोश फिंडरल को वापिस जाने के लिए कहता है तब फिंडरल कहता है हम वहां जाकर क्या करेंगे तुल्टो उससे पहले बी निलड़ पाई थे तो हमें यहां रुक कर बैक अप का वेट करना चाहिए तब गोश कहता है मेरे पास एक आइडिया है तब फिनरल कहता है अगर तुम मेरे स्पेशल मैजिक को यूज करने के वारे में सोच रहे हो तो ऐसा नहीं हो सकता चुकि मैं उसके जैसे पावफुल जादुकर के पास नहीं जा सकता और अब मैं सिरफ एक ही बार अपनी पावर को यूज कर सकता हूँ तब गोश फिनरल से रिक्वेस्ट करता है और तब लिच हमला करने के लिए तयार हो जाता है और कैप्टर यामी अपने और आस्ता के आसपास एक शीर्ड बना लेते हैं तब कैप्टर यामी सोचते हैं अब हम इसके आगे कुछ नहीं कर सकते और तब गोश और फिनरल भी वहीं पहुंच जाते हैं और तब जैसे ही लिच उन पर हमला करता है गोश अपने मैजिक को यूज करके उसके हमले को रिफलेक्ट कर देता है और हम देखते हैं लिच अपने ही हमले से घायल होके नीचे गिर जाता है और या हम देखते हैं तीन लोग सैली का ध्यान रख रहे होते हैं और वो कहते हैं लगता है अब समय आ चुका है हमारे काम करने का और तब यहां आसता अपने आपको ठीक देखकर बहुत खुश हो जाता है और गोश और फिंडरल से पूसता है आके कर हुआ क्या तब गोश कहता है मैंने अपने मिरर मैजिक से उसकी स्पेल को रिफलेक्ट कर दिया है और कोई वापिस नहीं जा सकता और तब हम यहां देखते हैं लिच गोश से माफी मांगता है तब कैप्टर यामी कहते हैं क्या तुम इसे जानते हो तब गोश मना कर देता है तब लिच कहता है एक दिन तुम जरू समझोगे तब कैप्टर यामी कहते हैं अब हम तुमें मैजि करने के लिए गई है और तब हम देखते हैं यहां सारे भच्चे विलिज में वापिस आ जाते हैं और नोवैल को सारी कहानी बताने लगते हैं और तब नोवैल आस्ता और गोश को ढूड़ने लगती है और तब हम देखते हैं नैरों से सिस्चत हैरिसा के पास ले जाती है जह में लड़ाई अभी भी खतम नहीं हुई है और जब हम वहाँ लड़ रहे थे तब वहाँ पर एक और परसन आ गया था तब नीजी कहता है वहाँ पर वो सभी लोग कैप्टर यामी के साथ the eye of midnight sun के लीडर लिच के साथ लड़ रहे हैं तब मैरी कहती है तुम चिंता मत करो मेर तब भाई और वो special magic user भी उनके मदद करने के लिए गए है तब नुएल सोसती है आखिकर क्यों वो लोग मुझे आस्ता के पास नहीं लेकर गए नहीं नहीं मैं आस्ता के लिए वरीड नहीं हूँ मैं पता नहीं क्या सोची जा रहे हूँ और तब वो नीजी से उसके बारे वहाँ आ जाते हैं और तब एक person कहता है लगता है यहाँ पर बहुत बुरी battle हुई है पर अब मुझे अपने दोस्तों को बचाना होगा और तब हम देखते हैं वो lightning speed से captain yami के पास पहुँच जाता है और तब captain yami अपने dark magic से उस पर हमला कर देते हैं पर हम देखते हैं वो person उसे dodge कर देता है और उसे बस एक धरोची आती है और तब वो अपने light magic से अपने आपको heal कर देता है तब लिच कहता है मुझे माफ करना कि मेरे अकेली की strength इन सभी को हराने के लिए काफी नहीं थी तब फाना कहती है लिच रुको मैं तुम्हें अभी ठीक कर देती हूँ औ आखिरकार ये तीनों है कौन तब लिच कहता है ये तीनों the eye of the midnight sun के सबसे strongest members है और इन तीनों की ताकत मुझसे भी जादा है और यही the sun of midnight sun के third eye है तब फिंडरल कहता है क्या ये मजाग कर रहा है तब लिच कहता है तुम्हारे kingdom का symbol clover है ना और वो सारे clover के leaves अच्छी ची नहीं करता जो की है faith hope and love और इसलिए मैंने इन तिनों को opposite नाम दिये हैं तो पहला है राया the disloyal जो की faith का opposite है दूसरा है वैटो the despair जो की hope का opposite है और तीसरी है फाना the hateful जो की love की opposite है तब captain yami कहते हैं तुम्हारे नाम तो अच्छे हैं पर ये ये नहीं बताते कि तुम कितने powerful हो तब राया कहता है तो फिर तो हमें तुम्हें बताना ही पड़ेगा और तब वो लोग देखते हैं राया captain yami के magic को copy गरके black slash से हमला करता है और तब geto भी और बैटो भी लड़ाई के मैदान में कूच जाता है और तब वो और captain आपस में लड़ने लगते हैं और तब हम सोचता है ये तो यूनो की तरह है तब captain yami सभी को barrier के अंदर रहने के लिए कहते हैं और खुद बाक्यों का सामना करने के लिए बाहर चले जाते हैं और हम देखते हैं captain yami अकेले ही उन सभी से लड़ रहे होते हैं जिससे उन्हें काफी चोटे में लग रही होती है तब आस कहता है मुझे लगाई था कि तुम इतनी असानी से फार नहीं मानोगे पर तुमे ने रोक नहीं पाऊगे चोकि ये सभी एक magic knight captain की जितने strong हैं और तब हम देखते हैं वो तीनों मिलकर captain yami पर हमला कर देते हैं और तब ही हम देखते हैं captain nozzle captain charlotte और captain jack वहां जाते हैं तब captain jack कहते हैं तुम तो अकेले ही मज़े कर रहे हो ये अच्छी बात नहीं है और मैंने सुना तुम सभी लोग एक magic knight captain जितने strong हो तो चलो check करते हैं तब गोश कहता है आखी का ये तीनों कौन है तब फिंडरल कहता है तुमें अपनी बेहन के इलावा भी बाग की दुनिया पर भ आना लगता है और तब हम देखते हैं वो सभी लोग लड़ने के लिए excited हो जाते हैं और तब हम यहां देखते हैं नेजी नुवैल को सारी बात बता देता है तब नुवैल कहती है तुम्हारी बाते सुनकर ऐसा लग रहा है वो लोग बस तुम्हें और तुम्हारे भाई को पापों के भुकतान के लिए मैं अपने आपको मैजिक नाइट्स के हवाले कर दूँगा और उसके बाद ही मैं आस्ता को दोस्त बन पाऊंगा तो इसलिए मैं अपने किये पे शिर्मन्दा हूँ तब नुएल कहती है मुझसे माफी मागना बंद करो अब जब तुम अपने पापों का प्राइश्यत करने के लिए तयार हो और आस्ता के दोस्त बनने के लिए तयार हो तो उसके वापिस आने के लिए दूआ करो और पता नहीं वो कहा है और सोचती है मैं फिर से आस्ता के वर और तब कैप्टन जैक और कैप्टन शालिट कैप्टन यामी को हमेशा मुसीबत में पढ़ने के लिए ताने सुनारे होते हैं तब कैप्टन यामी कहते हैं अब मैं क्या ही कहूँ इस धर्ती को मुझसे इतना प्यार है कि ये मुझे बार बार अपने पास बुलाई लेती है त तो मैं मेरे बारे में चिंता करने की कोई जरूवत नहीं है क्योंकि ये बैटल फिर्ड ही मेरा पार्टनर है। और सोसती हैं आखिर कर कैसे मैं इस जैसे आदमी से प्यार कर सकती हूं और अब तो मैं इसे अपने दिमाग से निकाल भी नहीं भा रही हूं। तब कैप्टन नुजैल कहते हैं तो ये लोग वो हैं जिनने हमारी केंट्री पर हमला किया था तो मैं इन लोगों को यहीं गार दूँगा। और कहती है अगर तुम लिच को हर्ट करना चाते हो तो मैं तुम्हें मार डालूँगी। और तब हम देखती हैं सारी केप्टन्स लड़ना स्चार्ट कर देती हैं तब कैप्टन यामी कहते हैं सभी लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तब आसा कहता है क्या आप उन्हें देख सकती हैं तब कैप्टन यामी कहते हैं मैं उनकी की को रीट कर रहा हूँ और फिन्रल अभी तक तुम्हारा मैजिक रिकवर हो गया होगा तो चलो काम पलगती हैं। तब यहां लेच कहता है मैजिक नाइट कैप्टन सच में बहुत ताकतवर हैं पर यह हमारा सामना नहीं कर सकती क्योंकि यह मैजिक हम उसे बहुत प्यार करता है। और तब लेच अपने लाइट मैजिक से कैप्टन यामी पर हमला करने लगता है। लेच से बहुत रोशनी आजाती है। तब वेटो कहता है यह तो बहुत बुरा हुआ। ऐसा लग रहा है उस लड़के की एंटी मैजिक स्वार्ट की वज़त से उसकी मैजिक सीर टूर चुकी है। तब लेच आस्ता से कहता है आखिरका वो गिरिम वार्ट तुम्हें क्यों मिली। आखिरका तुमने डीमन स्लेयर स्वार्ट और डीमन ड्वेलर स्वार्ट को क्यों हासिल किया। ये दुनों स्वार्ट हमारे मास्चर की हैं। तब कैप्टन नुजेल सोचते हैं। तो क्या इसका मतलब ये दी आई ओफ मेडनेर सन का मास्चर नहीं है। तब आस्था कहता है आखिरका तुम क्या बकवास कर रहे हो। ये गिरिम वार्ट और ये तर्वारे मेरी हैं। तब लीच कहता है ये गिरिम वार्ट तुम्हारी कभी नहीं थी इसे वापीस दे दो। और तब हम देखते हैं वापर अचानक से लिच का मैजिक बढ़ने लगता है तब कैप्टन शालिट कहती है अगर इसने ये पावर रिलीस की तो ये यहां की सारी चीज़ों को उड़ा देगा तब फिनरल कहता है इसके पास समेशा से इतनी पावर थी कि ये हमें कमी भी हरा सक आखिर का किसकी शकल देखके मैंने इस वाट को जोईन किया था और तब कैप्टन यामी और आस्ता लड़ने के लिए और भी ज़्यादा एकसाइटेड हो जाते हैं और तब हम देखते हैं लिच के साथी उसके मैजिक को सील करके वहां से जाने लगते हैं तब एटो कहता है चाहे इस बार हम हार गए हो पर अगली बार हमें तुम्हें नहीं छोड़ेंगे और वहां से चले जाते हैं तब कैप्टन शालेट सोचती हैं इन्होंने तो उसकी मैजिक को एकी स्पैल से सील कर दिया तो क्या ये लोग हमारे साथ खेल रहे थे तब कैप्टन नुजैल और तब सभी कैप्टन्स यामी को उनके साथ अकेले लड़ने के लिए ताने देने लगते हैं तब कैप्टन शालेट सोचती हैं पर फिर भी मुझे मानना पड़ेगा ये अकेले ही उन सभी से लड़ रहा था और शायद इसी वज़े से मैं इस से प्यार करती हूं तब कैप अपने पार्टनर के बारे में सोचना चाहिए तब कैप्टन यामी कहते हैं मेरा पार्टनर भी ये बैटल फिल्ड ही है तो चलो हम दोनों मिलकर एक दूसरे का ख्यार रखेंगे तब कैप्टन शालेट कहती है क्या तो मजाख कर रहे हो मैं तुम्हारे साथ बिलकुल नहीं रहना चाहती और सोचती है आखिर का क्यूं मैं सीधर सीधा इसके सामने अपने प्यार का इजहार क्यों नहीं कर देती और तब हम देखती है आस्ता सो जाता है और तब कैप्टन यामी फिनरल को उसका ध्यान रखने के लिए कहते हैं और तब यहां रेडिस कहता है अब रेडिस बिल्कु सही कह रहा है हमें उन्हें बचाना ही होगा और तब हम देखती है मिमोसा आस्ता को ठीक कर देती है और तब आस्ता देखता है यूनो की टीम उसे मिलने आई होती है और मिमोसा आस्ता को ठीक देखकर उसे गले लगा लेती है और तब नुएल जेलिस होके आस्ता को धका दे देती है तब नुवैल उससे बताती है कि वो पूरा दिन सोता रहा है तब कलाउस कहता है ये सब कुछ इसलिए हुआ है क्योंकि तुमने अपना लडाई में बैस्च दिया था और जब तक हम वहाँ पर पहुंचे The Eye of Midnight Sun वहाँ से जा चुके थे और तब आस्ता मिमोसा को उसे ठीक करने के लिए थैंक्यू कहता है और तब मिमोसा कहती है इसमें मैंने कुछ नहीं किया है तुम्हारा सबसे ज़्यादा ख्याल कलाउस ने रखा है तब कलाउस कहता है तुम्हारी वज़े से वो सारे बच्चे बच गए हैं और नैजी ने भी अपने आपको Magic Nights के हवाले कर दिया है पर मुझे नहीं लगता कि वो Eye of Midnight Sun के बारे में कुछ ज़्यादा बता पाएगा तब इमोसा कहती है और क्यूंकि वो अपने किये पे शर्मिंदा है तो अब उसे चर्च में ही काम करके अपने पापों का प्राइश्यत करना होगा तब यूनो कहता है अगर मैं तुम लोगों की जगा होता तो मैं The Eye of Midnight Sun को भाग नहीं नहीं देता तब आस्ता कहता है मैं भी उन्हें अगली बार नहीं छोड़ूँगा और देखना यूनो मैं तुमसे भी ज़्यादा ताकतवर बन जाऊंगा और तब वो दोनों कहते हैं हम दोनों इतनी मेहनत करेंगे कि एक दिन विज़र्ट किंग बन जाएंगे और तब मिमوسा वहां से जाने से पहले आस्ता को सिस्टर धरसा के ठीक हो जाने के बारे में बताती है और तब यहां गोश कहरा होता है मैं तो बस उस बुड़ी औरत को देखने आया हूँ जो की मरने का नाम इनी ले रही है और तब सिस्टर धरसा कहती है अगर कोई जखमी है तो उससे ऐसी बाते नहीं करते तब गोश कहता है तो फिर मैं तो तुम्हें खतमी कर देता हूँ और तब वो दोनों आपस में बहांस करने लगते हैं और तब मैरी उन्हें लड़ने से मना करती है तब गोश कहता है मैरी का ख्याल रखने के लिए थैंक यू और हाँ मुझे खुशी है कि आप जिन्दा है और तब गोश मैरी को जैसी उसकी तारीफ करने के लिए कहता है आस्ता वहां आ जाता है और तब मैरी आस्ता के साथ खेलने लग जाती है जिसे देखकर गोश डियलिस हो जाता है और तब आस्ता सिस्टर थेरिसा से उनका हाल चाल पूशता है और तब आस्ता कहता है मेरी चिंता मत करो मैं बिल्कु ठीक हूँ और सबसे इंपोर्टन बात तो यह है कि मुझे सिस्टर लिली से तुम्हारे अच्छे कामों के लिए बात करनी है और मुझे यकीन है कि वो बहुत खुश होंगी तब आस्ता कहता है सही कहा ओ सिस्टर लिली आप चिंता मत कीजिए मैं बहुत जल्द विजर्ट किंग बनके आपको लेने आऊंगा और तब नुवेल आस्ता को वापिस बेस आने के लिए कहती है और हम देखती है आस्ता बेस जाने से पहले रबेका की घर खाना खाने चला जाता है और यहां गोश आस्ता को मारने के बारे में सोच रहा होता है तब नुवेल सोच रही होती है मुझे दो लगता है लड़कों को वो लड़के ज़्यादा पसंद आती है जो कि खाना बना सकती है और तब मारको आस्ता को उसकी रोव बापिस देता है और तब नुवैल आस्ता को ताने देरी होती है और तब रवेका सोचती है तो इसका मतलब ये वो लड़की है जो कि आस्ता का लड़ाई में साथ देती है और मैं इतनी जल्दी हार नहीं मानूगी और तब रिवेका आस्ता को किस कर देती है और सोस्ती है मुझे माफ करना पर ये पहली किस मैं ले रही हूँ जिसे देखकर नुवैल पूरी तरह से शौक हो जाती है तब यहां ब्लैक बूल बेस में आस्ता के वापिस आने की खुशी में बहुत सारा खाना बना होता है और तब मैगना कहता है चलो फिर खाने का कॉमपेडिशन करे और कैप्टन यामी को जज बनने के लिए कहता है और तब हम यहां देखते हैं फिन्रल अपने स्पेशल मैजिक से अपने खाने को लग के पेट में भेज रहा होता है और तब कैप्टन यामी उसे आउट कर देते हैं और हम देखती हैं सबी एक-एक करके out हो जाते हैं और रेस भी बस आस्ता और चार्मी बच जाते हैं और तब हम देखती हैं चामी उस competition को जीट जाती है और तब विज़र्ट किंग का एक लेटर आता है जहां उन्होंने बोला होता है कि सारे कैप्टन्स की कल कॉंटफरेंस है और आस्ता को भी साथ लेकर आना और तब यहां मार्क्स कहता है आपके ओर्डर के हिसाब से मैंने बाकी कैप्टन्स को कल की मीटिंग के बारे में बता दिया है तब विज़र्ट किंग कहते हैं मैं ये विश्वास तो नहीं करना चाता पर ये सच है कि हमारे बीच में एक गद्दार है जो की दे आई ओफ मिडनेट सन के साथ है और शायद कल हम उसे ढूट पाएं तब मार्क्स कहता है क्या कल का प्लैन काम भी करेगा तब विज़र्ट किंग कहते हैं ये सब कुछ तो आस्था पर डिपेंड करता है और तब यहां मार्क्स कैप्टन यामी और आस्था का सुवागत करता है और कैप्टन यामी को बाकी कैप्टन्स का वेट करने के लिए कहता है और आस्था को अपने साथ ले जाता है मैंने तुम्हारी लड़ाई के वारे में सुना और मुझे पूरा यकीन है कि विज़र्ट किंग तुम्हारे इस काम के लिए तुम्हें दस चार जरूर देंगे तब आस्ता एक्साइटिड हो जाता है तब आस्ता भूसता है हम आखिकर जाका आ रहे हैं तब मार्क्स कहता है ये एक अंडरग्राउंड प्रिजन है जहांपर हमने दे आई आई ओफ मेड़नेट सन के मेंबर्स को रखा है और उनकी मेमरीज को एक स्पैल से प्रोटेक्ट किया गया है इसलिए हम उनके पास से कोई इंफॉमिशन नहीं निकलवा पारे तो इसलिए व हमसे हर वक्त एक कदम आगे रह रहे हूं और ये तब ही हो सकता है जब कोई अंडर का आदमी उनसे मिला हो और शायद मैजिक नाइट कैप्टन्स में से ही कोई है जो की गददार है और इसी चीज़ को पता करने के लिए हमें तुमारी मदद चाहिए और तब यहां आस्ता विज़र्ट किंग से मिलता है और तब विज़र्ट किंग एकक्साइटीड होगे उस से दि-आई ओफ मेंटनेट सर्ण के मैंबर्स के मैजिक के बारे में पूशने लगते हैं तब विज़र्ट किंग आस्ता को अपनी एंटी मैजिक स्वाड यूज करने के लिए कहते हैं और तब हम देखती हैं आस्ता उस spell shield को तोड़ देता है और तब Marks अपने magic से उनके mind को read करने लगता है जिसकी वज़े से वो लोग उनकी true memories देख सकती हैं और तब Marks उन दोनों से सवाल जवाब करने लगता है और तब यहां सारे Captains एक दूसरे के साथ बहस कर रहे होते हैं और तब Aqua Deer के Captain Rill कहते हैं अगर Captain Vermillion यहां होते तब वो सारी चिज़ों को combine करके सब कुछ अच्छे से explain कर सकते थे और तब हम देखते हैं वहां सभी लोग एकदम से शाथ हो जाते हैं और तब Captain Rill Captain Vermillion की acting करने लगते हैं जिससे Captain Nozel और Captain Jack बिल्कुल भी खुश नहीं होते और Captain Yami जोर जोर से हसने लगते हैं और तब हम देखते हैं Captain William वहां जाते हैं और तब Purple Orcus Captain गिल रहे पूशते हैं तो Captain William बताईए आखिरकार आपकी स्कौर्ड इतने जल्दी इतनी स्ट्रॉंग कैसे बनी हैं और मैंने सुना है कि आपके सारे स्कौर्ड मेंबर्स बहुत अ चाता हूँ कि आपके पास इतने सारे पैसे कहां से आये हैं तब Captain Giltre कहते हैं ये सब कुछ एक Company Secret है और तब Captain Ozzel Captain William से पूशते हैं आखिरकार आप तब कहां थे जब आपती स्कौर्ड को मेडल्स मिल रहे थे तब Captain Yami कहते हैं मैं तो उस दिन gambling कर रहा था और मुझे भी Captain William आपसे कुछ पूशना था क्या आप light magic यूज करते हैं तब Captain William मना कर देते हैं और तब जैसे ही Captain Rill Captain Yami के acting करने लगते हैं Captain Yami को गुशा आ जाता है और वो कहते हैं आखिरका ये Julius है कहां कब तक हमें उसका यहाँ बेट करना होगा और तब Mark उन सभी Captain's को underground prison में बुलाता है तब Captain Charlotte कहती है कि हमें इन दोनों से कुछ पता चला है तब Wizard King कहते हैं हमें एक ज़रूरी चीज़ पता चली है तब Wizard King कहते हैं हमें The Eye of Midnight Sun के बारे में पता चला है कि उसका लीडर लेट चैर जिसके पास 4 Leaf Clover है और 6 साल पहले उसने Clover Kingdom के खिलाफ ये Terror Group बनाया था और अब इस गुरूप में 50 लोग हैं और इसमें 3 लीडर्स और हैं जिने 3rd Eye कहा जाता है जो की है Raya, Fana and Veto और यही सबसे ज़्यादा ताकतवर हैं और इनका गोल हमारे Kingdom को खतम करके एक अलग Kingdom मनाना है और एक important बात ये पता चली है कि Magic Knight Captains में से ही कोई एक गदार है जिससे सुनक का सभी लोग शौक हो जाते हैं और तब Wizard King उस पकड़े हुए अपरादी से उस गदार Captain का नाम पूछते हैं और तब वो दोनो परपल Orcus Captain Gildre का नाम लेते हैं तब Captain Gildre कहते हैं ये दोनों तो दुश्मन हैं तो क्या आप इनकी बातों पर ध्यान दोगे और वैसे भी मैंन हैं तब Captain Gildre कहते हैं ये दोनों जूट कह रहे हैं ये बस मुझे फसाने की चाल है तब Marks कहता है ये दोनों मेरे Magic से बंदे हुए हैं तो ये जो भी कहेंगे वो सच कहेंगे तब Captain Yami कहते हैं तब चलो फिर एक काम करते हैं Marks को तुम्हारी Memories में जाकने दो अगर तुम कारे होते हैं तब आस्ता कहता है तो इसका मतलब आस सच में एक गदार है आपने Captain Vermilion को धोका दिया है और तब Captain Gildre कहते हैं ये सब कुछ मुझे फसाने के लिए किया जा रहा है तो इसलिए मैं अभी के लिए यहां से जा रहा हूं और मैं किसी और तरीके से अपना नाम ठ करता तब आस्ता कहता है तो इसका मतलब इसे हराया नहीं जा सकता और तब Captain Gildre अपने Invisible Troops को Captain's पर छोड़कर वहाँ से भाग जाते हैं तब यहां Captain Gildre सोच रहे होते हैं मैं इतनी असानी से पकड़ा नहीं जाऊंगा इसी पावर की मदद से मैं Magic Knight Captain बना था और उसके बा है तब Captain Gildre कहते है आखिरका तुमने मुझे ढूंडा कैसे और तब यहां Captain Yami बताते हैं वो चाहे अपने Magic से छुप गया हो पर उसकी की अभी भी रीट की जा सकती है और आस्ता जिसके पास Anti-Magic Sword है और वो की को भी रीट कर सकता है तो वो उसका सबसे ज़्यादा खतरनाक Enemy बन चुका है और तब यहां Captain Gildre आस्ता बर अपने Invisible Soul से हमला कर देते हैं और वहां से भागने लगते हैं तब आस्ता कहता है मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूँगा तुम्हें एक Magic Knight Captain हो तो तुम्हें मुझसे लड़ना ही होगा तब Captain Gildre कहते हैं चलो ठीक है अगर तुम्हें मरने की इतनी ही जल्दी है तो चलो लड़ते हैं और तब ही हम देखते हैं Captain Rill अपने Picture Magic से उसे पकड़ लेते हैं जिससे आस्ता चौक जाता है और तब वहां सारे Captain's आ जाते हैं और तब Wizard King उसे पकड़ने वहां जाते हैं और तब Captain Rill आस्ता से पूछते हैं और तब Captain Rill आस्ता को दोस्त बने के लिए के लिए कहता है और तब यहां Wizard King और बाकी Captain's Captain Gildred's से पूछतास करने लगते हैं तब Captain Charlotte कहती है तुमने इतने काले कारणामे किये हैं इसलिए तुम हमें अपना Mind Read नहीं करने दे रहें और तुम्हारा सबसे बड़ा Crime था Royal Capital के गा माफ नहीं किया जा सकता क्योंकि एक Magic Knight Captain का धर्म होता है कि वो लोगों की मदद करें और इसने अपने असुलों को बेच दिया और अगर यह बात बाहर लोगों को पता चली तो उनका हमसे विश्वास उठ जाएगा तो इसलिए इसके बारे में बाहर किसी को कुछ नहीं पत चलना चाहिए और आप सभी को भी अपनी स्कौड को चेक करना चाहिए और तब हम यहाँ देखते हैं राये किसी का बेस बना कर स्कौड कैप्टन की मीटिंग में आया होता है और किसी को भी उसके बारे में कुछ पता नहीं चलता और तब यहां विज़र्ट किंग आस्ता कैप्टर यामी से कहते है तब बहुत ज़्यादा बुरा होता है जब आपका साथी आपको धोका देता है और मैंने यहां तक पहुंचने में बहुत गलतियां की है तो आप नहीं क्या यह कहने के लिए हमें यह रोका है तब विजर्ट कींग कहते है मैं तुम्हें एक सच्चाई कहना चाहता हूँ कि The Eye of Midnight Sun के लोगों ने हमें एक और information दी थी आस्ता क्या तुम्हें वो वला stone याद है जहां पर बहुत सारे मोती लगे हुए थे उन सभी मोतियों को magic stones कहा जाता है और उन्हें ये विश्वास है कि अगर वो उन सभी को इकठा कर लेंगे तब वो सभी अपनी true forms में जनम ले लेंगे जिसकी वज़े से उनकी पास और ज़्यादा power आ जाएगी और इसी वज़े से उन्होंने Captain Vermilion पर हमला किया था क्योंकि उनके पास एक magic stone था मुझे नहीं पता कि ये बात सच है या नहीं पर हमें उन्हें सारे stone को इकठा करने से रोकना होगा और अब सिरफ तीनी magic stone बचे हैं जिन मेंसे एक stone underwater temple में है जहां पर बहुत ज़्यादा magic है और उसके अंदर कोई भी इतनी असानी से नहीं पहुंच सकता और जिस dungeon में तुम गए थे इसके आगे तुम उसे एक beginner level समझ सकते हो तब Captain Yami कहते है तो आपके कहने का मतलब है कि The Eye of Midnight Sun के पास पहुंचने से पहले हमें उस magic stone को हासिल करना होगा तब Wizard King कहते है और इस काम के लिए सबसे अच्छी Black Bulls Code है क्योंकि उसमें किसी को भी status से कोई फरक नी पड़ता है और हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि यहां और भी गदार हो सकते हैं तो क्या तुम लोग ये करोगे तब Captain Yami कहते है आप Wizard King है तो आप जो भी order देंगे वो हो जाएगा और ये बात सच है कि मुझे किसी चीज से कोई फरक नी पड़ता और तब Captain Yami अपने पास्ट को याद करने लगते हैं जहां लोग उन्हें foreigner कहकर बेदभाव करते हैं और जब Captain Yami को Grim War भी मिलती है तब ही भी वो लोग उन्हें accept नहीं करते हैं और वो हमेशा ही अकेले रहते हैं और तब ही हम देखते हैं Wizard King Captain Yami के Dark Magic को देकर बहुत excited हो जाते हैं तब Captain Yami बूचते हैं आखिर कर तुम कौन हो तब Wizard King बताते हैं कि मैं तो एक Magic Knight Captain हूँ और तब Captain Yami को कुछ समझ नहीं आ रहा होता तब Wizard King उन्हें अपने साथ चलने के लिए कहते हैं और तब यहां Captain Yami Wizard King को सलूट करके कहते हैं मैं अपनी Power को यूज करके ये प्रूफ करके दिखाऊंगा कि आपने जो मुझ पर भरोसा किया है वो गलत नहीं है और आपने कोई गलती नहीं की है तब Wizard King कहते हैं और हां आस्ता वहाँ पर बहुत ज़्यादा Magic होगा तो मेरे हिसाब से तुम्हारे Anti Magic के बिना कोई Enter नहीं कर पाएगा इसलिए मैं तुम पर भरोसा कर रहा हूं और तब आस्ता सलूट करते हुए अपने आपको ज़्यादा ही हट कर लेता है और तब यहाँ Captain Yami कहते हैं तुम तो बहुत excited हो गए थे तब आस्ता कहता है तुकि यह पहली बार है जब किसी ने मुझे पर किसी काम के लिए भरोसा किया है तब Captain Yami आस्ता से कहते हैं मैंने तुमें अपनी स्कॉर्ड के लिए इसलिए चुना क्योंकि मुझे लगा तुम आगे जाकर बहुत कुछ कर सकती हो तो इसलिए अपना best देना और तब यहाँ Black Bull के base में सभी लोग बीच पे जाने के लिए बहुत excited होते हैं और तब सभी लोग अपने अपने interest के accordingly चीजे सोचने लगते हैं और तब यहाँ Noel swim suit के बारे में सोच रही होती है और तब Vanessa उसे एक offer करती है जिससे वो शौक हो जाती है और तब यहाँ सभी लोग बीच बीच चिला रहे होते हैं और Captain Yami को इससे गुसा आजाता है और वो कहते है हम वहाँ काम करने चारी है मज़े करने नहीं और तब सभी लोग शाथ हो जाते हैं तब आसा सोचता है पता नहीं वो अंडर वाटर टेंपल कैसी जगा होगी और तब यहाँ यूनो की टीम एक मिशन को पूरा करके वापिसारी होती है तब कलाउस कहता है यूनो मैं जानता हूँ कि तुम्हारी विंट स्पिरिट सिल्फ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग है और तुम्हें अकेले लड़ने की जुरूरत नहीं है क्योंकि हम सभी लोग टीम है तो इसलिए तुम्हें मेरे ओर्डर्स मानने होंगे और हम देखती है यूनो उसे इग्नोर कर रहा होता है और तभी उन्हें किसी के चिलाने की आवाज आती है और तभी वो लोग वहाँ पर पहुँचके देखती है कि नोवैल स्विंप सूट ट्राइ करते हुए चिलारी होती है तभ यूनो बूसता है आखिर का यहां क्या हुआ तभ वैनिसा कहती है हम सभी लोग बीच पर जा रहे है तो नोवैल को एक स्विंप सूट की जरुवत है इसलिए हम उसकी शॉपिंग के लिए यहां आए है तभ क्लाउस कहता है तो क्या ब्लैक बूल्स काम छोड़कर फिर से मज़े कर रहे है तभ वैनिसा कहती है यह एक मिशन के लिए है और तभ वैनिसा यूनो को भी साथ चलने के लिए कहती है और यूनो मना कर रहा होता है और तब यहाँ चार मी युनो को वहाँ देखकर सपनों में खो जाती है और तब वो लोग वहाँ से चले जाते हैं तब वहाँ की एक वरकर नुवैल को एक स्विम सूट दिखाती है और कहती है अगर आप इसे पहनोगे तो सभी लोग आपको ही देखेंगे तब नुवैल सोचती है तो क्या इसका मतलब वो बेफ को आस्ता भी मुझे देखेगा और शायद इसमें मुझे देखके वो मेरी तारीफ ही कर दे और तब नुवैल उसे खरीद लेती है तब यहाँ अगले दिन सभी लोग बीच पर जाने के लिए तयार हो जाते है और तब यहाँ नुवैल और आस्ता मैगना के ज़ाडू पर बैठ जाते है तब मैगना कहता है आखरी कर तुम या क्या कर रहे हो तब आस्ता कहता है मैं तो उड़ी नहीं सकता हूँ और तब नुवैल भी सेम बात करती है और कहती है तुमें तो खुश होना चाहिए कि एक रोयलिटी तुम्हारे ज़ाडू पर बैठ रही है और तब आस्ता कैप्टन यामी के बारे में पूस्ता है तब फिंडर कहता है वो को चेक करने के लिए गए है और तब हम देखते हैं सबी लोग बीच के लिए निकल जाते हैं और तब हमें बताया जाता है आस्ता और उसके साथी रोक्टियो विलज में जा रहे होते हैं जहां पर बहुत ज़्यादा मैजिकल पावर है और उसी वज़े से वहां का मौसम काफी गर्म रहता है जिसकी वज़े से वो जगह रुयलिटी, नोबल्स और मैजिक नाइट्स में बहुत फेमस है और तब यहां आस्ता फिंडर को स्पेशल मैजिक यूज़ करने के लिए कहता है तब फिंडर कहता है तुम तो जानते ही हो, मेरा मैजिक तभी गाम करता है अगर मैं किसी जगह पर पहले ही जा चुका हो हूँ तो इसलिए मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता और तब नोबल्स ग्रे के बारे में पूछती है और हम देखते हैं, ग्रे गोर्डन का रूप लेकर उनके साथ चल रहा होता है और यहां हम देखते हैं, असली गोर्डन को वो लोग बेस परी छोड़कर आ चुके होते हैं और तब यहां आस्ता और मैगना ओशिन को देखने के लिए एक्साइटेड हो रहे होते हैं तब नोयल कहती है, आखिर का तुम क्या बाते कर रहे हो, यह तुम्हारे सामने ओशिन ही तो है जिसे देखकर वो सभी लोग बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं, और तब यहां बीच पर जाकी आस्ता सोचता है यह इतना ओसम है कि काश, यूनो और बाकी सभी लोग भी इसे देख पाते और मैं एक दिन सिस्टर लिली को भी यहां लेकर आऊँगा और तब आस्ता सिस्टर लिली को प्रपोस करने का सपना देखने लगता है, तब यह नोयल सोच रही होती है आखिर का यह इतना खुश क्यों लग रहा है, क्या यह रिबेका की दी हुई किस के बार में सोच रहा है पर इससे मुझे क्या फरक पड़ता है, चाहे इससे कोई भी किस करे, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है तो चलो अब टाइम आ चुका है इस स्विम सूट को दिखाने का, और मैं इसे दिखा दूँगी कि मैं रिबेका से कितनी अच्छी हूँ और हम देखते हैं, नुवैल बहुत शर्मारी होती है, और तब यहां मैगना और वेनिसा अपना-पना स्विम सूट दिखा रहे होते हैं और तब लग मैगना के स्विम सूट को आग लगा देता है, और वो लोग वहाँ से भागने लगते हैं और तब यहां गोश मेरी को उसका पुतला बना कर दिखा रहा होता है और तब मेरी एकसाइटिड होके ओशन देखने की बात करती है और तब मेरी आस्ता को देखकर उसके साथ ओशन में घूमने की बात करती है जिससे गोश को गुशा जाता है और तब यहां नुवैल आस्ता को अपना स्विम सूट दिखाने की कोशिश कर रही होती है पर तब यहां देखती हैं गोश उस पर हमला कर देता है और तब यहां फिंडरल भी लड़कियों के पीछे भाग रहा होता है और तब यहां चामी आँखों पर पट्टी बाद कर वाटर मेलन को ढूण रही होती है पर वो वाटर मेलन की जगा आस्ता के सिर को फोड देती है पर हम देखती है अभी भी नुवैल आस्ता को अपना स्विम सूट दिखाने की कोशिश कर रही होती है पर हम देखते हैं आस्ता उस पर ध्यानी नहीं दे रहा होता तब नोवेल गुस्त्रे में उस पर फायर कर देती है पर हम देखते हैं वो फिर भी अपने मैजिक को कंट्रोल नहीं कर पाती तब नोवेल कहती है मैं इस चाइम बस डिफेंस स्पेल ही अच्छे से कास्च कर सकती और तब हम देखते हैं उस बीच पर सैके भी आ चुका होता है और अपने दोस्तों के सामने अपनी बहुत ज़्यादा तारीफे गरने लगता है और तब वो अपने दोस्तों को लड़कियों को इंप्रेस करने के लिए कहता है और तब वो उने नोवैल के पास भी हिच देता ह और नोवेल उन दोनों की बेस्ती कर देती है तब सेके सोचता है ये लड़की तो ब्लैक बूल से है तो इसका मतलब आस्ता भी यहीं होगा और हम देखते हैं ब्लैक बूल्स खेलते हुए सेके पर हमला कर देते हैं जिससे वो ओशन में जा गिरता है और तब आस्ता कहता है प पर है और उसके रास्ते में बहुत सारे मैजिक के कारण बहुत रुकावटे हैं और उन रुकावटों को एक फर्स्ट क्रास जादूगर भी पार नहीं कर सकता और हम फुल मून को ही वहाँ पर एंटर कर सकते हैं क्यूंकि तब वहाँ पर मैजिक थोड़ा कम स्ट्रॉंग होत और क्यूंकि वह ओशिन की बॉटम में है तो सिर्फ नुवैल का वाटर मैजिक ही हमें वहाँ पर लेकर जा सकता है तब नुवैल कहती है पर मैं तो अपने मैजिक को कंट्रोली नहीं कर सकती और जो आप कह रहे हो उसके लिए मुझे अपने मैजिक पर पूरा कंट्रोल करन सीखना होगा और अगर मैं फेल हुई तो आप सभी लोग मारे जाओगे तब कैप्टर यामी कहते हैं सही कहा पर क्यूंकि ये मिशन सिरफ ब्लैक बुल्स को दिया गया है तो तुम्हारे इलावा ये काम कोई और नहीं कर सकता तो फिर फुल मून एक हफते बाद आएगा तो हम यारा रात को देखती है नोवेल अपने मैजिक को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही होती है और सोस्ती है वैनिसा ने मुझे अपने मैजिक को कंट्रोल करने की कुछ ट्रिक्स बताई है पर उनमें से कोई भी काम नहीं कर रही तो मुझे लगता है शायद मैं कभी भी अप अपने मैजिक को खंट्रोल नहीं कर पाउंगी पर मुझे कोशिश करनी ही होगी मैं इतनी जल्दी हार नहीं मान सकती। विजट किंग अपने काम को छोड़ कर बाहर जा रहे होते हैं पर माक्स उन्हें पकड़ लेता है और उन्हें डाटने लगता है और कहता है मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि इतने बीजी शेडूल के बावजूद भी आप ऐसा करने के बारे में सोच रहे हैं अभी दे आई और आप बाहर जाने के बारे में सोच रहे हैं तब विजट किंग कहते हैं इससे याद आया कि आखिकार ब्लैक बूल्स क्या कर रहे होंगे काश में उनके साथ वहाँ जा पाता और तब हम याद देखते हैं तब वो लड़की शर्मा कर कहती है मुझे पता नी था कि मेरा गाना कोई सुन रहा है पर चलो कोई वात नहीं तो क्या तुम लोग मेरे फ्रेंड्स बनना चाहोगे और मेरा नाम काहोनो है तो तुम लोगों का नाम क्या है तब आस्ता और नुवैल अपना नाम बताते हैं तब नुवैल पूछती है आखिर कर मैं तुम इतनी रात को यापर क्या कर रही हो तब काहोनो कहती है मैं तो बस इतनी रात को वोकल ट्रेंइंग कर रहे थी क्योंकि मेरा ड्रीम है कि कि मैं सिंगिंग डांसिंग और मैजिक यूज़ करके सबकी आइडल बन जाओं तब आस्ता और नुवैल कहते हैं आखिर कर ये आईडल क्या होता है तब काहुना कहती है क्या तुम्हें सच में नहीं पता आईडल्स वो लोग होते हैं जो कि लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा पॉपुलर होते हैं और वो एक साथ सिंगिंग, डांसिंग और मैजिक भी यूज़ कर सकते हैं तो इसलिए मैं बहुत आईडल बना चाती हूं और बहुत सारे पैसे कमाना चाती हूं तब नुएल कहती है क्या तुम ये सब कुछ पैसे के लिए कर रही हो ऐसे के लिए इतना सब कुछ करना तो बहुत बेकार है तब आस्ता कहता है तुम रोयल्स को पैसों की एहमियत के बारे में नहीं पता है बिना पैसो के तो तुम खाना भी नहीं खा सकते। तब नुएल कहती है। तब फिर तुम मीट खा लेना। तब आस्ता रोने लग जाता है। तब कहोना कहती है। तुम तो सच में मेरी बात समझ गी आस्ता पर एक मिनिट उको। भारी बाडी बहुत ठकी हुई लग रही है। तब आस्ता कहता है पर तुम्हे इस सब के बार में कैसे पता। तब कहोनो कहती है क्योंकि मेरे पास ये जानने की पावर है। रुको मैं इसे अभी ठीक कर देती हूँ। और तब कहोनो अपने सौंग मैजिक से आस्ता को ठीक कर देती है जिससे आस्ता बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और उच्छलने लगता है और तब कहोनो इस काम के लिए आस्ता से पैसे मागने लगती है और कहती है अगर तुम्हें और मदद चाहिए तो अगली बार मु नोवेल के वहाँ आने का reason पूछती है और तब आस्ता जैसे ही underwater temple का नाम लिता है नोवेल उसे चुप कर आने लगती है और तब कहोनों कहती है पर अगर तुम लोग इतनी रात को यहां अकेले हो तो तो क्या तुम लोग यहां romantic date पर आए हो तब नोवेल उसे मना करने लगती है और कहती है हम लोग तो बस यहां magic training कर रहे थे क्योंकि मुझे एक हफ़ते के अंदर अंदर अपने magic को control करना सीखना है तब कहोनों नोवेल को अपना magic दिखाने के लिए कहती है तब उसके magic को देखकर कहोनों कहती है तब नोवेल कहती है मुझे कुछ समझ नहीं आया तब आस्ता कहता है पर मुझे समझ आ गया है क्योंकि मुझे लगता है मैं भी अपना best war तभी कर सकता हूँ जब मैं कुछ सोचना रहा हूँ तब नोवेल कहती है तुम तो चुपपी कर जाओ ना ही तुम कभी magic use करते हो और ना ही कभी को सोचते हो और तब कहोनों उसे अच्छी memories को याद करने के लिए कहती है और उसे अपने family के बारे में सोचने के लिए कहती है और तब उसे याद आता है कि कैसे उसके भाई बेनों ने उसकी बेस्ती की है और तब नोवेल वहाँ से चली जाती है और तब हम देखती है सभी लोग हर रोज मजे कर रहे होती है और नोवेल अपने magic की practice कर रही होती है और यहाँ Gordon अपने दोस्तों के जाने की वज़े से उदास हो गया होता है और तब यहाँ नोवेल सोचती है तब फुल मून है तो इसका मतब मेरे पास बस आज की रात बाकी है तो अगर मैंने आज कुछ नहीं किया तो हमारा mission fail हो जाएगा तब आस्ता कहता है मेरे पास एक idea है तो नोवेल सोचना छोड़ो अपने magic को free छोड़ दो तब आस्ता कहता है अगर कुछ भी हुआ तो मैं अपनी sword से तुम्हारे magic को काड़ दूँगा और तब नोवेल अपने पूरे magic को release करती है और सोचती है मुझे लगाई था ये काम नहीं करेगा मैं सच में किसी काम की नहीं हूँ मुझे निलगता मेरे पास कोई अच्छी memories भी है और तब हम यहाँ देखती है ब्लैक बुल के सभी members नोवेल को cheer करने वहाँ आ जाते है और तब नोवेल सोचती है अब शायद मुझे लगता है मेरे पास कुछ अच्छी memories है और तब यहाँ नोवेल को कैप्टर यामी की बात याद आती है जिन्होंने उसे कहा था कि तुम्हारे भाई का कहना है कि तुम्हें एक लूजर हो जो कि अपना magic भी कंट्रोल नहीं कर सकती तो अगर तुम्हें सच में लड़ना है तो तुम्हें हमारी team जोइन कर लेनी चाहिए क्योंकि ये स्कॉर्ड सारे लूजर से ही भरी है तो इसका मतलब ये तुम्हारे लिए बिलकुर perfect है और तब याद नोवैल सोचती है मैं अपनी family के साथ कितने सालों तक रही पर मेरे पास उनकी एक भी अच्छी memory नहीं है तो इसलिए मैं इनकी लिए भी कुछ करना चाहती हूँ और तब हम देखते हैं नोवैल की grim war में एक new spell add हो जाता है और तब हम देखते हैं वो अपने magic पर control पा लेती है और तब नोवैल जैसे ही ठकने की वज़े से नीचे गिरने लगती है आस्ता उसे catch कर लेता है और नोवैल शिर्मा कर आस्ता के एक थपड मारती है और तब सभी लोग खुश हो जाते हैं तब नोवैल काहोनों को ढूंड रही होती है तब यहां कैप्टर यामी सु कहते हैं तो नोवैल आखिर का तुमने कमाल कर ही दिखाया तो इसका मतलब हम बहुत जल्दी अंडरग्राउंड टेंपल में पहुँचने वाले हैं तब यहां कहोनों कहती है तुम्हारे पास बहुत अच्छी फ्रेंड्स है नोवैल जो तुम्हारा हमेशा साथ देंगे तो इसलिए मैं तुमसे दुबारा मिलूंगी तो फिर अब हम टेंपल में मिलते हैं तब कैप्टा यामी पूसते हैं आज अंडरवाटर टेंपल के नजदीक मैजी कमजोर होगा तो क्या तुम सब लोग कयार हो वहां जाने के लिए तब सभी लोग एकसाइटिड हो जाते हैं तब आस्ता नोवैल से पूसता है क्या तुम नर्वस हो तब सभी लोग नोवैल को चीर करने लग जाते हैं तब कैप्टा यामी कहते हैं अगर तुम किसी काम के लिए प्रेशर फील करो के तो उसके गलत होने के चांसेज बढ़ जाएंगे तो इसलिए रिलेक्स करो और अगर तुमने कोई गलती की तो मैं तुमें मार ढालूँगा तब नोवैल सोचती है आखिर का इन लोगों को हुआ क्या है मुझे अपने मैजिक पर विश्वास नहीं हो रहा है और इने देखो इन पूरा यगीन है कि मेरा मैजिक काम करेगा और तब हम देखती है नोवैल अपने मैजिक को यूज़ करके उन सभी को वाटर वॉल के अंदर ले आती है और तब कैप्टर यामी उसके तारीफ करते है जिससे वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और तब वो लोग पानी के अंदर चले जाते है और तब वो लोग पानी के नीचे बहुत इंज्वाइ कर रहे होते है और तब ही अचानक से वहाँ का मैजिक बढ़ जाता है तब फिनरल कहता है कैस्टाइन सच में मैजिक सबसे ज़्यादा कमजोर है और तब यहां आस्ता और चामी नुवैल को चियर कर रहे होते हैं और नुवैल उन्हें चुप रहने के लिए कहरी होती है और सोचती है मैं बड़ी मुश्किल से इस मैजिक में से ट्रैवल कर पा रही हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि ये मैजिक मेरी खुद मदद कर रहा हो तब वो लोग उस स्ट्रॉंग मैजिक एरिया को पार करके एक शांच जगा पर पहुँच जाते हैं और तब यहां नुवैल कहती है आगे तो मैजिक बेरियर बने हुए हैं और मेरे स्पेल इसे पार नहीं कर सकते और तब कैप्टन यामी कहते हैं चलो आस्ता अब तुमें अपनी स्वाट से इस मैजिक को काटना होगा तब आस्ता कहता है कैप्टन यामी मैं आपको एक चीज़ बताना चाता हूँ जब मैं पहली बार बीच पर आया तब मुझे पता चला कि मैं तैर नहीं सकता तब कैप्टन यामी उसे उठा कर कहते हैं तो किसने का तुमें स्विम करने को और उसे उस शील्ड की उपर फैंक देते हैं और आस्ता उसे तोड़कर अंदर पहुंच जाता है और बाकी लोग भी वहाँ आ जाते हैं तब कैप्टन यामी चामी को अपना कॉटन मैजिक जहाँ पर उन्हें बहुत सारे हाउसे दिखाई देते हैं तब लग कहता है कि यहाँ पर अब हमें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग लोग मिलेंगे मैं उनसे लड़ने के लिए बहुत ज़्यादा उतावला हो रहा हूँ और तब उन्हें वहाँ कुछ लोग दिखाई देत मैजिक स्टोन के बारे में पूछने के लिए कहती है और तब केप्टर यामी उन लोगों को उनके बॉस को बुलाने के लिए कहते हैं तब वो लोग कहते हैं यहां के बॉस यहां के हाइस्ट फ्रीस्ट है जो कि तुम्हें ऊपर मिलेंगे और तब सभी लोग उन्हें ऊपर ल पर हम देखते हैं मैगना लग और गोश उस मौशो को मार देते हैं और तब वहां का हाई प्रीस्ट उन सभी का स्वागत करता है और तब यहां चामी उस मौशो को खाने की बात करती है पर हाई इस प्रीस्ट कहते हैं ये तो मेरा मैजिक है ये असली नहीं है तब फिन्रल और मुझे ये परसन पहले से ही थोड़ा अजीव लग रहा था लगता है ये इस गेम के बदले में हमें मारना चाता है तब मैगना कहता है हमारे पास गेम खेलने का टाइम नहीं है तो तुम हमें बताओ कि आखिर कर तुम्हें मैजिक स्टोन के बारे में कैसे पताओ तब वो तफिर इस गेम का नाम क्या करते हैं तो हाइस प्रीस्ट गेम को स्चार्ट कर देते हैं तुम सबी लोगों को टमצे बूलग जगा पर भीजा गया म०्जा गया है और तुम लोग इस टेमपर के जादूगर उसके अगेंस्ट वन वर्सिस वन फाइट करोगे और तुम नो के नो लोग हमारे नो मैजिक यूजर से लड़ोगे और ये लड़ाई तब तक चलीगी जब तक एक परसन हारने ही मान लेता और एंड में जिस टीम में सबसे ज़ादा लोग बाकी बचेंगे तो वो वाली टीम जीट जाएगी और ध्यान रखना वहाँ पर मेरे कुछ ट्रैप्स भी हैं तो उससे बच करें न तब वहाँ एक परसन आस्ता से कहता है मुझे तुमारे अंदर से तो मैजिक का एक कत्रा भी महसूस नहीं हो रहा क्या मैंने एक लूजर को चुन लिया है तब आस्ता अपनी तरवा निकाल के कहता है चलो फिर देखी लेते हैं लूजर है कौन ओ तब यहाँ वो हाई प्रीस्ट कहते है तब चलो आओ मज़े से बैठ कर फाना खाते हुए यह लड़ाई देखे तब कैप्टन यामी कहते हैं ध्यान से सुनो बुड़े आदमी मुझे भी यह गेम खेलने दो तब हाई प्रीस्ट कहते हैं तुम इस गेम के लिए कुछ ज़्यादा ही स्ट्रॉंग हो तो तुम इस लड़ाई को जल्दी खतम कर दोगे और फिर जो लोग इसे देख रहे हैं उनको बिलकुल मज़ा नहीं आएगा और तब वो दोनों ड्रिंक करने बैठ जाते हैं और तब कैप्टन यामी कहते हैं अगर मेरे साथी मिल से कोई भी हारा तो मैं उन्हें मार ढालूँगा और तब हम यहाँ देखते हैं आस्ता गोश, मैगना और लोग के पास एक एक परसर लड़ने के लिए आ जाता है और तब यहाँ हाईस प्रिस्ट कैप्टन यामी से उन सभी का मैजिक नाइट रैंक फूस से हैं और तब कैप्टन यामी कहते हैं ऐसी बात है पर यह सभी लोग अपने टाइटल से जादा स्ट्रॉंग है और हम देखते हैं वो चारों उन सभी अंडर वोटर टेंपर के जादू गुरों को हरा देते हैं और तब यहां कैप्टन यामी बहुत खुश हो रहे होते हैं और तब यहां कैप्टन यामी बैट करने के लिए कहते हैं तब वो हाई प्रीस्ट कहते हैं यह चाहे अभी जीत गए हों पर यह आने वाले मैजिक यूजर से नहीं जीत पाएंगे और ये कभी भी मेरे थ्री ग्रेट प्रीस से नहीं जीत पाएंगे क्योंकि वो सारे सीनियर नाइट्स जितने ही ताकतवर है और तब यहाँ फिन्रूल अपने अपोनेट से बचता फिर रहा होता है और कहता है मैं कब से बाहर जाने की कोशिश कर रहा हूं अलगता है किसी कारेंट की वज़े से मैं बाहर नहीं जा पा रहा हूं तब वो हाई प्रीस्ट कहते है मैं तो तुम्हें एक चीज़ बताना ही भूल गया कि तुम यहाँ से तब तक नहीं निकल सकते जब तक यह गेम ओवर नहीं हो चाता तब कैप्टर यामी कहते है फिन्रल छुपना बंद करो और जाकर लडो नहीं तो मैं तुम्हें माट डालूँगा और तब फिन्रल कहता है अगर आप हाई प्रीस्ट के साथ ही हो तो आप यह गेम रोकते क्यूं नहीं हो तब कैप्टर यामी कहते है और तब हाई प्रीस्ट अपना ट्रैप मैजिक एक्टिवेट कर देते है और फिन्रल वहाँ से भागता फिर रहा होता है और तब कैप्टर यामी कहते है ध्यान से सुनो बुड़े आदमी क्या तुम ऐसी कोई और चीजों के साथ उन पर हमला कर सकते हो तब वो प्रीस्ट कहते है क्या तुम सच में उन्हीं कि साइड हो न और यहाँ हम देखते हैं चामी वापर अलग-लग सीफूड बना रही होती है जिसे देखकर हाई प्रीस्ट और कैप्टर यामी दोनों शौक हो जाते है और तब वहाँ उसे भी एक अपोनेट चैलेंज करने आ जाता है और हम देखते हैं वो अपने गाने से चामी को सुला देती है और तब यहाँ लॉक और मैगना एक दूसरे को मिलते हैं तब लग कहता है मुझे इस साइड से एंसास हो रहा था कि यहाँ पर एक खतरनाक अपोनेट है और लगता है मैं सही था और तब हम देखते हैं लग उस पर हमला कर देता है पर हम देखते हैं वो अपनी शीर्ट से अपने आपको बचा लेता है और यहाँ आस्ता रास्ते में आए मॉंस्ट्रस को हरा रहा होता है और उसे किसी चीज की की मैसूस हो रही होती है और तब यहां आस्ता एक अपॉनेट के पास पहुंच जाता है तब वो कहता है तुम आस्ता हो ना मैंने सुना है तुमें एक अलग तरह की स्वाड यूज करते हो जो कि किसी भी मैजिक को काड़ सकती है और तब वो परसन आस्ता को डांस देखने के लिए कहता है और आस्ता ये देखकर बहुत एक्साइटिड हो जाता है और तब वो परसन कहता है तुमें क्या लगता है क्या उपर वाले लोगों को मेरा डांस पसंद आएगा तब आस्ता हा कहता है तब वो परसन कहता है मेरा नाम कियाटो है और मैं उपर जाकर किंगडम का डांस चेंपियन मनना जाता हूँ पर क्यूंकि अंडरग्राउंड टेंपल के लोग सिरफ किंगडम के बीचिस तक ही जा सकती है तो मेरे ग्रेंटपा ने कहा है कि अगर हम ये फाइट जीत पाएंगे तो हम उनकी हाई प्रीस्ट एथॉर्टी यूज़ करके उपर सर्फेस पे जा सकती है तब आस्ता सोचता है पर रुको मैंने ऐसा ड्रीम पहले भी कहीं सुना है तब कियाटो कहता है और तब यहाँ नोबैल सोच रही होते है आखिर कर अब मैं क्या करूँ मेरे पास तो एक भी एटेक्स बेल नहीं है और तब हम यहाँ देखती है चामिक की अपोनेट नोबैल के पास आ जाती है और तब नोबैल कहती है तब एक रोयल्टी के साट टकर लेने आई हो मैं तुम्हे आखिरी चांस लेती हूँ यहां से भागने का तब वो लड़की हस्ते हुए कहती है मुझे खुशी हुई नोबैल तुम्हे यहाँ देख के तब नोबैल बूस्ती है आखिर कर तुम्हें मेरा नाम कैसे पता मैं उपर ये दिखने गई थी कि क्या उपर कोई है जो यहाँ नीचे आना चाहता है क्योंकि जब भी कोई यहाँ पर आता है तब ग्रैंट पा उनके साथ यह गेम खेलते हैं और अगर हम जीतते हैं तो वो हमें सर्फेस पर जाने का मौका देते हैं जिसका मतलब है मैं उपर जाके एक आइडल बन सकती हूँ तब नोवल कहती है तो इसका मतलब तुम अब तक मेरा इस्तमाल कर रही थी तब कहोनो कहती है ऐसा कुछ भी नहीं है मैं जब तुमसे मिली थी तब मैं तुम्हारी सच में मदद करना चाहती थी और ये भी सच है कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहती थी पर अभी के लिए हम लोगों को लड़ना है ताकि हम इस गेम को पूरा कर सके तो एक असली दोस्त होने के कारण हमें उन चीजों के लिए लड़ना चाहिए जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा प्रीश्यस हैं और उसके बाद हमेशा एक दूसरे के साथ अच्छी तरह रहना चाहिए और तब वो अपने मैजिक को यूज करके नोवैल को सुलाने की कोशिश करने लगती है और तब नोवैल अपने आसपास एक शील्ड बना लेती है और तब कहोनों फिर से उस पर हमला कर देती है और कहती है अगर तुम ऐसे ही डिफेंस स्पेल यूज करती रही तो तुम कभ की नी मुज़े हरा पाऊगी तब नुवैल फ्रस्ट्रेट होकर कहती है दापी भी अपने मैजिक को कंट्रोल नहीं कर पा रही हू तब कहोनों कहती है ये तुम क्या बात कर रही हो जरा खुद को देखो तुम मुझपर अटेग इसलिए नहीं कर पा रही हो क्यूंकि तुम मुझे ह़ट नहीं करना चाहती। पर क्या है हे तुम्हारे लिए ठीक है? याध करो नौइल, आखिर कर तुम यहां क्यूं आई हो? और अगर तुम मुझे नहीं हराओगी, तो तुम वो चीजको भी हास Sig नहीं कर पाओगी, जो तुम चाहती हूँ तब नोएल ब्लैक बुल्स को याद करके सोचती है मैं सब की मदद करना चाहती हूँ और लड़ने के लिए तयार हो जाती है और यह हम देखते हैं कियोटो और आस्ता आपस में लड़ रहे होते हैं तब आस्ता सोचता है यह तो सच में बहुत स्टॉंग है और जैसे यह मूव कर रहा है वैसे तो इसकी की को रीड करना और भी ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है पर लगता है यह अपने मैजिक की मदद से मेरे सैंसिस को भी कमजोर कर रहा है और तब वो आस्ता पर भारी होने लगता है और तब यहां हायर्स प्रीश्ट कहते है मिरा ग्रेंट सन सच में बहुत ज़्यादा ताकतवर है तब कैप्टर यामी कहते है सही बात है पर अभी कुछ देखना बाकी है और तब केयोटो आस्टा पर भारी होने लगता है और तब आस्टा सोचता है ये तो पानी की तरह लड़ रहा है तो मुझे भी इसके साथ वैसे ही लड़ना होगा और तब आस्ता के हमले को देखकर क्योटो सोचता है इसकी वोड़ी तो बहुत ज़्यादा कमाल की है और यहां हम देखते हैं वेनिसा एक अपॉनेट को हरा देती है और तब यहां कैप्टन यामी कहते हैं सुनो बुड़े आदमी मैजिक स्टोन को तेयार रखो प्रिस हो जाएंगे तब गेम पलट चाएगी और यहां हम देखते हैं मैगना और लक हाइस प्रिस्ट के लड़के के साथ लड़के ठक चुके होते हैं तब लक सोचता है यह तो सच में बहुत ज़्यादा ताकतवर है और तब हाइस प्रिस्ट का बेटा कहता है तो चलो फिर इस लड़ाई को जल्दी से खतम करते हैं और तब ही हम देखते हैं उसके उपर कोई और हमला कर देता है और तब हम देखते हैं दे आई आई आफ मेड नैट सन के लोग वहां आ जाते हैं और यहां हम देखते हैं मेवोसा मून को देखकर आस्ता को याद कर रही होती है और यहां बीच पर सैके और उसके दोस अराम से सो रहे होते हैं और तब हम देखते हैं कि वैटो बीच के सारे जाजुकरों को हरा कर उस सी के अंदर चला जाता है और तब यहाँ इस लड़ाई को देखकर सैके बहुत डर जाता है और कहता है वो कोई हुमा नहीं था वो एक बीस्स था और तब हम यहाँ देखते हैं लक वैटओ को देखकर कहता है इसकी पावर तो कैप्टर यामी से भी जादा है और तब हाइश फ्रीस्ट का ग्रेंड तब वैटो कहता है हम भी इनकी तरह magic store डून में आये है तब highest priest का बेटा कहता है पर हम तुमें ऐसे ही उसे रही दे देंगे तब वैटो कहता है मुझे पता है तो इसलिए मैं तुम सभी को मार कर उसे हासिल करूँगा और तब वो अपरे साथियों को पूरे टेंपल को खोजने के लिए कहता है और तब हम देखते हैं गीयों और वैटो आपस पे लड़ना स्चार्ट कर देते हैं पर हम देखते हैं गीयों के हमले से वैटो को कोई असर नहीं होता और तब हम देखते हैं वेटो एक हमले से घियो, मैगना और लग को हरा देता है और कहता है अब तुम लोगों को एसास हुआ कि तुम जैसे कीडों की ताकत मुझसे कितनी कम है और तब यहाँ हाई प्रीस्ट कहते हैं यह तो इंपॉसिबल है घियो यहाँ का सबसे ताकतवर जादुगर है आखिर वो इतनी जल्दी कैसे हार गया तब कैप्टर यामी उन्हें उसे अंदर भेज दे के लिए कहते हैं तब हाई प्रीस्ट कहते हैं मुझे माफ करना और जब तक यह गेम चल रही है तब तक ना ही कोई अंदर आ सकता है और ना ही मैं इस स्पेल को हटा सकता हूँ और तब हम कैप्टर यामी से कहता है तुभारे मैजिक ने मुझे बताया कि तुम कहा हो तो इसलिए थोड़ी देर के लिए वही रहो और लड़ाई देखो त्योंकि इन सब को मार कर मैं तुम्हारे पास ही आऊंगा और तब कैप्टर यामी सबसे बात करने के लिए कहते हैं और अपन साथ साथ उनके को साथियों को भी संभालना होगा तो इसलिए वक्त आ गया है कि तुम अपनी लिमिट्स को सरपास करो और अगर तुम लोग मरे तो मैं तुम लोगों को जिन्दा नहीं छोड़ूँगा और तब हाइस पीश कहते हैं मुझे लगानी था कि ये गेम इतनी इ और जो भी इस पे कॉंट्रिबूट देगा उनकी एक विश पूरी की जाएगी और तब हम यहां देखते हैं आस्ता खुद को लड़ाई के लिए तयार कर रहा होता है और यहां वैटो अपने नेक्स शिकार के लिए वहां से जाने रगता है पर हम देखते हैं लग और मैग पर जो भी जाने रहा होता है और अगर लड़ाई की बात हो तो यह कभी हार नहीं मानता और उसे डेंजन मिशन के बात हो यह और भी जादा स्ट्रॉंग हो गया है मैं चाहे इसे मानना नहीं चाहता पर यह मेरा बेस्ट फ्रेंड है और तब हम देखते हैं मैग ना भी वैटो पर हमला करने लगता है और तब लग मैग ना के बारे में सोचता है कि मैं जब इसे मिला था तब मुझे लगा यह बहुत जादा पर मुझे ऐसास हो रहा है कि तूम ही एक ऐसे हो जो मेरा पहला दोस्त बना है और तब वैटो लगपर हमला कर देता है पर मैंग friendship बचा लेता है और तब यहाँ आसतो और क्याटो वैटो की तरफ बढ़ रहे होते हैं और तब यहां आस्ता पूसता है, जब तुम मुझ पर हमना कर रहे थे, तब वो डांस कैसा था, मैं तो तुम्हारी मूमेट्स को रीडी नी कर पा रहा था, तब कि आटो कहता है, उसे मैं ट्रांस कहता हूँ, क्योंकि उस टाइम मेरी बोडी बीना मेरे कुछ सोचे मूव करत ही है, जिस वज़े से मेरा दुश्मन मेरे मूमेट्स को नहीं पहचान पाता, और तब हम देखते हैं, आस्ता भी उसे ट्राइ करने लगता है, पर उसे कुछ भी समझ नहीं आता, तब कि आटो कहता है, मुझे आगे से फ्लेम और लाइटिंग मैजिक महसूस हो रहा है, और ये मॉस्ट्य मैजिक किस चीज़ का है, तब आस्ता कहता है, लाइटिंग और प्लेम मैजिक तो लग का और मैगना का है, और बाकी मैजिक वैटो का है, पर तुम्हें ये सब कुछ कैसे पता लग रहा है, तब कि आटो कहता है, मेरे ट्राइब में समकी आखे अलग-लग केसे देख सकती है, और यहां हम देखते हैं, मेगना और लग नीचे गिर जाते हैं, और तब वैटो कहता है, कमजोर लोग हमेशा एसा ही रह जाते हैं, और लास्ट में उनके पास बस निराशा ही बचती है, तब लोग अब निराश हुए, तो हम खुद को उसके सुपीरिय और दुबारा से खड़े होकर वैटों पर हमला करने लगते हैं और तब हम देखते हैं वो लोग मोका पाकर अपनी पावर्स को कम्बाइन करके वैटों पर हमला कर देते हैं पर हम देखते हैं इतने पावफुल मैजिक होने के बावजूत वैटों को कुछ नहीं होता और तब तब आसा उससे magic stones के बारे में पूछे लगता है तब वेटो कहता है तब कियाटो कहता है इसका magic तो बहुत अलग लेवल पर है और इसका magic इसके protection की तरह काम करता है और तब हम देखते है आसा और कियाटो उस पर हम ला कर देते हैं पर हम देखते हैं वेटो उन दोनों को दूर ठैक देता है तब आस्ता सूसता है क्या ये हमारी की को रीट कर रहा है अगर ऐसी वात है तो इससे लड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा और तब वेटो कहता है ये कितना बोरिंग है तो भारे स्लो मुमेट्स और वीक अटेक्स मेरा कुछ नहीं बिगार सकते और तब आस्ता और क्योटो कहते हैं चलो आओ, हम तुम्हें बताते हैं कि हम क्या कर सकते है और उस पर हमला कर देती है और तब हम यहां देखते हैं वैनेसा की पास The Eye of Midnight Sun का एक मेंबर आ जाता है और यहाँ फिंडरल सोच रहा होता है अगर मैं यहाँ से बाहर जाऊँगा तो The Eye of Made Dead Sun का लीडर मुझे मार डालेगा और अगर मैं यहाँ रहा तो Captain Yami मुझे मार डालेगे आखिर कर मैं अब क्या करूँ और तब हम देखते हैं The Eye of Made Dead Sun का एक मेंबर गोश पर हमला कर देता है और जैसे ही वो अपना मिरर यूज करने लगता है उस परसन का चेन मैजिक उस मिरर को तोड़ देता है और वो कहता है इसका कोड़ फाइदा नहीं है मेरी चेन्स मैजिक को डिटेक्ट करके उस पर हमला कर देती है और तब हम देखते हैं गोश अपने मैजिक से उस पर हमला कर देता है पर वो परसन की चेन की मदब से खुद को बचा लेता है और तब वो गोश की उपर हमला कर देता है और हम देखते हैं गोश उससे बचकर इधर उदर भाग रहा होता है और सोचता है इसे देख जब इसे लगे कि मैं बहुत कमजोर हूँ तो अब मुझे क्या करना चाहिए और तब हम देखते हैं गोश अपने मैजिक की मदद से उसे हरा देता है और हम देखते हैं इसमें उसकी मदद ग्रे ने की होती है जिससे गिरे बहुत खुश हो जाता है और तब गोश कहता है हमें अभी और भी एनिमीज को हराना है और मेरे पास जादा पाउर भी नहीं बची है तो हमें उन्हें जल्दी ढूट कर मारना होगा और तब हम यहाँ देखते हैं वो लोग चामी के पास पहुँच जाते हैं और तब हम देखते हैं वो दोनों एक ट्रैप में फस जाते हैं जो की The Eye of Midnight Sun के एक परसन ने लगाया होता है और वो लोगों का मैजिक अब्जोब करने लगता है और तब वो परसन कहता है इसमें तो मेरी ग्रीम वार को भी पकड़ लिया है अब तो मैं अपना मैजिक भी न यूज कर सकता और तब वो चामी को अटबने के लिए कहता है और तब हम देखते हैं ग्रेए जोर-जोर से चिलाने लगता है और तब गोश सूचता है और चामी भी सो रही है ये दोनों सच में यू और तब हम देखते हैं ग्रे अपने ट्रास्फार मैजिक से एक पत्थर को मीट में बदल देता है और तब गोश चिला चिला के चामी से कहता है ध्याल से देखो कोई तुम्हारा खाना चुरा रहा है और तब हम देखते हैं चामी को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है और हम चलता है कि ग्रे असल में एक लड़की है जिसे देखकर चारमी हैराल हो जाती है पर हम देखती है ग्रे अपनी टूफ ओम में आकर बुरी तरह से शर्मानी लगती है और तब गोश्च सोचता है अब तो मेरे पास कोई पावार नहीं बची है पता नहीं आस्ता इस टाइम क्य कर रहा होगा और यह हम देखती है और आस्ता और की आटो वैटो से लड़ रहे होते हैं और तब वैटो उन लोगों को मुक्हा बार का दूफाइक देता है और दब हम देखती है आस्ता फिल से ख़ड़ा हो जाता है और वैटो हस्ते वए कहता है तुम तो एक no magic Elias हो जो कि बस अपने वेपन के साथ इधर उदर उचल रहा है तुम्हारे अंदर तो इतनी भी उमीद नहीं है और मैं तुम्हें बताओ कि ऐसा क्यूं है तो वो पहली वजा है कि जब तुम्हारे उपर कोई चीज दूर से फैकी जाए जिसके पास कोई भी मैजिक नहीं है तो तुम उस तक ठीके रहोगे तो तुम किसी ना किसी तरीके से जीत पाओगे और इसी तरह तुम बिना सोचे समझे अपने अपॉलेट पर हमला करते रहते हो यहां तक कि अगर तुम उसे हरा भी ना पाओ जिसकी वज़े से तुम एतने गहरी चोटे आती है मुझे तो तरस आता है कि डीमर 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 स्लियर स्वोर्ड तुम हारे हाथों में है और तब हम देखती है आस्ता वैटों को काट लेता है और उससे खुछ कहता है पर हम देखती है वैटों को बुल समझ नहीं आता और तभी कहोनों और नोवैल वहां आ जाती है और आस्तों को बचा और कहती है लगता है तुम्हारी एनिमल हीरिंग इतनी भी स्ट्रॉंग नहीं है उसने कहा अगर वो हार माज जाएगा तो वो किसी को कैसे बचाएगा तब नोएल सबकी बूरी हालत देखकर सूचती है आखिरकार ये किस तरह का मॉंस्चर है इसने तो सभी को हरा दिया है पर मेरे क्या लगता है कि ये हमें ये करने देगा और तब कहोलो अपने भाई को वाज लगाती है और उसे अपना प्राविस याद कराती है और तब हम देखती है कियाटो को होश आ चुका होता है और वो सोचता है अगर मेने अपने डास वैजिक से इसके हवले को डौच ना कि इस कॉम्बो स्पेल में मैं कहोलो की गाने पर डास करता हूँ जिस वैज़े से मेरा डास बैजिक और एनेहास हो जाता है और उसकी वाद मैं और ज़्यादा ताकर से दुश्मलों पर हबला कर सकता हूँ और तब हम देखती है कि आटो वैटो पर हबला कर देता है और इस अ परंटियर मैजिक तो बहुत कमाल का है. तब कहानों और क्याटो सोचते हैं, ये मैजिक यहां के सभी लोगों की प्रेयर से जुड़ा हुआ है, इसलिए ये कभी फेल नहीं हो सकता. और तब क्याटो वैटो पर हवला कर देता है, तब वैटो कहता है, तुम जैसे लोग कभी भी ड्रीम और बॉर्ड को नहीं समझ पाओगे, और वो को हालोंपिक गले पर हमला कर देता है, और तब हाई प्रीस्च, जैसे इवैटो पर हमला करते हैं, वैटो उनके मैजिक को भी काड़ देता है, और कहता है हमने भी कभी ड्रीम्स और बॉर्ट्स पर भरोसा किया था पर तुम हीवल्स ने उसे तोड़ दिया अब तो लगता है तुम लोग ना ही डांस कर सकती हो ना ही गा सकती हो तो बताओ तुम्हें लिराशा पाकर कैसा लग रहा है और तब वैटो जैसे ही कहोलो को मारने लगता है नोवैल उसे रुकने के लिए कहती है और तब यहां नोवैल सोच रही होती है अगर मैंने हमला किया तो मेरा हमला कहोलो को भी लग सकता है और मैं इससे पहले भी आस्त्रागों बचारे के लिए अपना वैजिक नहीं यूज़ कर पाई थी तो क्या वेरा वैजिक कुछ कर भी पाएगा और तो वैटो कहता है अगर तुम कुछ नहीं करोगी तो इसे बरते हुए देखो तब नोया सूसती है यहां सभी लोग जख्री होने के बावजूद भी लड़ रहे है और मैं कुछ नहीं कर पा रही हूँ तब कहो लो अपने वैजिक से उसे कहती है नोवैल तुम वहारे अतर बहुत जादा ताकत है और अब तुम उसे कर्ट्रोल कर सकती हो तुम उसे बचाला चाती हो जो तुम्हारे लिए इप्पोर्टेट है तो इसलिए अपने आप पर भरोसा रखो और अपनी इस दोस्त पर भी भरोसा रखो तुम यह कर सकती हो और तब नोवैल अपने सभी साथियों को याद करती है और अपनी पावर से वैटो की तरह बढ़ने लगती है तब यहाँ कैप्टर या भी कहते है अब वक्त आ गया है नोवैल इसे मज़ा चिकानेगा और तब हम यहाँ देखते हैं नोवैल को कैप्टर वर्बिलियर की बात याद आती है जिन्होंने उसे कहा था अगर तुम्हें अपने दिल से मैजिक नाइट्स को चुना है तो तुम्हें अपने आपको तियार करके और भी ज़्यादा स्ट्रॉक बलना होगा कमजोर होने में कोई शर्मिंदगी नहीं है तो हम तो हमें तब आनी चाहिए जब हम खुद वीक रहना चाहते है और तब हम यहाँ देखते है नोवैल वैटो को अपने दोस्तों को छोड़ने के लिए कहती है और उसकी पावर को देखकर वैटो हैरान हो जाता है और तब हम देखते है नोवेल अपने magic से वेटो पर हमला कर देती है और वेटो अपने power से उसके हमले को रोक रहा होता है पर हम देखती है नोवेल और ज़दा power को यूज करके वेटो की एक हाथ को उड़ा देती है तब captain Yami ये देखकर सोचते है मुझे दी पता था कि नोवेल की पास इतनी power है कि वो ये सब कुछ कर सकती है और यहाँ हम देखती है वेटो अपने past को याद करने लगता है और जहाँ पर हम देखती है लिच के शादी हो रही होती है और सभी लोग बहुत खोश होते हैं आखिरकार तुम ले मुझे बहाँ निकाल ही दिया तब लोग ऐस सूसती है आखिरका ये आग कैसी है और इसकी power इतनी ज़्यादा बढ़ कैसे गई और हम देखती है वेटो की arm भी regenerate कर जाती है तब कैप्टाइयाबी कहते है आखिरका ये ऐसे कैसी कर सकता है और तब वेटो नोवैल पर हमला कर देता है और हम देखती है नोवैल की magic power भी खतब हो चुकी होती है और तब ही हम देखते है आस्ता आकर नोवैल को बचा लेता है और कहता है अम इतनी जल्दी हाद नहीं मानेंगे और उसे देखकर कैप्टर यामी भी खुश हो जाती है और तब वेटो कहता है तुमने सही कहा अभी कुछ खतब नहीं हुआ है तो चलो अब मेरा सामना करो और यहां हम देखते हैं वेटो की power की वज़े से वहाँ चारों तरफ अर्थक्वेक आ रहा होता है और यहां वैणिसा जिस दुश्मन के साथ लड़री होती है वो उसे वेटो के बारे में बताता है और तब वैणिसा कहती है तो मुझे ये लढ़ाई जल से जल खतम करनी होगी चुकि मेरे दोस्तों को मेरी जरूरत है और यहां हम देखते हैं तब Captain Yami उस रूम से बहाँ जाने की बात करते हैं और तब High Priest कहते हैं आखिर कर तुम करक रहे हो यहाँ से बहाँ निकलने का कोई रास्ता नहीं है तब Captain Yami कहते हैं पर मैं अपने साथियों को ऐसे अकेला नहीं छोड़ सकता तब यहाँ Captain Yami का अपॉनेट कहता है तुम यहां से बाहर नहीं निकल पाओगे क्योंकि आज तक कोई भी मेरे स्पेशल मैजिक से बाहर नहीं आ सका और तब कैप्टर यामी उसे धमकी देने लगते हैं और तब यहां वैनिसा अपने दुश्मन के सार लड़ रही होती है पर वो उसके ट्रैप में फस जाती है तब वो दुश्मन कहता है अब तुम यहां से बचकर नहीं जा सकती और तब वो वैनिसा पर हमला कर देता है पर हम देखती है वैनिसा उसके हमलों को डॉच कर रही होती है तब वो परसन कहता है तुम कब तक मेरे हमलों से बस्ती रहोगी The Eye of Midnight Sun धीरे धीरे सबी Magic Nights को खतम कर देंगे ताकि हम अपनी सारी खोईशों को पूरा कर सके और तब हम देखते हैं अचानिक से वो परसन मूव करना बंद कर देता है और तब हम देखते हैं वैनिसा ने उसे अपने थेट से बांद दिया होता है और वो कहती है मैंने तु तुम्हें पहले ही का था मेरे दोस्तों के मेरी जरूरत है तो मैं तुम्हें हरा ही दूँगी और तब हम देखती है वेरेसा अपने दुश्मन की टेकनीक सही उसे हरा देती है और वो अपने मैजिक को भी रिकवर कर लेती है और यहां वेटो आस्ता को देखकर कहता है तब तुम अभी भी खड़े हो सकते हो और जिस तरह की तुमारी हालत है मुझे नहीं लगता तुम की वज़े से है उसने ही मुझे खड़े होने लायक बनाया है अब हमें इस परसन को हरा के कहोनों और क्याटो को हील करना है तो इस चीज की प्रॉमिल्टी भी है कि कोई ना कोई ऐसा जरूर होगा जो कि इन दोनों को भी ठीक कर पाए और तब आस्ता नोवेल की न्यू मैज जी की तारीफ करने लगता है और कहता है अब जो तुमने करना था वो तुमने कर लिया अब मेरी बारी है और यहां फिंडरल सोच रहा होता है आखिर का ये पागल इंसान क्या क्या रहा है क्या इसे अपनी हालत दिखाई नहीं देरी और सामने वाले को देखो वो कितना ता साथियों को देखकर सोचता है, मैं अब इने नहीं बचा सकता, और वहां से चला जाता है, और तब यहाँ वैटो कहता है, आखिर कर तुम कर ही क्या लोगे, तब आस्ता कहता है, अब जब तुम्हारी तीसरी आखा चुकी है, तो जाधा ओडो मत, और यहाँ फिंडरल सोचता है, आस्ता, उसके बाद सच में बहुत जब जदा पावर है, तुम्हारे पास बस भागने का ही एक उप्शन है, तब आस्ता कहता है, तो चलो, मैं तुम्हें दिखाता हूँ, कि तुम्हारा इकलोटा वेपन मेरे सामने कहां खड़ा होता है, मैं तुम्हें ऐसी निराशा दूँगा जो तुमने कभी महसूस भी नहीं की होगी और उससे पहले मैं यहां का थोड़ा कच्रा साफ कर दूँ और तो हम देखती हैं वैटू वहाद पर जख़ुई पड़े समी रोगों पर फंला कर देता है और हम देखती हैं मैनेसा उनस सभी को बचा लेती हैं और उससे वाग्ल हो चुके हो तो चलो फिर अब मुझे भी अपने साथ मिला लो और अब मुझे समझाया है कि ब्लैक बुल्स में सभी तुम्हें क्यों पसंद करते हैं तब यहां कैप्टर यामी सोचते हैं आस्ता तुम्हारी यह कभी भी हार ना मानने वाली जिद्धी है जिसकी वज़े से मैगना, लक, बोश और नोवेल सभी ने अपनी लिमिट्स को सरपास किया है और इसमें मैं भी शामिल हूँ तब वैटो वैनिसा की थ्रेड्स से अजाद हो कर कहता है क्या तुम्हें सच में लगता है कि यह थ्रेड्स मुझे रोकने के लिए काफी है तब वैनिसा कहती है हम तो तुम्हें कैद करना ही नहीं चाते क्योंकि इसमें कोई मजा नहीं है तब वैटो कहता है जितना हसला है हसलो, तुम भी बहुत जल्द इनी सभी किडों की तरह यही कही गिरी पड़ी मिलोगी और तुम हम देखती है, वैटो उन पर हमला कर देता है, पर तुम हम देखती है, फिन्रल उन्हें बच्चा लेता है और कहता है तो तुम सभी यहाँ हो अगर मेरे जूनियर इतना काम कर रहे हैं तो सीनियर को भी अपना कमा दिखाना ही होगा और सोचता है आखिरकार मैं यहाँ क्या कर दे आया हूँ मुझे तु लगता है मैं मरने वाला हूँ तब एटो हसते हुए कहता है चाहे तुम जैसे कीडे जितने मरजी कठे हो जाओ तुम कभी भी मुझे एक स्क्रैच भी नहीं लगा सकते तब एनिसा नोवैल को सभी को प्रोटेक्ट करने के लिए कहती है तब एनिसा कहती है इसके पास तो बहुत ज़ादा पावर है तब आस्ता भी हा कहता है तब फिनरल कहता है पर क्या तुम कुछ देख भी पारे हो तब आस्ता कहता है मैं चाहे इसे देख नहीं पा रहा हूँ पर मैं इसकी की को रीट कर सकता हूँ तब वैनिसा कहती है अगर इसका हमला एक बार भी हमें टच हुआ तो हम जिन्दा नहीं बचेंगे और तब हम दिखती है फिन्रल बहुत डर रहा होता है तब वैनिसा उसे जीतने के बाद एक हग देने का वादा करती है जिससे फिन्रल बहुत ज़्यादा एक्साइटिड हो जाता है और तब हम दिखती है फिन्रल लडाई के लिए एक्साइटिड हो जाता है और तो वैनिसा कहती है अब ध्यान से सुनो हमारा कोई भी मामूली सा मैजिक इस पर कोई काम नहीं करेगा तो इसलिए कुछ भी हो जाए तुम अपनी इस एंटी मैजिक स्वाट को कही जा जाता है तो यहां हम देखती है वो लोग लड़ना स्टाट कर देते हैं और यहां हम देखती है वैनिसा ने आस्टा को ठेट से पकड़ा होता है और फिन्रल अपने special magic की मदद से वैटो की attacks को वापिस उसी की तरफ reflect कर रहा होता है और तव वैटो सोचता है मेरा long range attack इस पर काम करना चाहिए और ये special user और इस लड़की की वज़े से मैं इस पर attack नहीं कर पा रहा जिसकी वज़े से आस्ता उस पर हमला करने में कामयाब हो जाता है और कहता है मैं तुभे इस weapon से हरा दूगा और यहा हम देखते हैं आस्ता के attack के बावजूद भी वैटो पर ज़्यादा असर नहीं होता है तब वैनेसा कहती है तुमने तो कमाल कर दिया आस्ता तब आस्ता कहता है मैंने तो कुछ नहीं किया ये सब कुछ तो तुम दोनों की वज़े से हुआ है तब नोयल सोसती है मुझे नहीं पता था कि ये दोनों इतने strong है और यहा हम देखते हैं आस्ता के anti magic sword के attack से वैटो अपने आपको हिल नहीं कर पा रहा होता और वो सोसता है सिरफ यही sword है जो कि मुझे हरा सकती है पर अगर सिरफ ये लड़का ही मुझे पर हमला कर रहा होता तो ये मुझे तक कभी नहीं पहुच पाता पर ये इन दोनों की मदद से ये सब कुछ कर पा रहा है इस लड़के का special magic तो problem तो है ही है पर सबसे ज़ादा problem इस लड़की का thread magic दे रहा है चूकि इसकी threads इतनी पतली है कि मैं उन्हें detect भी नहीं कर पा रहा हूं और जिसकी वज़े से मैं इस लड़के के moves को भी predict नहीं कर पा रहा हूं तब एटो हसते हुए कहता है क्या तुम तीनों को सच में लगता है कि तुम लोग मिलकर मुझे हरा सकते हो और तब वो उनकी तरफ बढ़ने लगता है और तब हम देखती है आस्ता फिर से फिंडरल और वैनिसा की मदर से उस पर हमला कर देता है जिससे वैटो को ख्रोच आ जाती है तब वैनिसा कहती है हम इतने से इसे नहीं हरा सकते हमें इसे और जाधा चोट पहुँचानी होगी और सोशती है हमें आस्ता को इसके और भी जाधा करीब पहुँचाना होगा और यहां हम देखती है आस्ता वैटो के पास पहुँच जाता है और यहां गोश को बहुत पावफुल मैजिक महसूस हो रहा होता है पर ग्रे बहुत बुरी तरह डर चुकी होती है और गोश उसे शाथ रहने के लिए कह रहा होता है और कहता है मेरा मैजिक अभी तक रिकवर नहीं हुआ है तो आखिर कार अब मैं क्या करूँ और तब हम कहते हैं तुम जो भी कर रहे हो वो बहुत सही है उसे अपने उपर अटेक करने का मौका ही मत दो उसने जो भी मेरी फैमली के साथ किया है लीज उसका बदला ले लो तब कैप्टर यामी सोसते हैं ये दोनों तो बेकार थे पर आज दोनों साथ मिलकर काफी अच्छा काम कर हैं और फिर भी ये आदमी हार नहीं मान रहा है तब यहां फिंडरल सोसता है मेरे लिए इस सिच्वेशन में अपना मैजिक कंट्रोल करना मुश्किल हो रहा है पर जिस तरह की आस्ता की सिच्वेशन है उससे तो ये बहुत असान है तो इसलिए मुझे ये करते रहना होगा तब वैनिसा फिंडरल से उसके मैजिक के बारे में पूछती है तब फिंडरल कहता है मेरा मैजिक सही सलामत है तब वैनिसा कहती है तो इसका मतलब हमारा मैजिक स्लो नहीं हुआ है ये इंसान धीरे धीरे हमारे मुमेर्स को रीट कर रहा है और तब हम देखते हैं वैटो आ धीरे-धीरे तुम्हारी मुमेट्स को रीट कर रहा है और अगर तुमने अगली बात ध्यार नहीं दिया तो वो तुमें मार डालेगा तब वेٹो कहता है तुम्हारा कैप्टन बिल्कुश सही कह रहा है पर जिस तरह की तुम्हारी हालत है मुझे नहीं लगता तुम कुछ कर पाओगी और तब आस्ता कहता है वैटो तुम्हे कुछ भी कहने का हक नहीं है और ना ही कैप्टन आपको है तब कैप्टन यामी कहते है मुझे मस्सिखाओ मुझे तुमसे ज़्यादा experience है तब आस्ता कहता है तब कैप्टन यामी गुस्से में कहते है तुम्हे क्या लग रहा है यहापर बैठके मैं मज़े कर रहा हूँ तुम्हें नहीं पता मेरा खूर कितना खौल रहा है वहाँ आने के लिए तो मुझे ध्याद से सुनो आस्ता तुम्हें शाहत रहना होगा और अब तुम तीनों को अपनी लिमिर्स को सरपास करना होगा और तब हम देखती है वो तीनों फिर से एकसाइटिड हो जाते हैं और अपनी स्पीड को इंक्रीज कर देते हैं पर हम देखती है वो फिर भी वेटों पर अटेक नहीं कर पा रहे होते तब वैनिसा सोचती है आस्ता जब मैं तुम्हारी छोटी सी बॉड़ी और बीना मैजिक के इतनी बहादुरी से रड़ते हुए देखती हूँ तो मुझ में एक अलग सी हिम्मत आ जाती है और मैं भूल जाती हूँ कि मैं कितनी वीक थी जब मैं विचिस के फॉरेस्ट में थी और तब हम देखती है वैनिसा एक केज में कैद होती है और वो बिना क्वीन की इजाज़त के वहाँ से बाहर भी नहीं जा सकती है और यह सारी बाते वो अपनी थ्रेड मैजिक के साथ शेयर कर रही होती है तब वो मैजिक उससे कहता है चिंता मत करो एक दिन तुम यहां से बाहर निकल जाओगी और तुम्हें सच्चे दोस्त मिलेंगे तब एनिसा कहती है ऐसा कभी नहीं होगा और यहाँ वैनिसा सोच रही होती है मुझे तो लगा था कि वही मेरी किस्मत है पर एक दिन मुझे पता चला कि वो मेरी किस्मत नहीं है बस मुझे अपने आप पर भरोस और उसके बाद मैंने विच्चिस के फॉरस को छोड़कर ब्लैक बुल्स को जॉइन कर लिया और तब मुझे एसास हुआ कि तुम्हारे किस्मत की थ्रेड्स सिरफ तुम्हारे हाथों में होती है और तब वैनिसा कहती है आस्ता तुम बस बिना डरे हमला करो और चिंता मत करो म जब आप गरम खून वाले लोगों के साथ काम करते हो और मैं हमेशा से ऐसा रहा हूं जिसके पास कभी कोई मोटिवेशन ही नहीं होती थी और यहां हम देखते हैं फिनरल को उसके स्पेशल मैजिक की वज़े से उसे डाटा जा रहा होता है तब फिनरल कहता है मैं अपने मै लांगरेस गोल्डन डॉन में सेलेक्ट होता है और फिनरल ब्लैक बूल्स में जिसकी वज़े से पिनरल का परिवार लेंगरेस को उनका वारिस चुनते हैं और तब फिनरल अपने घर से भाग जाता है और हम देखते हैं वो लड़कियों के साथ फ्लरट कर रहा होता है और तुमने फिर भी बहुत ताकतवर लोगों से लड़ाई की और कभी हार नहीं मानी और इस चाइम ये सर्च है कि इस चाइम मैं तुम्हारे जैसा हूँ जो कि अपने भाई को कभी नहीं हरा सकता पर एक बार कैप्टर यामी ने कहा था कि देखना तुम एक दिन अपने तुम लोगों को मानना पड़ेगा तुम लोग सच में कमाल के हो पर लगता है अब तुम्हारे पास जादा टाइम नहीं बचा है तो अगर तुमने जरा से भी गलती की तो तुम लोग मारे जाओगे तो चलो देखते हैं कि तुम इस सिच्वेशन में कब तक तिके रह सकते हो और तब वैनिसा और फिनरल सोचते हैं आसा ने हम पर बहुत भरोसा किया है तो इसलिए हम उसका भरोसा तूटने नहीं देंगे और तब वैनिसा और फिनरल देखते हैं उनका मैजिक कमजोर पड़ रहा होता है और तब हम देखते हैं गोश चामी और ग्रे उनकी मदद क लिए वहाँ आ जाते हैं और तब गोश उन्हें ग्रे की बारे में बताता है जिसे सुनकर सब लोग चौक जाते हैं तब हम देखते हैं गोश योवेटों पर हमला करने में काम्याब हो जाता है और तब हम देखते हैं बेटों जोर से चीख था है तब सभी लोग कहते हैं आखिर कर हम जीत गए तब वैटो कहता है क्या तुम्हें सच में लगता है और तब हम देखते हैं आस्ता जोर जोर से चिलाने लगता है और तब वैटो कहता है क्या तुम लोगों को सच में लगा कि तुम मुझे हरा सकते हो मैंने तो तु लोग कूरी तरह से शौक हो चुके होते है और वैटो जोर-जोर से निराशा निराशा चिल्लारा होता है और तब आस्ता नीचे गिर जाता है तब वैटो कहता है तुम्हें कैसा लग रहा है कीरे चलो मैं देखना चाहता हूं कि तुम दुबारा खड़े होने की कोशिश करते हो या नहीं पर हम देखते हैं आस्ता फिर से वही जोश के साथ खड़ा हो जाता है और उसे देखकर सभी के अंदर एक उमीद जाग जाती है और तब वैटो जैसे यास्ता पर हमला करने लगता है वैनिसा फिर्ड़ और गोश उसे फिर से बचा लेते हैं और तब नोएल कहती है आस्ता सही कह रहा है हम तुम जैसों से बिलकुल एही हारेंगे और वो वैटो पर हमला कर देती है पर हम देखती है उसे कुछ भी नहीं होता है तवेनिसा आस्ता को देखकर सोचती है ये लड़का बिलकुल भी हमारी जैसा नहीं है ये बिना मैजिक के एक ऐसी दुनिया में पैदा हुआ है जहां मैजिक ही सब कुछ है पर फिर भी इसने कवी हार नहीं मानी है और शायद गौड ने से इनी गुनों के कारण ऐसा बनाया ह और ये पक्का इस दुनिया में बहुत बड़ी बड़ी चीज़े करेगा बस हमें इसका साथ देना होगा और तवेनिसा अपने थेट से आस्ता की तूटे हुए हाथों को पकड़ लेती है और फिनरल को फिर से तयार रहने के लिए कहती है और हम देखती है फिनरल भी तयार हो जाता है और तवास्ता फिर से तलवार उठाकर वेटो की तरफ बढ़ने लगता है तव वेटो कहता है आखिर का तुम्हें निराशा क्यों नहीं हो रही है तवास्ता कहता है मैंने तुम्हें पहले ही बताया है मेरे पास इसके लिए बिलकुल वक्त नहीं है इस चाइब कोई ऐसा है जिससे मैं हाद नहीं माज सकता और तुम और तुम्हारी निराशा मेरे प्रामिस के रास्ते में आ रही है। और तब हम देखते हैं बैटो आस्ता की मुमेट्स को ट्रेक नी कर पारा होता है और वो सोचता है लगता है ये डीमन ड्वेलर स्वोर्ड जो मेरे अंदर है वो मेरी फिजिकल अबिलिटीज को काउंट कर रही है। मुझे तो लगा था कि मैंने इसका वैपन चीन लिया है पर ये तो मेरी ही पावर्स को छीन रहा है और तब वैटो उस दर्वार को बाहा निकाल देता है और कहता है तब आस्ता कहता है तुम अभी तक किसी से भी नहीं जीते हो क्या उनमें से किसी ने भी तुम्हारे आगे हार मानी है और नहीं किसी को तुम्हारे आगे निराशा हु और सोसता है, ये तो मेरी तरह ही है, पर रुको, ये कोई बीस्ट नहीं है। और हमें बताया जाता है कि, फ्लोवर के थ्री लीफ्स, फेथ, होप और लव को रिप्रेजेंट करते हैं, और फॉर्थ लीफ में गुड लख होता है, पर फिफ्थ में डीमन रहता है। और तब वैटो सोसता है, ये एक डीमन है, जो कि निराशा को भी खतम कर देता है। और तब फिनरल कहता है, तुम्हें अपना ध्यान रखना चाहिए, पर तुम मुझे ये बताओ, कि तुम्हें हम पर इतना विश्वास कैसे है, क्या तुम पागल हो? तब एनिसा कहती है, और वैसे भी तुम फिनरल पर कैसे विश्वास कर सकते हो, ये तो कभी भी भाग सकत है और सबी लोग इस बात को एगरी करते हैं तब फिनरल कहता है यह सच है कि मैं भागने वाला था पर जब मैंने तुम्हारी आवास सुनी तब मेरी बोडी खुद बखुद यहां आ गई तब एनिसा और फिनरल कहते हैं तुमने हार नहीं मानी आसता इसी वज़े से हम जीत प बने लगते हैं और तब एनिसा पार्टी करने के लिए कहती है तब आसता कहता है अभी इसका टाइम नहीं है हमें सबसे पहले इसे बाढ़ना होगा और इससे सुवाज जवाब करने होंगे और तब वैटो को अपना बच्पनी याद आता है जहां वो एक बर्ड को लेकर र सकती है और हम भी इसकी तरह special है क्योंकि हमारे पास कुछ ऐसी special powers हैं जिससे humans हमें दुश्मन समझते हैं पर मुझे यकीन है एक दिन humans हमें समझेंगे और हम लोग इकठे रहेंगे तब वैटो कहता है उमीद एक अच्छा एडिया है और लिच मेरे लिए वही था और मुझस उस उमीद को इन इंसानों ने छीन लिया और तब वैटो कहता है मैं तुम सभी को अपने साथ लेकर जा रहा हूँ और मैं इस पूरे टेंपल को उड़ा दूगा तब कैप्टर यामी गुस्से में कहते है अब वो लोग इसे नहीं रोक पाएंगे मुझे यहां से जाना ही ह तब कैप्टर यामी की गृम वोर चमकने लगती है और तब यहां फिनरल सोचता है इस चीज़ को रोकने के लिए तो कैप्टर की पावर भी कम पड़ी थी और तब हम देखती है आस्ता फिर से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है तब फिनरल मना करते हुए कहता है आखिर लड़ने के लिए तैयार हो जाते है और तब हम देखती है कैप्टर यामी वहाँ आ जाते है तब नुवैल कहती है आखिर का आप इतनी देर कहा थे तब कैप्टर यामी कहते है मैं ट्रेप था और अब मैं उस पेशल मैजिक को तोड़ कर आ रहा हुँ तब आस्ता कहता है क आप ये सब कुछ थोड़ा जलदी नहीं गर सकते थे तब कैप्टर यामी कहते है चुप कर जाओ, मेरे पास अपने रीजन्स है और अगर मैं यहाँ आना नहीं चाता था तो मैं अब तक घर जा चुका होता तब सभी लोग हैरान हो जाते है और तब यहाँ हाई प्रीस्ट अपनी फैमिली के पास पहुँच जाते है और कैप्टर यामी को देखकर सोचते है इसने तो सच में बहुत खतरनक स्पहली उस किया है यह तो सच में मौस्चर है तब कैप्टर यामी लड़ने के लिए कहते है और तब आस्ता फिर से लड़ने के लिए तयार हो जाता है तब कैप्टर यामी कहते है अब तुम सभी लोग अराम करो तुमने पहले ही बहुत कुछ कर लिया है तो अब अपने कैप्टर को ये सब को सभाल ले दो तब कैप्टर यामी सभी को शावाशी देते है और कहते है तो सभी ने सच में कमाल किया है और ये तुम्हारी वज़े से ही है कि मैं अपनी लिमिट्स को सरपास कर रहा हूँ और तब हम देखते हैं कैप्टर यामी की बुक में एक और स्पेल आ चुकी होती है तब यहाँ वेटो कहता है मैं तुम सभी को बताऊँगा कि निराशा किसे कहते है तब कैप्टर यामी कहते है चुप कर जाओ तुम्हारा मैजिक चाहे जित्ता बरजी स्ट्रोंग हो पर मेर यह स्पेल पूरे के पूरे डिमेंशन को भी काट सकती है और तब कैप्टर यामी डिमेंशन स्लेश से उसे बीच में से काट देते हैं और यहाँ हम देखते हैं उपर सैखे और उसके दोस्त जकमी मैजिक यूजर्स की मदद कर रहे होते हैं और तब हम देखते हैं ब्लैक प्रिस्ट को बचाने के लिए ठेंकियू कहते हैं और उनसे उनकी एक विश पूशते हैं और तब CAPTIR YMI कहते हैं हम यहां सिरफ magic stone लेने आए थे तो बताओ वो कहा है और तब high priest कहते हैं आखिर कर यह magic stone क्या होता है मुझे तो इसके बारे में कुछ नहीं पता है और तब CAPTIR Y तब हाई प्रीस्ट कहते हैं अगर आपको ये चाहिए तो आप इसे लेकर जा सकते हैं मुझे इसते कोई प्रॉबलम नहीं है और तब कैप्टर यामी कहते हैं ध्यान से सुनो तुम सभी ने अच्छा काम किया है जिसे सुनका सभी लोग खुश हो जाते हैं और तब हम देखत को नहीं छोड़ूँगी और तब वोल्टर सोसता है हमें किसी भी तरह वो मैजिक स्टोन हासिल करना होगा ताकि हम देखते हैं सभी लोग अराम कर रहे होते हैं और तब गोश कहता है मुझे यकीन नहीं हो रहा हमें वापिस जाने के लिए फिंडरल के मैजिक के रिकवर हो करने का इंतजार करना होगा और तब सभी लोग अपने अपनी चेजों को लेकर रोने लगते हैं पर तभी वो लोग देखते हैं अंडर्वॉर्teen के सभी लोग उनने THANK YOU कह रहे होते हैं और उनकी तíamos कर रहे होते हैं और उनकी तारीफ कर रहे हैं तब मैग ना कहता है हम तो क्लोवर किंग्डम की सबसे बुरी स्कॉर्ड हैं पर फिर भी ये लोग हमें थैंक्यू कह रहे हैं। तब लग कहता है तुमने सही कहा देखो ये कितना अच्छा है अब तो हमें और भी ज्यादा स्ट्रॉंग होना होगा। और तब यहां नोवेल कहोनों से कैरी होती है और याद रखो मैंने अभी भी अपने ड्रीम को नहीं छोड़ा है देखना एक दिन मैं ठीक हो जाऊंगी और सर्फिस पे आकर एक आइडल वनूँगी और तब तुम्हें मुझे अवादा करना होगा कि तुम मुझे देखने और मिलने आऊगी और तब नोवेल कहती है मैं जरूर आऊगी और तब वो दोनों एक दूसरे से प्रामिस करती है और तब नोवेल वहाँ से चली जाती है और तब हम देखती है कि आटो नोवेल को देखकर अपनी बेहन से उसे इंटर्डूस करवाने के लिए कहता है तब कहोन मैं उसके लिए इन्हें कभी माफ नहीं कर सकता पर मुझे लगता है शायद इनके साथ भी कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वज़े से ये हमें माफ नहीं कर सकते और इसी वज़े से इन्हें हुमन से नफरत है और मुझे लगता है आखिर में इसे ही सबसे ज़्यादा निराशा हो तब कैप्टर यामी कहते हैं, तुम एक इडियेट हो, तो इसलिए तुम्हें इस ताइम सिर्फ अअपने ड्रीम के बारे में सोच रा चाहिये. और तब कैप्टर यामी, उसके आँखों पे पट्टी बात कर वहां से चले चाते हैं, और तब यहां आस्ता, अपने सपने के बारे में सोच रहा होता है और यूनों के साथ किये हुए वादी को याद करता है जिसमें यूनों ने उसे कहा था कि आस्ता वो तुम हो जिसने मुझे उमीद दी है तुमने कहा था कि चाए हम गरीब हैं और अनात हैं पर फिर भी हम इस दुनिया में कुछ बन सकते हैं तो इसलिए उस चीज़ को प्रूफ करने के लिए हम लोग विजर्ट किंग बनने की कोशिश करेंगे और वो कहते हैं चलो फिर देखते हैं आखिरकार विजर्ट किंग कौन बनता है तब यहां अस्ता कहता है मैं अतनी ब्लैक बॉल्स को थैंक यू कहरे होते हैं और यहां हम देखती हैं ब्लैक बॉल्स वहां से जाने वाले होते हैं और तब सभी लोग उन्हें वीदा करने आये होते हैं और यहां चामी ने दा आई ओफ मिड़नेट सन के कुछ मेंबर्स को पकड़ा होता है तब आस्ता कहता ह क्या आटों और कहानों मुझे पूरा यकीन है ऐसा कोई ना कोई मैजिक जरूर होगा जो तुम्हारे पैर और गले को ठीक कर सके और मैं अपने दोनों हाथों को भी ठीक करने की पूरी कोशिश करूँगा और हम दोग अपने अपने ड्रीम्स की तरफ बढ़ेंगे और तब के ओटों और कहोनों भी हार ना मानने की बात करते हैं और तब हम देखते हैं वो सभी लोग फिन्रल के स्पेशल मैजिक की मदद से वहाँ से जाने लगते हैं और तब कहोनों गाने की कोशिश कर रही होती हैं और तब हम देखते हैं वहां के सभी लोग उसका साथ दे हैं तब मैगना कहता है तो लगता है हम इतने भी बुरे नहीं है तब फिनरल कहता है हम पॉस्टिव स्चार्स के करीब तो पहुंच रहे हैं पर हम फिर भी सभी मैजिक नाइट स्कॉर से सबसे पीछे हैं तब गोश कहता है पर एक मिनिट रुको क्या गोर्डन हमारे साथ था और तब हम देखते हैं गोर्डन बहुत उदास बैठा होता है और वो सब को कह रहा होता है कि मुझे विश्वास दी हो रहा कि तुम सबने मुझे यहाँ अकेला छोड़ दिया मैं भी तुम्हारे साथ आना चाता था पर हम देखते हैं किसी को भी उसकी बात समझनी आरी होत और तब हम देखते हैं कैप्टर यामी विजर्ट किंग के पास जाने की बात करते हैं और चामी और फिंडरल को भी साथ चलने के लिए कहते हैं और तब आस्ता भी साथ जाने की जित करने लगता है और तब कैप्टर यामी उसे भी साथ ले चाते हैं और तब हम देखते हैं वो सभी लोग रॉयल कैसल के पास पहुंच जाते हैं और तब कैप्टर यामी विजर्ट किंग को सारी बात बताते हैं और तब विजर्ट किंग कहते हैं हम एट नेट संस के पकड़े हुए मेंबर्स की इंटेरोगेशन करेंगे और वेटो की बाड़ी की भी जाच करेंगे और तब कैप्टर यामी विजर्ट किंग को मैजिक स्चोन देते हैं तब विजर्ट किंग कहते हैं इसके लिए थैंक यू तुमने सुना होगा रेक्यू की लड़ाई में बहुत सारे मैजिक यूजर्स ने अपनी जान गवाई है पर अब इस मैजिक स्चोन के मिल जाने के बाद लगता है उन सबकी आत्मा को शान्ती मिल जाएगी और ब्लैक बुल्स ने भी बिना एक भी मेंबर को गवाई इस मिशिन को बखू भी नी भाया है और सोचते हैं यामी तुम भी पहले से काफ़ी स्ट्रॉंग हो गय हो और तब वो कैप्टर यामी की तारीफ करते हैं तब कैप्टर यामी कहते हैं आपने कहां था कि अगर तुम सही हो तो अपने results के जरिये उसे proof करके दिखाओ और इसलिए मैंने इस mission को accept किया था ताकि मैं सब को बता सकूँ कि आपने मुझे चुनकर कोई गलती नहीं की थी और मेरे squad members ने भी ये proof किया है कि मैं गलत नहीं था और तब Wizard King आस्ता की भी तारीफ करते हैं और तब हम marks आजाता है और वो उन्हें बताता है कि केटन के border पर Diamond Kingdom की squad ने हमला कर दिया है तब Wizard King कहते हैं ये तो बहुत बुरी situation है और जो इन्हें तीन lead कर रहे हैं वो 8 shining general के members है तब आस्ता कहता है आखे का ये क्या है तब Captain Yami कहते है ये group उन 8 लोगों को मिला कर बनता है जो कि Diamond Kingdom के सबसे ताकत पर जादूगर है और ये सभी लोग एक Magic Knight Captain के तराई ही है और तब Marks कहता है अगर उन्हें केटन को हासिल कर लिया तो हमारी Kingdom में घुसना उनके लिए बहुत असान हो जाएगा और तब Legas कहता है हमारे खूफियों सूत्रों से हमें पता चला था कि इस टाइम Clover Kingdom की डिफेंस The Eye of Bednight Sun की वज़े से कमजोर है लगता है वो इंफोमेशन बिल्कुल करेक्ट थी तब Brooks कहता है तो चलो फिर अब किटन पर कबजा करें और तब हम यहाँ देखती है Clover Kingdom की Magic Knights की टन की आसपास Barrier को Activate कर देते है और तब वो लोग Legas पर हमला कर देते है और तब Legas कहता है तुम लोगों का मामूली अटेक मुझ पर कोई काम नहीं करेगा और तब वो अपने Magic से उन पर हमला कर देता है और हम देखती है उनका Magic Magic Knights के Barrier को तोड़ देता है और तब यहाँ Bagos सारी Scores को अपना-पना काम समझाता है और उन्हें Formation बनाने के लिए कहता है और तब हम यहाँ देखती है Brooks शेर पर हमला कर देता है और वो किसी की भी बास नहीं सुन रहा होता और तब Diamond Kingdom की बाकी लोग फी उन पर हमला शुरू कर देते है और तब हम देखती है Golden Dawn उनकी मदद करने के लिए वहाँ पहुँच जाती है और तब Diamond Kingdom के Generals को बताया जाता है कि उन्हें रोकने के लिए Clover Kingdom से Golden Dawn आ चुकी है और तब यहाँ यहाँ युनो उसे एक नोर कर रहा होता है और सिल्प कहती है चलो कोई बात नहीं मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगी तुम अपने आपको लगी समझ सकते हो तो चलो स्विर इन सभी को हराई और फेट डेट पर चलते हैं और हम देखते हैं युनो से मना कर देता है दुश्मन बहुत जादा है और अभी सारी मैजिक नाइट स्कॉर्ट्स किसी ना किसी मिशन पर गई है तब कैप्टर यामी खुद जाने की बात करते हैं तब विजट किंग कहते हैं क्या तुम अंडर वाटर टेंपल से ठके नहीं हो तब कैप्टर यामी कहते हैं मैं इस चाइम इन्विंसिबल फील कर रहा हूं और वैसे भी मुझे वहाँ जाकर कुछ चेक करना है और तब यहाँ विजट किंग कैप्टर यामी को वहाँ भहेचने के लिए मान जाते हैं और तब यहां आस्ता भी कैप्टर यामी के साथ जाने की बात करता है पर कैप्टर यामी आस्ता की हालुत को देखकर उसे वाँ जाने से मना कर देते हैं और तब चामी कहती है आप इसकी जिंता मत कीजिए मैं इसे सेफ रखूंगी और तब कैप्टन यामी उन्हे ले जाने के लिए मान जाते हैं और तब चामी अपने प्रिंस से मिलने के लिए काफी एकसाइटिड हो जाती है और यहा हम देखते हैं यूनो और बाकी सभी अपने दुश्मनों का अच्छे से सामना कर रहे होते हैं और तब यहां कैप्टन विलियम यूनो की तारीफ करते हैं और तब वाइस कैप्टन लैंगरिस कहता है मुझे यकीन नहीं हो रहा कि एक ओमनर इतना अच्छा परफॉर्म कर पा रहा है तब कैप्टन विलियम कहते हैं तो चलो फिर दाइमिंग किंडम की मैजिक यूजर्स को बताया जाए क्यूनो ने क्लोवर किंडम में घुसकर कितनी बड़ी गलती की है और गाइस इसी के साथ ब्लैक क्लोवर का सीजन वन खतम हो जाता है गाइस आपने सीजन वन को बहुत जादा प्यार दिया और कितने लोगों ने इसे सपोर्ट किया जिसकी वज़े से हम सीजन वन को कंप्लीट कर पाए तो गाइस मैं आपको कहूँगा कि आप प्लीस ऐसे ही सपोर्ट करते रहो ताकि हमना सीजन टू, सीजन थ्री, सीजन फोर इसके जितने भी सीजन आएंगे फ्यूचर में उन सब को हम पूरा कर सकें क्योंकि गाइस अगर आप सपोर्ट करोगे तो हम ऐसे ही और इसकी वीडियोस ला सकेंगे बाकि लास्ट में अगर आपको ये वली वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक जरू करना चैनल पर ने तो सबस्क्राइब जरू करना बाकि नेक्स सीजन की फर्स्ट एपिसोड का लिंक आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा आज पर क्लिक करके अगले एपिसोड को देख सकते हो